हेलो जी, नमस्कार, good afternoon, welcome to Doubtnut. स्वागत है आप सभी का डाउटनट पर। सो, बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं एक अध्याय जिसका नाम है Praani Jagat, animal kingdom. बहुत सारे बच्चों ने बहुत सारी डिमांड करी थी और बोला था sir animal kingdom, animal kingdom, animal kingdom, Praani Jagat, Praani Jagat, Praani Jagat. तो मैं लेकर आया हूं आप सभी के समक्ष Praani Jagat, animal kingdom. ठीक है, देखा जाए तो ये चैप्टर जो है ना, ये टफ नहीं है, ये लेंदी है। सही बताएं, सही मायनों में ये चैप्टर जो है ये टफ नहीं है, ये लेंदी है। और पिछले कुछ सालों में NEET में अगर देखा जाए तो इस चैप्टर से अच्छे खासे प्रश्न आए हैं, है ना। सो कहने वाली बात जो है, तीन से चार प्रश्न या कभी-कभी दो से तीन प्रश्न, तो एवरेज अगर हम देखें तो तीन प्रश्न आ जाते हैं। किससे? इस चैप्टर से, इस अध्याय से NEET में। सो हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पर Praani Jagat. सो मेरे दोस्त बंधु, कितने सारे बालक हैं जो आ गए हैं, आए हैं कि नहीं आए हैं? आए हैं, बिल्कुल आए हैं। गुड आफ्टरनून शिंशी, तनुप्रिया, कोमल, सौरभ, खुशी, तरुण, रिशु, वर्षा, अपूर्वा, बहुत ही बढ़िया। डॉक्टर कोशी, बहुत ही बढ़िया। वर्षा, वेल डन, बहुत ही बढ़िया। और इधर से कौन कौन आया है जी? अ, चंदन, मुस्कान, पुष्पेंद्र, एडी स्टाइल्स, बिपिन, धड़कन, एमडी बिलाल, अभिषेक, सलोनी, का, काजल, आंचल। तो हम पहले ही नाम ले लेते हैं ताकि बीच बीच में फिर आप ना बोले सर हमारा नाम नहीं लिया, सर हमारा नाम नहीं लिया, नाम नहीं लिया, है ना। तो जिनका नाम नहीं लिया है माफ करिएगा बाबू, लेते रहेंगे बीच बीच में, हैं। गुड आफ्टरनून जी, गुड आफ्टरनून आप सभी को, गुड आफ्टरनून। ये जितने भी नाम दिख रहे हैं ना, आप सभी को गुड आफ्टरनून है। ये जो यूट्यूब पर आते हैं बोलते हैं सर हमारा नाम नहीं लिया, हमारा नाम नहीं लिया। लो जी, कौन कौन है जी? ये ये के के पटेल, प्रेम पखाले, मुस्कान, सौम्या तिवारी, राहुल साहू, लक्ष्य, बहुत बढ़िया जी। शिप्पू, वेरी गुड। सर जी कैसे हैं? बिल्कुल बढ़िया है जी, एकदम झकास, मस्त, एकदम बिंदास। चलिए, सो आज के इस लेक्चर को देखने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा, प्लीज अपने पास कॉपी और पेन जरूर लेकर बैठे, ठीक है। प्लीज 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 इस चैप्टर को अगर आपको ध्यान से पढ़ना है, समझना है, तो प्लीज अपने पास एक कॉपी और एक पेन जरूर लेकर बैठे। वो बच्चे जो NEET 2022 का एग्जाम देने वाले हैं उनको तो बस रिवाइज करना है इस चैप्टर को, रिवीजन करना है ना। और जो अभी ग्यारहवीं कक्षा में आए हैं तो ज्यादा हटपटाइएगा मत, आपके लिए अलग से लेक्चर्स होंगे, ठीक है। ये जो है एक just kind of one shot revision lectures है, तो थोड़ा सा फास्ट चलना पड़ेगा, ठीक है। सो बेटा आगे बढ़ते हैं बिना किसी रोक टोक के, आइएगा।
सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि कल से सीयूईटी का बैच स्टार्ट होने वाला है, सीयूईटी का ड्रीमर्स बैच, जिसमें लैंग्वेज यानी हिंदी इंग्लिश जो भी आप चूज करें हैं उसकी जनरल टेस्ट और साइंस की इनकी क्लासेस होंगी। कल से ये बैच स्टार्ट होने वाला है जिसमें लाइव क्लासेस होंगी, लाइव जिंदा होंगे हम, जिंदा। आज भी हम जिंदा हैं बाबू, हम लाना भूल गए, वो वो कागज लाना भूल गए हैं जिसपे हम लिख देते हैं हम जिंदा हैं, लाइव हैं। सो प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो हैं उनकी प्रैक्टिस कराई जाएगी, ट्वेल्थ का सिलेबस होएगा, ट्रिक्स टिप्स ये सारी चीजें दी जाएगी, एग्जाम ओरिएंटेड प्रैक्टिस कराई जाएगी बेटा जी इस बैच में, ठीक है। और इस बैच की जो फीस जो है वो है वो है बेटा जी याद रखना अभी 10 जून तक है अट्ठारह सौ रुपए, यानी सत्रह सौ निन्यानवे, यानी टोटल अट्ठारह सौ रुपए फीस है इसकी, जो 10 जून तक ही वैलिड है, 10 जून तक, ठीक है। चलिए, सो अगर कोई भी जानकारी लेनी है इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं 0124 7158250 पर, इस पर, या नीचे कमेंट सेक्शन में भी आप कमेंट कर दीजिएगा, हम आपसे बात कर लेंगे, ठीक है जी। चलिए जी आगे बढ़ते हैं बेटा यहां पर, और अब हम स्टार्ट करते हैं क्या हमारा Praani Jagat है ना। शेर हो ना तुम सारे के सारे। <laughs> सर आप जिंदा हैं? हाँ बेटा मैं जिंदा हूं, मैं लाइव हूं बेटा, मैं जिंदा हूं, मैं लाइव हूं, मैं जिंदा हूं। सो हम यहां पर स्टार्ट करने वाले हैं Praani Jagat, है ना, है ना मेरे शेरों शेरनियों, मेरी शेरनियों, मेरे शेरों, हम स्टार्ट करने वाले हैं क्या हमारा Praani Jagat, हमारा Animal Kingdom. हो सके तो अपने दोस्तों को आज का ये क्लास जो है शेयर करिएगा ताकि वो भी इस क्लास को देख सके और अपने जो डाउट्स हैं वो क्लियर कर सके। आइए ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बातें मैंने आपसे पहले ही बोल दिया है, बातें, हाँ जी, बातें थोड़ी सी कम करिएगा, चैट थोड़ी सी कम करिएगा। क्लास में जब मैं आता हूं तो मैं साफ साफ बोलता हूं, अपने हाथों को ऐसे करिए, हमको प्रणाम करिए, हमको राम राम करिए, और अपने हाथों को ऐसे करके ऐसे कर लीजिए और थोड़ी देर के लिए शांति बरतिएगा, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। आइए, सो Praani Jagat की बात कर रहे हैं बेटा, Animal Kingdom की बात कर रहे हैं। बिंदु दर बिंदु चीजें याद रखनी है, पॉइंट्स दर पॉइंट्स चीजें याद रखनी है। सबसे पहला पॉइंट जो आपको याद रखना है वो ये कि इस पृथ्वी पर लगभग कितने एनिमल्स मिल रहे हैं, कितने प्रकार के एनिमल्स मिल रहे हैं, कितने प्रकार के एनिमल्स मिल रहे हैं। तो याद रखना 10 से 12 लाख से ज्यादा प्रकार के, 10-12 लाख से, 10-12 लाख से कितना बेटा, 10-12 लाख से ज्यादा प्रकार के, 10-12 लाख से ज्यादा प्रकार है, प्रकार के जंतु मिल रहे हैं।
अब ये मैंने किस आधार पर बोला? आपने एक पहला चैप्टर पढ़ा होगा, अगर आप में से कई बच्चों को याद है, फर्स्ट चैप्टर जो लिविंग वर्ल्ड है, लिविंग वर्ल्ड याद आ रहा है, जीव जगत है ना। उस जीव जगत में एक लाइन लिखी हुई है, इस पृथ्वी पर लगभग 1.7 से 1.8 मिलियन यानी लगभग 17 से 18 लाख प्रकार के जीव मिलते हैं, जिसमें से लगभग 1.2 मिलियन के आसपास क्या है, प्राणी है। तो 1.2 मिलियन का आसपास मतलब लगभग 12। तो हमने यहां पर एवरेज बोला है कि जो 10-12 लाख जो है उनसे ज्यादा भी हो सकते हैं, 10-12 लाख से, मतलब ये कोई फिक्स्ड नंबर नहीं है। तो हमने एक एक औसतन के आधार पर बोला है कि हो सकता है 12 लाख से ज्यादा हो, अभी एग्जैक्ट डाटा मेरे पास है नहीं, कुछ बुक्स में 10 लाख भी लिखा हुआ है, कुछ में 12 लाख भी लिखा हुआ है, इसलिए हमने बोल दिया 10-12 लाख से ज्यादा प्रकार के क्या मिल रहे हैं, जंतु मिल रहे हैं इस पृथ्वी पर। दूसरा बिंदु, दूसरा कोई प्रश्न नहीं पूछेगा आपसे, जस्ट एक एक इमेजिनेशन वाली चीज है क्या कि इस पृथ्वी पर एनिमल्स मिल रहे हैं। कौन मिल रहे हैं? जंतु मिल रहे हैं। कौन मिल रहे हैं? प्राणी मिल रहे हैं, है ना। कितने मिल रहे हैं सर? 12 लाख जंतु मिल रहे हैं, 12 लाख प्रकार के मिल रहे हैं। प्रकार जैसे कुत्ता, बिल्ली, गधा, घोड़ा, ये सारे क्या हैं? प्रकार हैं। किसके बेटा जी? आपके एनिमल्स के। तो इससे ज्यादा मिल रहे हैं। ओके सर, नॉर्मल सी बात है। अब आगे आप में से कौन मुझे बताएगा ये प्राणी जगत की स्थापना कौन से जगत वर्गीकरण में की गई थी? आप जानते हैं, देखिए दो जगत वर्गीकरण आया था, तीन जगत वर्गीकरण आया था, चार जगत वर्गीकरण आया था, पांच जगत वर्गीकरण आया था, छह जगत वर्गीकरण आया था। हमारे कोर्स में पांच जगत वर्गीकरण तक ही है, छह जगत वर्गीकरण हाथ हल्का सा दे रखा है हमारी एनसीईआरटी में। लेकिन अब आप मुझे बताएं छह या पांच या चार या तीन या दो, है ना, इनमें से कौन से जगत वर्गीकरण में प्राणी जगत प्रस्तुत किया गया था? कोई भी मुझे आंसर देगा? सर पांच जगत में प्रस्तुत किया गया था। नहीं रे बांगड़ू, याद रखना, सबसे पहले सर्वप्रथम सर्वप्रथम दो जगत प्रणाली, दो जगत प्रणाली जो किसने दी थी बेटा? कार्ल लीनियस ने दी थी, कार्ल लीनियस ने दी थी, याद रखना। किसने दी थी? कार्ल लीनियस ने दी थी। और उस कार्ल लीनियस ने जो दो जगत प्रस्तुत किए थे, उन दो जगत में से एक जगत का नाम था प्लांटी, एक जगत का नाम था प्लांटी और दूसरे का नाम था एनिमेलिया। अब आप मुझे बताएंगे एनिमेलिया का मतलब प्राणी जगत, animal kingdom. तो अब आप मुझे बताइएगा एनिमेलिया जगत, प्राणी जगत, animal kingdom, ये सबसे पहले ये जगत कौन सी जगत प्रणाली में स्थापित हुआ था? तो दो जगत प्रणाली में कार्ल लीनियस ने इस जगत की स्थापना करी थी। ये सिंपल से दो बिंदु हैं, जरा जरा थम्स अप देकर मुझे ये बता दीजिएगा कि आपको समझ में आ गया कि नहीं आया।
सर एनसीईआरटी हाईलाइट करवाएंगे, देख मेरे भाई एनसीईआरटी हाईलाइट आप करेंगे, है ना, जो एनसीईआरटी में चीजें दी हुई है वो मैं तुमको समझाऊंगा। एनसीईआरटी हाईलाइट भी अगर मैं ही करा दूंगा तो तुम क्या करोगे, है ना। तो भैया इसमें फायदा किसका है, आपका है। मेरी बात को सुन समझ, देख मैं आया हूं तेरे को पढ़ाऊंगा, तू पढ़ेगा, पढ़ने के बाद तू खुद भी तो पढ़ेगा ना। अब जब खुद पढ़ेगा तो एनसीईआरटी उठाकर देखेगा, एनसीईआरटी उठाकर देखेगा तो तेरे को चीज याद आएगी, ओहो सर ने ये बताया था। साथ में अभी अभी अपने साथ एनसीईआरटी रख ले, साथ में हाईलाइट करता जा मेरे दोस्त, है। जब सारी चीजें मैं बताता जाऊंगा तो एनसीईआरटी हाईलाइट भी करता जा, है। तो सिंपल सी बात थी, क्या दो बिंदु बोले हैं, बारह लाख से ज्यादा प्रकार के क्या मिल रहे हैं, जंतु इस पृथ्वी पर मिल रहे हैं। सर्वप्रथम prani jagat जो है या जंतु जगत जो है वो कार्ल लीनियस ने दो जगत प्रणाली में प्रस्तुत किया था। डन डना डन डन। चलिए जी आइए तीसरा बिंदु, बिंदु दर बिंदु चीजें याद रखती जानी है। सर ये हमें हमारी बुक में नहीं मिल रहा, जो चीज बुक में ना मिले उसको कॉपी में लिखता जा, ठीक है। तीसरा बिंदु जरा गौर फरमाइएगा जनाब, आप में से कितने बच्चों ने मेरा एक लेक्चर देखा था, एक चैप्टर देखा था वनस्पति जगत? बताइए जरा फटाफट, वनस्पति जगत कितने बच्चों ने चैप्टर पढ़ा था, जल्दी से फटाफट। हाँ जी सर ये चैप्टर मैंने तीन बार पढ़ लिया, वेल डन, बहुत ही बढ़िया। हाँ जी, अब प्लीज ये भी मत पूछिएगा सर क्लास कितनी देर तक चलेगी, कितने बजे तक चलेगी। आपका मन हो तो देखिएगा, नहीं हो तो बाद में देख लीजिएगा, हम इतना बोलेंगे। बार बार ये ना कहिएगा क्लास कितने बजे तक चलेगी और कितनी देर तक चलेगी, सर आप लाइव हो के नहीं हो। बेटा जो भी ऐसा पूछे उसको बोल दीजिएगा हमको नहीं पता कितने बजे तक चलेगी। और ये वाला कि सर आप लाइव हो के नहीं हो तो ये दूसरे बच्चों को बता देना हाँ सर लाइव है, ठीक है। इतनी सी कृपा हमारे ऊपर कर देना, ठीक है। हाँ जी, पहले जल्दी से मुझे बताइएगा, फटाफट मुझे बताइएगा, वनस्पति जगत आप लोगों ने पढ़ा या नहीं पढ़ा? यस सर पढ़ा है। याद करिए वनस्पति जगत का वर्गीकरण एक वैज्ञानिक ने किया था जिसका नाम था आइकलर। कितने भागों में किया था? दो भागों में, क्रिप्टोगेमस, फिनेरोगेमस। क्रिप्टोगेमस कौन थे? जो बीज रहित थे, जिनमें बीज नहीं था, जैसे थैलोफाइट, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, है ना। और फिनेरोगेमस कौन थे? जिनमें बीज थे। कौन कौन से? जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। ये वर्गीकरण किसने किया था? आइकलर ने। बोला था एक टॉफी से याद रखना, कौन सी? इक्लेयर टॉफी से याद रखना, बताया था ना। उसी प्रकार मेरे दोस्त ये जो prani jagat है इसका वर्गीकरण नहीं करेंगे, सोचिए prani jagat का वर्गीकरण नहीं करेंगे, करेंगे ना सर। ये prani jagat का वर्गीकरण किसने किया? तो मेरे दोस्त याद रखना, prani jagat का वर्गीकरण करने वाला जो वैज्ञानिक था उसका नाम था जॉर्ज क्यूवियर। जॉर्ज क्यूवियर वो वैज्ञानिक था जिसने prani jagat का क्या किया था? वर्गीकरण किया था। अब आप जानते हैं पहला चैप्टर जीव जगत जो है, पहला चैप्टर जीव जगत जो है, जीव जगत जो है वो जब हम पढ़ते हैं तो उसमें क्या आता है? वर्गीकरण पद्धति आती है या वर्गीकरण वर्गिकी आती है, वर्गिकी, वर्गिकी टेक्सोनॉमी आती है, आती है ना, उसके अंदर वर्गिकी सोपान आते हैं, जगत, संघ, वर्ग, गण, कुल, वंश, जाति, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species आते हैं ना, सात सोपान आते हैं ना, सात टेक्सॉन आते हैं ना। तो मेरे भाई ये क्या है? Praani Jagat है ना। थोड़ा सा स्पीड से चलूंगा, आपको पकड़ना पड़ेगा मेरे दोस्त, है ना। सो ये कौन है? जगत। अब जगत के अंदर कौन आएंगे? सर संघ आएंगे। आएंगे कि नहीं आएंगे? जगत के नीचे कौन आते हैं? संघ आते हैं। किंगडम किससे बना होता है? फाइलम से। तो ये जो Praani Jagat है इसको जॉर्ज क्यूवियर ने इकतीस संघों में बांटा। सर ये चीजें हमारी एनसीईआरटी में नहीं है, मुझे पता है नहीं है, लेकिन कुछ चीज जो है जो समझानी है, फील करानी है। क्या इकतीस संघों में बांटा किसने? जॉर्ज क्यूवियर ने। किसको? Praani Jagat को। इस इकतीस संघों में से याद रखना दस संघ जो हैं, दस संघ जो है वो है दीर्घ। कैसे है? वड्डे वड्डे है, बड़े बड़े है, बड़े बड़े। और इक्कीस संघ जो हैं, इक्कीस संघ जो हैं वो कैसे है? छोटे हैं, लघु हैं। अब आप बोलेंगे सर जी समझ नहीं आ रहा। मैंने कहा देख मेरे भाई, देख कौन है? Praani Jagat है। हाँ सर, जगत के अंतर्गत कौन आएंगे? संघ आएंगे। मैंने बोला जॉर्ज क्यूवियर ने Praani Jagat को इकतीस संघों में बांटा। ओके सर, अब इन इकतीस संघों में से दस बड़े बड़े संघ हैं, यानी बहुत सारे प्राणी इन संघों में आ रहे हैं। तो बड़े संघों को मैं क्या बोलूंगा? दीर्घ संघ। और जो छोटे छोटे संघ है जिसमें ज्यादा प्राणी नहीं है उनको मैं क्या बोलूंगा? लघु संघ बोलूंगा। तो सर हमें क्या इकतीस संघ पढ़ने हैं क्या इस चैप्टर में? ना, हमें पढ़ने हैं क्या? हमें पढ़ने हैं दस संघ ये वाले, और यहां से एक संघ पढ़ना है, यानी कुल मिलाकर हमें पढ़ने हैं टोटल, हमारे कोर्स में है टोटल ग्यारह संघ हैं। कितने फाइलम्स हैं? ग्यारह फाइलम है, ये हमें पढ़ने हैं। यानी हमें दस तो क्या पढ़ने हैं? दीर्घ संघ पढ़ने हैं, और एक हमें क्या पढ़ना है? लघु संघ पढ़ना है। यानी टोटल हमारे कोर्स में NEET के सिलेबस में टोटल ग्यारह संघ है, जिसमें से दस है मेजर फाइलम और एक है माइनर फाइलम। बताइए इतनी सी बात समझ में आ गई, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं थी? यहां तक कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? चलें आगे, पक्का डन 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 डन। वापस से रिपीट कर रहा हूं, जिनके अभी तक बुद्धि में नहीं बैठा है जरा अपनी बुद्धि में बैठाइए। तीसरा बिंदु है कि भाई मेरे Praani Jagat का क्या करना है? वर्गीकरण करना है। सर किसने किया? जॉर्ज क्यूवियर ने किया। कितने भागों में किया? जगत किससे बने होते हैं? संघों से। इकतीस संघों में किया। इकतीस संघों में से बड़े बड़े जो संघ थे उन वो कितने हैं? दस हैं। छोटे छोटे कितने हैं? इक्कीस हैं। हमारे कोर्स में टोटल कितने संघ हैं? ग्यारह हैं। ग्यारह में से हम दस जो पढ़ेंगे वो कौन से पढ़ेंगे? बड़े बड़े पढ़ेंगे, और एक कौन सा पढ़ेंगे? छोटा सा पढ़ेंगे। यानी टोटल हम पढ़ने वाले हैं ग्यारह संघ। आइए आइए आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, आइए अब आगे बढ़ते हैं। हम बातें करने नहीं आए हैं, प्लीज जितने भी बच्चे यहां पर, जैसे अंकिता रायदास, जितने भी बच्चे हैं, अगर आपको बातें करनी है प्लीज आप जा सकते हैं, प्लीज प्लीज ना ही अपना टाइम वेस्ट करें ना ही हमारा टाइम वेस्ट करें, हम बातें करने नहीं आए प्लीज। ठीक है, पढ़ना है तो पढ़िए, नहीं पढ़ना है तो आप जा सकते हैं। ठीक है, हम बार बार बोलते हैं, बार बार बोल रहे हैं। हाँ जी, सो यहां पर ये Praani Jagat के टोटल 11 जो संघ हैं कौन कौन से हैं, आइए। हाँ जी, इन संघों के नाम आपको पता है, ऑर्डर पता है आपको? हाँ जी बताइए जरा जल्दी से, आपको ऑर्डर पता है? ऑर्डर पता है? 11 संघों का ऑर्डर पता है? 11 संघों का ऑर्डर पता है? हाँ भाई, क्या आपको 11 संघों का ऑर्डर पता है कि नहीं पता? जल्दी से बताइए, क्या आपको 11 के 11 संघों का ऑर्डर पता है? ऑर्डर, हाँ जी, किसी को ऑर्डर पता है? हाँ मेरे दोस्त, छह सौ पैंतालीस, छह सौ इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पिचहत्तर, छह सौ पिचहत्तर बालक हैं और लाइक केवल 418। बहुत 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 नाइंसाफी है, हा, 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 थू, बहुत नाइंसाफी है, बहुत नाइंसाफी है, बहुत नाइंसाफी है भाई साहब। 700 बच्चा और लाइक केवल 400, बहुत नाइंसाफी, ऐसे ना करो। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, संजना पाल बिल्कुल कोशिश करेंगे, आइएगा। सो बेटा अगर आपको 11 संघों के नाम पता है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं पता है तो बेटा याद तो करना पड़ेगा। सबसे पहला Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, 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 Aschelminthes, इसको हम निमेटोडा भी बोलते हैं, इसको हम निमेटी हेलमिन्थीज भी बोलते हैं, नाइडेरिया इधर भी आएगा भी वर्ड। हाँ जी, Annelida, Arthropoda, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Echinodermata, Hemichordata, Hemichordata और लास्ट में कॉर्डेटा। तो कुल मिलाकर ये हमारे क्या है, 11 संघ हैं जो आपको ऑर्डर में याद रखने मेरे दोस्त। ठीक है, मैं आपसे सीधा सीधा साफ साफ शब्दों में बोलूंगा, मैं आपसे बोलूंगा बताओ सातवें नंबर पर, सेवंथ नंबर पर कौन सा फाइलम था, बताओ, बोलिए सातवें नंबर पर कौन था, बताओ सातवें नंबर पर कौन था, कोई बताएगा? हम्म, सातवें नंबर पर कौन था, जरा जल्दी से मुझे बताइएगा, सेवंथ नंबर पर कौन था, फटाफट कोई भी बालक हमको बताएगा सेवंथ नंबर पर कौन था। क्या बात है, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, हम्म, कौन है सातवें नंबर पर मेरे दोस्त? आर्थ्रोपोडा, ठीक है। सो नंबरिंग जरूर याद रखनी है, ये नंबरिंग जरूर याद रखना। अब इसका फायदा पता है क्या होएगा? देखिए अभी मैं आपसे बीच बीच में प्रश्न भी पूछूंगा, है ना, ये नंबरिंग याद रखना। Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata, ये सारे जो हैं आपको इनकी नंबरिंग याद रखनी है। पांचवें नंबर पर कौन है, छठे नंबर पर कौन है, आठवें नंबर पर कौन है, नौवें नंबर पर कौन है, ये सारी नंबरिंग आपने याद रखनी है, ठीक है। ये याद तो करना पड़ेगा मेरे दोस्त, ठीक है। हाँ जी सर, समझ नहीं आया, कौन सी क्लास में? नाइन्थ क्लास में तो नहीं है, हैं? समझ नहीं आया, क्या समझ नहीं आया मेरे दोस्त? जॉर्ज क्यूवियर ने इकतीस संघों में बांटा। मेरे भाई जगत जो होते हैं वो संघों से बने होते हैं, किंगडम जो होते हैं वो फाइलम से बने होते हैं। जैसे तेरे अंदर कोशिका क्या बनाती है? ऊतक बनाती है। ऐसे संघ क्या बनाएंगे? जगत बनाएंगे, ठीक है। हमने बोला इकतीस संघ है, जिसमें से दस हमें मेजर बड़े बड़े संघ पढ़ने और एक छोटा सा पढ़ना है। ये ग्यारह संघ है, इनके नाम लिखे हैं मैंने, इसमें क्या समझ नहीं आया तेरे को मेरे भाई? हाँ जी, क्या समझ नहीं आया? सिंपल सी बात थी, सिंपल सी चीज है, आराम से समझ में आ जाएगी। अब हम आपसे पूछ रहे हैं, जरा फटाफट मुझे बताएं, देखना चाहता हूं मैं, देखना चाहता हूं, पता लगाना चाहता हूं, आप में से कितने बच्चों को पता है इस ग्यारह में से कौन सा संघ माइनर है, कौन सा संघ लघु संघ है? हाँ जी सर, हमारी एनसीईआरटी में नहीं लिखा। अरे तो सुन लेना मेरे भाई, थोड़ी सी एक्स्ट्रा चीज सुन लेगा तो फट तो नहीं जाएगा ना, थोड़ी सी एक्स्ट्रा चीज। सर ये हमारे एनसीईआरटी, अबे ये एनसीईआरटी में यही सारे के सारे संघ लिखे हुए हैं। हाँ जी, इनमें से कौन सा संघ है जो लघु संघ है? लघु संघ है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ चल पढ़ाऊंगा, पढ़ाऊंगा मेरे भाई, वायरस भी पढ़ाऊंगा, टेंशन ना लीजिएगा, वायरस भी आएगा। हाँ जी, फटाफट मुझे बताइएगा यहां पर कौन सा संघ जो है वो लघु संघ है? तो याद रखना, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। ये जो टीनोफोरा जो है ना, ये टीनोफोरा जो होता है, ये है कौन? लघु संघ। तो कुल मिलाकर मेरे भाई मेरे दोस्त, यहां पर जो हम दस संघ पढ़ने वाले मेजर, वो ये सारे थे, जिसमें से एक जो हम पढ़ने वाले थे माइनर, वो कौन सा था? लघु संघ कौन सा है? टीनोफोरा। याद रखना, भूल ना जाइएगा, याद रखिएगा। तो कुल मिलाकर ये ग्यारह संघ हम पढ़ने वाले हमारे इस चैप्टर में। लेकिन अब बात आ रही है सर ये ग्यारह संघों को आपने बांटा कैसे? मैंने कहा मैंने थोड़ा ना बांटा, वैज्ञानिकों ने बांटा है। सर किस आधार पर बांटा है? यानी अब हम जो कितने बिंदु हो गए मेरे दोस्त, पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरा बिंदु जो था उसी के ही हमने यहां पर नाम लिखे हैं। अब चौथा बिंदु आएगा क्या? वर्गीकरण का आधार। वर्गीकरण का आधार, किसके वर्गीकरण का आधार मेरे दोस्त? वर्गीकरण का आधार। किसका वर्गीकरण करना है यहां पर? सर हमें Praani Jagat का क्या करना है? वर्गीकरण करना, और वर्गीकरण के हमें आधार देखने हैं। किसी भी जगत का अगर वर्गीकरण करेंगे तो किस किस आधार पर करेंगे? तो हमारी एनसीईआरटी में टोटल छह आधार दे रखे हैं। टोटल कितने आधार दे रखे हैं? छह। तो सबसे पहले हमें ये छह आधार पढ़ने हैं। सबसे पहला आधार जो हम यहां पर पढ़ने वाले हैं मेरे भाई, वो सबसे पहला आधार, नंबरिंग इसी तरीके से दीजिएगा। चौथा बिंदु है वर्गीकरण का आधार, फिर से देख लीजिएगा, अपनी कॉपी में लिखते जाइएगा। पहला बिंदु बारह लाख से ज्यादा प्रकार के जंतु, दूसरा बिंदु कार्ल लीनियस ने दो जगत प्रणाली में Praani Jagat दिया, तीसरा बिंदु जॉर्ज क्यूवियर ने इकतीस संघों में बांटा, जिसमें से इक्कीस क्या थे? लघु थे, दस क्या थे? दीर्घ थे, दस बड़े हैं मेजर हैं, इक्कीस माइनर हैं, जिसमें से हमारे कोर्स में ग्यारह हैं, जिसमें से हमने ग्यारह में से दस तो मेजर पढ़ने हैं, एक माइनर पढ़ना है। ये तीसरा बिंदु था। चौथा बिंदु हम पढ़ रहे हैं वर्गीकरण का आधार। टोटल कितने आधार हैं? छह आधार हैं, जिसमें से सबसे पहला आधार है शरीर का संगठन। सबसे पहला आधार है शरीर का संगठन, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन या ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द बॉडी. सबसे पहला आधार जो है वो है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द बॉडी, शरीर का संगठन। अब मैंने बोला शरीर के संगठन का मतलब, आप मुझे बताएं, आपका शरीर है? हाँ सर शरीर है। आपका शरीर किससे बना हुआ है? सर कोशिकाओं से बना हुआ है। हाँ सर। किससे बना हुआ है? सर कोशिका से बना हुआ है। मैंने कहा हाँ मेरे दोस्त, किससे बना हुआ है? सर कोशिका से। आपकी कोशिकाएं मिलकर कहीं ऊतक बना रही है? ये सर हमारे अंदर ऊतक भी मिल रहा है। मैंने कहा बहुत ही बढ़िया। आपके अंदर ऊतक मिलकर क्या बना रहे हैं? सर अंग बना रहे हैं। मैंने कहा बहुत ही बढ़िया। आपके अंदर अंग मिलकर क्या बना रहे हैं? सर अंग तंत्र बना रहे हैं। मैंने कहा बहुत ही बढ़िया। यानी हमारे अंदर हमारा शरीर जो है वो किससे बना हुआ है? सर अंग तंत्रों से बना हुआ है। आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही, ऐसे मत बोल मेरे भाई। आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही, आवाज आ रही है, बरोबर आ रही है भाई, बिल्कुल आ रही है भाई साहब, आवाज आ रही है? एक बार जरा मुझे बताइएगा। हाँ जी आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, आ रही है ना सर? इसकी ट्रिक, ओ यार इसकी ट्रिक जो है, ट्रिक भी चाहिए तेरे को, ले मेरे भाई देख, ट्रिक देख। Poor college in city play in Assam and Arunachal Pradesh mostly eclair चबाते थे, मोस्टली इक्लेयर ही, इक्लेयर ही चबाते थे।
बहुत ही गंदी ट्रिक है, लेकिन मेरे को ये याद रहती है इसलिए मैं बच्चों को बता देता हूं, क्योंकि मेरे को ये ट्रिक याद रहती है। देख, गरीब कॉलेज जो शहर में था, पुअर कॉलेज जो सिटी में था, क्या बोला? गरीब कॉलेज जो सिटी में था, उस कॉलेज के बच्चे जो हैं वो खेलने गए। कहां पर खेलने गए? आसाम में और अरुणाचल प्रदेश में। ज्यादातर मोस्टली इक्लेयर, एक टॉफी आती है, वो ही चबाते थे। हम्म, सर ये ऑनलाइन क्लास है? हाँ बेटा ये ऑनलाइन क्लास है, ठीक है। Poor college in city, poor college city play in Assam and Arunachal Pradesh, mostly eclair ही चबाते थे। देख, इसको मैंने अपने तरीके से याद किया, आप अपने निमोनिक्स खुद के तरीके से बनाइएगा। ये हो सकता है कईयों को बहुत गंदा लगेगा, लेकिन मेरे को अच्छा लगता है, मेरे को याद रह जाता है, इसलिए मैं आपको बता दिया है। हर एक के निमोनिक्स अलग अलग होते हैं, हर एक बच्चा अपने खुद के निमोनिक्स बनाए, ज्यादा बेहतर होएगा। आप मेरी वाले निमोनिक्स को याद करेंगे तो ये तो मैंने अपने हिसाब से याद करने के लिए बनाया, आप अपने हिसाब से याद करने के लिए बनाया। पुअर कॉलेज यानी पॉरीफेरा कॉलेज यानी सिलेंट्रेटा सिटी यानी टीनोफोरा पी यानी प्लेटियलमिन्थीज आसाम यानी एस्केलमिन्थीज एंड यानी एनेलिडा अरुणाचल प्रदेश, आर्थ्रोपोडा मोलस्का यानी मोस्टली यानी मोलस्का, इक्लेयर यानी इकाइनोडर्मेटा और ही मतलब हेमिकॉर्डेटा, चबाते मतलब कॉर्डेट। इस तरीके से याद किया था, ठीक है। चलिए, तो ये तो सिंपल सी ट्रिक थी। आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, यहां पर हम पढ़ रहे थे वर्गीकरण का आधार। ये सारी स्लाइड्स जो हैं, ये सारी स्लाइड्स जो है ये कहां पर मिल जाएंगी आपको? टेलीग्राम के चैनल पर मिल जाएंगी। ध्यान से सुनिएगा, सारी की सारी चीजें टेलीग्राम के चैनल पर मिलेंगी। हाँ जी, सबसे पहला हम क्या देख रहे थे? शरीर का संगठन, बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन। हमने बोला हमारी बॉडी किससे बनी हुई है, जरा सोच। सर आपने बोला हमारी बॉडी किससे बनी हुई है? कोशिका। मैंने कहा ठीक है, कोशिका सिर्फ कोशिका से बनी हुई है, कोशिका ऊतक नहीं बना रही? नहीं सर, ऊतक बना रही है। मैंने कहा सिर्फ ऊतक मिल रहे मेरे अंदर, ऊतक अंग नहीं बना रहे? नहीं सर, अंग बना रहे। सिर्फ अंग मिल रहे हैं, अंग अंग तंत्र नहीं बना रहे? नहीं सर, अंग तंत्र बना रहे। तो हमारे शरीर का संगठन कैसा हुआ सर? अंग तंत्र स्तर का संगठन। हमारे शरीर का संगठन कैसा हुआ? अंग तंत्र स्तर का संगठन। कईयों में अंग तंत्र नहीं मिलेंगे, अंग मिलेंगे, तो उनको हम क्या बोलेंगे? अंग स्तर का संगठन। जिनमें अंग नहीं मिल रहे, ऊतक मिल रहे, उनको हम क्या बोलेंगे? ऊतक स्तर का संगठन। और कईयों में ऊतक नहीं मिल रहे हैं, सिर्फ कोशिकाएं मिल रही हैं, वो क्या कहलाएगा? कोशिकीय स्तर का संगठन। देख मैंने क्या बोला, मैंने बोला एक जीव है जिसके शरीर में कोशिकाएं हैं और कोशिकाएं अपना इंडिविजुअल काम कर रही हैं, ऐसा शरीर क्या कहलाएगा, संगठन क्या कहलाएगा? कोशिकीय स्तर का, सिर्फ कोशिका मिल रही है। अब मैंने बोला कोशिकीय है, कई सारी कोशिका मिलकर काम कर रही हैं, यानी ऊतक बना रही हैं, तो वो क्या कहलाएगा? ऊतक स्तर का संगठन। मैंने बोला कई सारे ऊतक मिलकर क्या बना दिए सर? अंग बना दिए हैं। ऐसे शरीर को हम क्या बोलेंगे? शरीर में क्या मिल रहे हैं? अंग मिल रहे हैं, तो अंग स्तर का संगठन। मैंने बोला कई सारे अंग मिलकर काम कर रहे हैं, जैसे हमारे फेफड़े, हमारे फेफड़े कहीं ना कहीं मिलकर, हमारा आमाशय, हमारी आंत, हमारा मुख, हमारी ये पाचन ग्रंथियां, ये सारी मिलकर काम करेंगी तो क्या बनेगा? पाचन तंत्र बनेगा। बनेगा कि नहीं बनेगा? हमारा हृदय, हमारी रक्त नलिकाएं, हमारा रक्त है, हमारी प्लीहा है, ये मिलकर काम कर रही है तो ये क्या कहलाएगा? परिसंचरण तंत्र कहलाएगा। तो कुल मिलाकर तंत्र जो है वो कब बनेगा? जब अंग मिलकर कार्य करेंगे, अंग मिलकर कार्य करेंगे। तो कुल मिलाकर यहां पर चार स्तर का संगठन होता है, कोशिकीय स्तर का संगठन, ऊतक स्तर का संगठन, अंग स्तर का संगठन, अंग तंत्र स्तर का संगठन। अब बात आ रही है सर ये एग्जाम्पल क्या है इनके, तो मेरे भाई आप मुझे बताएंगे, मैं यहां पर नंबरिंग दे रहा हूं, वन टू थ्री फोर और फाइव से इलेवन। हाँ जी बताइए, ये नंबरिंग दी है मैंने, ये नंबरिंग कैसे दी है जरा सोचिए। पहला संघ कौन सा था बताइएगा कोई मुझे फटाफट। हाँ जी सर सात सौ वॉचिंग है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, इसको और आगे बढ़ाइए और कृपया करके ये जितने भी सात सौ बालक है थोड़ा सा धैर्य बनाइएगा, पेशेंस बनाइएगा और ध्यान से सुनिएगा चीजों को। कोशिकीय स्तर का संगठन कौन से संघ में मिल रहा है? फर्स्ट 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 कौन सा था, कौन सा था फर्स्ट? हाँ जी फर्स्ट कौन सा था सर? पॉरीफेरा, वेल डन, बहुत ही बढ़िया। सर दूसरा और तीसरा कौन सा था? याद करिए तो याद हो जाएंगे यार। दूसरा तीसरा कौन सा था जिसमें ऊतक स्तर का मिल रहा था? बताइए फटाफट। दूसरा तीसरा कौन सा था जल्दी से बता मुझे, फटाफट बता। पहला कौन सा था सर? पॉरीफेरा, मैंने कहा ठीक है। दूसरा कौन सा था? दूसरा और तीसरा सर सिलेंट्रेटा, मैंने कहा बहुत ही बढ़िया। तीसरा कौन सा था सर? टीनोफोरा, मैंने कहा बहुत ही बढ़िया। चौथा कौन सा था जिसमें अंग स्तर का संगठन मिलेगा? अंग, अंग स्तर का, हाँ जी कौन सा है? Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Platyhelminthes, और फिर उसके बाद एस्के हेलमिन्थीज से लेकर पूरा कॉर्डेटा तक, एस्के हेलमिन्थीज से लेकर पूरा कॉर्डेटा तक, यानी पांचवें से लेकर पूरा ग्यारहवें तक, इस पांचवें से लेकर पूरा ग्यारहवें तक क्या मिलेगा आपका? अंग तंत्र स्तर का संगठन मिलेगा। बोलो भाई क्या आप ये याद कर लोगे? क्या आप ये याद कर लोगे? पहला कोशिकीय, दूसरा तीसरा ऊतकीय, चौथा अंग, पांचवें से लेकर ग्यारहवां अंग तंत्र। ये याद रखना, यहां से प्रश्न आते हैं, हल्के में मत ले लेना इन चीजों को। यहां के इस चैप्टर के एक एक बिंदु से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो सबसे पहला जो सबसे पहला जो वर्गीकरण का आधार जो था वो क्या था? शरीर का संगठन। बोलिए क्या ये शरीर का संगठन समझ में आ गया? इसी को, इसमें कोई किसी को कंफ्यूजन है? जरा थम्स अप का साइन देकर हमें बता दीजिए, और थम्स अप के साथ साथ वो जो लाइक वाला बटन है उसको भी दबा दीजिएगा। हाँ जी बोलिए सर, हमारा नाम लीजिए भाई, ऐसे बालक की कतई जरूरत नहीं है हमें। हाँ जी हाँ जी विशाल वीआरसी, आप खुद खोलकर बैठिए बेटा। हाँ जी समझ में आ गया, कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलें आगे। सर ऐप, ऐप पर क्लास नहीं चल रही है? बिल्कुल चल रही है, मेरे को बच्चे दिखाई दे रहे हैं, एकरा दिखाई दे रही है, अर्चना दिखाई दे रही है, श्रद्धा दिखाई दे रही है, उन्नति दिखाई दे रही है, नैना दिखाई दे रही है, अपूर्वा दिखाई दे रहा है, प्रीति दिखाई दे रही है, रणधीर दिखाई दे रहा है, सचिन दिखाई दे रहा है, स्नेहा दिखाई दे रही है, बहुत सारे बालक हमें दिखाई दे रहे हैं। चलिए जी, अभी खत्म नहीं हुआ ये जो पहला जो है, ये जो वर्गीकरण का आधार जो था शरीर का संगठन, अभी खत्म नहीं हुआ। अब ध्यान से देखिए, हमारी एनसीईआरटी में, हमारी एनसीईआरटी में ये जो तीस चौथा जो है ना, ये वाला कौन सा अंग स्तर का जो संगठन जो है, कौन सा, हमारी एनसीईआरटी में ये जो अंग तंत्र स्तर का जो संगठन है, अंग तंत्र स्तर का संगठन जो है, इसमें हमारी एनसीईआरटी में दो अंग तंत्रों की बात करी हुई है। मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं, हमारी एनसीईआरटी में कुछ कुछ चीजें नहीं दे रखी हैं, मुझे ढंग से पढ़ाना है, एक तरीके से चीज समझानी है। आपने देखा हमने चैप्टर कैसे स्टार्ट किया, आपने ये इमेजिन किया हमने चैप्टर कैसे स्टार्ट किया। हमने सबसे पहले यही तो पढ़ा ना भाई, प्राणी कितने मिल रहे हैं। फिर हमने ये देखा साहब ये प्राणी जो है ये कौन से जगत, ये prani jagat किसने दिया था। फिर हमने देखा ये prani jagat का वर्गीकरण किसने किया, कितने भागों में किया है ना। फिर हमने देखा prani jagat का जब हम वर्गीकरण कर रहे हैं तो हम किस आधार पर कर रहे हैं। तो आप तरीके से चीज समझिए ना। हमारी एनसीईआरटी में कुछ कुछ चीजें हैं जो तरीके से नहीं है, तो मैं आपको तरीके से बता रहा हूं, तो प्लीज उसको ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। एनसीईआरटी हाईलाइट करनी है, बिल्कुल करिए, मैं मना नहीं करूंगा। अपने साथ एनसीईआरटी लेकर बैठिए, जहां जहां मैं बोलूं वहां वहां पर एनसीईआरटी हाईलाइट करते जाइएगा। चलिए, ये सारी चीजें हमारी एनसीईआरटी में लिखी हुई है, ये चीजें लिखी हुई है, है ना। और विश्वास ना हो ना तो एनसीईआरटी में बिल्कुल नीचे आखिरी पन्ने पर जाए एनसीईआरटी के, वहां पर एक चार्ट बना हुआ, उस चार्ट को देख ले बस, ठीक है। चलिए जी, अब शरीर के संगठन में जो चौथा जो भाग जो था ना, अंग तंत्र स्तर का संगठन, हमारी एनसीईआरटी में दो अंग तंत्रों के उदाहरण दे रखे हैं। एक दे रखा है पाचन तंत्र, एक दे रखा है पाचन तंत्र के बारे में बता रखा है, और एक बता रखा है हमारा परिसंचरण तंत्र के बारे में बता रखा है। किसके बारे में बता रखा है? परिसंचरण तंत्र के बारे में बता रखा है। और एक बता रखा है किसके बारे में? पाचन तंत्र के बारे में बता रखा है, डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में बता रखा है, सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में बता रखा है। दो प्रकार के तंत्रों की बात कर रखी है। अब देखिए ये जो पाचन तंत्र है इसके दो प्रकार बता रखे हैं किसमें? हमारी एनसीईआरटी में। और ये जो परिसंचरण तंत्र है इसके भी दो प्रकार बता रखे हैं किसमें? हमारी एनसीईआरटी में। अब कौन से दो प्रकार है? पहले पाचन तंत्र की हम बात कर लेते हैं। थोड़ा सा स्पीड में चढ़ूंगा, स्पीड में चलूंगा, थोड़ा सा फास्ट पढ़ाऊंगा, आपको पकड़ना पड़ेगा, आपको जल्दी जल्दी चीजों को ग्रेस्प करना पड़ेगा। आप NEET 2022 के बालक है तो थोड़ा थोड़ा आपको, अब भाई ये रिवीजन क्लास है, ये फुल ईयर की क्लास नहीं है। कहीं आप सोचे कि सर ये फुल ईयर की क्लास है, आराम से धीरे धीरे तसल्ली से समझाएंगे। ये पूरा एक रिवीजन क्लास है, वन शॉट है, है ना। और मैं चाहता हूं कि हर एक वन शॉट में आपको चीजें समझ में आए। थोड़ा सा मुझे फास्ट पढ़ाना पड़ेगा और थोड़ा सा आपको फास्ट समझना पड़ेगा। सो, पाचन तंत्र की बात कर रहे हैं बेटा, दो प्रकार का पाचन तंत्र बता रखा है हमारी एनसीईआरटी में साफ साफ। एक बता रखा है पूर्ण और एक बता रखा है अपूर्ण।
एक बता रखा है पूर्ण और एक बता रखा है अपूर्ण, एक बता रखा है कंप्लीट और एक बता रखा है इनकम्प्लीट। अब सर जी ये क्या होता है? मैंने बोला मान ले ये शरीर है, इस शरीर के अंदर कहीं ना कहीं पाचन तंत्र की बात करेंगे तो पाचन तंत्र किससे बना होता है? आहार नाल से, है ना। ध्यान से सुनना, किससे बना होता है पाचन तंत्र? आहार नाल से। ये देख, मेरी मुख से लेकर गुदा तक का भाग एक नली है जिसको हम क्या बोलते हैं? आहार नली का एलिमेंट्री कैनाल, गट बोला जाता है, बोला जाता है ना, बोला जाता है ना। तो आहार नलिका किसका भाग होती है? पाचन तंत्र का। मैंने बोला ये देख, ये है मुख और ये नलिका है पूरी की पूरी, और ये जाकर खुली है किसमें? आपकी गुदा में, है ना। ये मुख है, हाँ सर। ये मुख है, हाँ सर। और ये कौन है सर? ये गुदा है। मैंने कहा हाँ सर। ये माउथ है, ये एनस है। मैंने कहा। अब मैंने तुमसे बोला, मैंने तुमसे बोला कि ये मुख है, यहां पर गुदा है, यहां भी मुख है, यहां भी गुदा है। अब आप बोलेंगे सर दोनों चीजें सेम तो हो गई है। मैंने कहा रुक जा, तनिक वेट तो कर, मैंने यहां पर बना दिया था, वेट तो कर। मैंने कहा ये मुख है और ये गुदा है, यहां से भोजन जाएगा, पाचन होएगा, जो अपशिष्ट पदार्थ बनेगा, जो अपाचनीय पदार्थ बनेगा, जिसको हम मल बोलते हैं, वो गुदा से बाहर निकाल दिया जाएगा। यानी एक ऐसी आहार नाल जिसमें दो छिद्र हैं, एक मुख है, एक गुदा है, ऐसे पाचन तंत्र को हम क्या बोलेंगे? पूर्ण पाचन तंत्र बोलेंगे। और हमने बोला एक ऐसा पाचन तंत्र जिसमें मुख और गुदा एक ही है, जहां से भोजन आएगा उसी जगह से मल निकल जाएगा। इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं बेटा जी? याद रखना, अपूर्ण पाचन तंत्र। अंग्रेजी में एक वर्ड बोला जाता है, इसको ब्लाइंड सैक बोला जाता है। अंग्रेजी में क्या बोला जाता है? ब्लाइंड सैक बोला जाता है। और इसको बोला जाता है ट्यूब विद इन ट्यूब। इस कंडीशन को बोला जाता है ट्यूब विद इन ट्यूब। एक नलिका के भीतर नलिका दिख रही है, हाँ सर। इस नलिका का ये वाला छिद्र क्या कहला रहा है? मुख। ये वाला छिद्र क्या कहला रहा है? गुदा। यहां से भोजन गया, पाचन हुआ, अपाचनीय पदार्थ यानी मल बाहर निकाल दिया। सर यहां से भोजन गया, हाँ गया, पाचन हुआ, हाँ हुआ, अपाचनीय पदार्थ बना, हाँ बना, क्या बना? मल बना। और ये मल इसी छिद्र से बाहर आएगा। ऐसे पाचन तंत्र को हम क्या बोलेंगे? अपूर्ण। इसको हम क्या बोलेंगे? पूर्ण। तो दो प्रकार का हमारे एनसीईआरटी में पाचन तंत्र बता रखा है। जरा जल्दी से मुझे बताएं, यहां तक कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? चलें आगे। अब इंपॉर्टेंट क्या है, क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा? क्वेश्चन पूछा जाएगा इसके एग्जाम्पल, है ना। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा? एग्जाम्पल। सर अपूर्ण पाचन तंत्र किसमें मिलता है और सर ये पूर्ण पाचन तंत्र किसमें मिलता है, ये पूछा जाएगा आपसे, ये पूछा जाएगा। तो मेरे दोस्त ध्यान से सुनना, अपूर्ण पाचन तंत्र के उदाहरण हमारी एनसीईआरटी में सिर्फ एक फाइलम, एक संघ दे रखा है, लेकिन एग्जैक्टली अगर हम देखें तो ये दूसरा, तीसरा और चौथा कौन कौन सा? दूसरा, तीसरा, चौथा। अब आप में से कोई मुझे बताएगा दूसरा, तीसरा, चौथा संघ कौन सा था? मैं यहां पर नंबरिंग दूंगा, दिमाग आपने लगाना है। आप जब तक अपना दिमाग नहीं लगाएंगे, सिर्फ मेरी बातों को सुनेंगे तो कोई चीज याद नहीं होएगी। अपना दिमाग लगाइए और सोचिए दूसरा, तीसरा, चौथा संघ कौन सा था, सोच। हाँ जी, वेरी गुड शशि, बहुत ही बढ़िया। दूसरा, तीसरा, चौथा कौन सा था? जल्दी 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 जल्दी, दूसरा, तीसरा, चौथा कौन सा था? दूसरा, तीसरा, चौथा कौन सा था? दूसरा, तीसरा, चौथा कौन सा था? फटाफट फटाफट, दूसरा, तीसरा, चौथा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थीज। याद आ गया? सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थीज, ये कैसे हैं बेटा जी? आपके अपूर्ण पाचन तंत्र हैं। और इसके बाद मेरे दोस्त पांचवें से लेकर ग्यारहवें तक, यानी एसके हेलमिन्थीज से लेकर कॉर्डेटा तक, याद रखना एसके हेलमिन्थीज से लेकर कॉर्डेटा तक क्या मिलेगा? पूर्ण पाचन तंत्र मिलेगा। याद रखना पूर्ण पाचन तंत्र किसमें मिलेगा? एसके हेलमिन्थीज, पांचवें से लेकर ग्यारहवें तक कॉर्डेटा तक। अपूर्ण किसमें मिलेगा? सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थीज। भाई सब पोरीफेरा में पाचन तंत्र होता ही नहीं है। चल, तो ये हमने देखा किसकी बात करिए, पाचन तंत्र की। अब बात करते हैं किसकी बेटा जी? परिसंचरण तंत्र की। मैंने बोला यहां पर हमारी एनसीईआरटी ने फिर से बोला, हमारी एनसीईआरटी ने बोला कि भैया जो परिसंचरण तंत्र है ये भी दो प्रकार के हैं। कौन कौन सा? एक है खुला और एक है बंद। क्या ये मुझे बताने की जरूरत है? क्योंकि हम ये पूरा का पूरा परिसंचरण तंत्र चैप्टर पढ़ चुके हैं। लास्ट हमारी जो लाइव क्लास हुई थी, लाइव है ना, जब जिंदा में आया था, मैं जब जिंदा आया था, लाइव क्लास हुई थी, परिसंचरण तंत्र हमने पूरा पढ़ा था। और आपको याद आ रहा होगा उस परिसंचरण तंत्र में मैंने आपको दो प्रकार का परिसंचरण तंत्र बता दिया था, एक बताया था खुला और एक बताया था बंद। आप अच्छे तरीके से जानते हैं अगर शरीर के अंदर रक्त जो है वो बंद नलिकाओं से बह रहा है तो बंद परिसंचरण तंत्र, और शरीर के अंदर परिसंचरण तंत्र अगर फैला हुआ है शरीर की देह गुहा के अंदर जिसमें कोशिकाएं तैर रही हैं, वो क्या कहलाएगा? खुला परिसंचरण तंत्र। अब आप हमें बताइएगा खुला किसमें मिला था और बंद किसमें मिला था? हाँ जी, कोई भी मुझे बताएगा खुला किसमें मिला था और बंद किसमें मिला था? तो सीधी सी बात है बेटा जी, आपने याद रखना है आर्थ्रोपोडा और मोलस्का, सातवां, आठवां और ग्यारहवां, याद हो जाएगा। सोच सातवां आठवां कौन सा था? मैं यहां पर नंबरिंग दूंगा, दिमाग आपने लगाना है। सोचो, मैं यहां पर नंबरिंग दूंगा, मैं यहां पर लिखता जाऊंगा, फायदा क्या है जब तक आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल नहीं करेंगे। सातवां संघ कौन सा था, आठवां संघ कौन सा था, दिमाग लगा। सातवां कौन सा था सर? आर्थ्रोपोडा। आठवां कौन सा था सर? मोलस्का। था कि नहीं था? यस सर, था ना। तो सातवां, आठवां आर्थ्रोपोडा, मोलस्का। ग्यारहवां कौन सा था? आखिरी कौन सा? कॉर्डेटा। तो कॉर्डेटा के अंदर बंद, सातवां आर्थ्रोपोडा और मोलस्का के अंदर कैसा है? खुला परिसंचरण तंत्र। हाँ जी, हाँ जी सर ऑलरेडी याद है, वेरी गुड अमन कश्यप, बहुत ही बढ़िया, वेल डन, बहुत ही बढ़िया। ये था हमारा पहला आधार जिसका नाम था शरीर संगठन, शरीर का संगठन, ये था पहला आधार मेरे भाई। वर्गीकरण के टोटल छह आधार है, जिसमें से अभी तो हमने सिर्फ पहला ही देखा है, कौन सा? शरीर का संगठन देखा है। आइए अब दूसरा देखते हैं। ये ए टू जेड आपने चीज याद रखनी है, किस तरीके से चीज याद रखनी है फिर से सुन ले। वर्गीकरण का आधार देख रहे हैं, prani jagat के वर्गीकरण का आधार देख रहे हैं। टोटल छह आधार है, जिसमें सबसे पहला है शरीर का संगठन। चार प्रकार के शरीर का संगठन मिलता है, कोशिकीय, ऊतकीय, अंग और अंग तंत्र स्तर का। अंग तंत्र के दो उदाहरण दे रखे हैं, एक पाचन तंत्र और एक परिसंचरण तंत्र। पाचन तंत्र दो प्रकार का, अपूर्ण और पूर्ण। परिसंचरण तंत्र दो प्रकार का, खुला और बंद। उदाहरण आपने सारे के सारे याद रखने हैं। ये सारी की सारी स्लाइड्स जो आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिल जाएंगी, ये सारी की सारी चीजें आपको मिल जाएंगी टेलीग्राम के चैनल पर। चलिए जी, अब ये है हमारा नंबरिंग, हम इसी तरीके से देंगे ए बी सी डी, हमेशा नंबरिंग प्रॉपरली दिया करें। पहला क्या था हमारा? ए, क्या? शरीर का संगठन। दूसरा है बेटा हमारी सममिति। दूसरा जो है आधार जो है वो है सममिति, अंग्रेजी में बोलते हैं सिमेट्री। का मीनिंग होता है भाई सममिति का, सिमेट्री का बहुत सिंपल सा मीनिंग है। अगर किसी शरीर को काटा जाए और दो बराबर भाग मिल जाए तो हम बोलेंगे उसके अंदर क्या मिल रही है? सममिति। नहीं, मैं नहीं आया समझ में। देख, मैंने बोला कि मुझे ऐसे काटा, काट दिया, इधर वाला भाग होएगा, इधर वाला भाग होएगा। मैंने बोला मुझे ऐसे काट दिया, काट दिया, है ना, ऐसे काटा, हाँ सर काटा, इधर वाला भाग इधर वाला भाग क्या है? बराबर है, यानी बराबर भाग मिल रहे हैं काटने पर। मैंने बोला इस प्राणी को काटो, मान लेते कुछ ऐसे आकार का प्राणी था, इसको काटो सर ऐसे काट दो, मैंने कहा हाँ सर ऐसे काट दो, मैंने कहा हाँ सर ऐसे काट दो, ऐसे काट दो, इधर से काट दो, उधर से काट दो, काटते ही जाओ काटते ही जाओ, हमेशा क्या मिलेंगे? बराबर भाग मिलेंगे। कैसे भी काटो बराबर भाग मिलेंगे। मैंने कहा हाँ सर इसको इसको काटो, ऐसे काटो कोई बराबर भाग नहीं, ऐसे काटो कोई बराबर भाग नहीं, ऐसे काटो वैसे काटो कोई बराबर भाग नहीं है। तो कुल मिलाकर आपकी सममिति का मीनिंग क्या था कि कुल मिलाकर अगर किसी शरीर को काटा जाए एक अक्ष से जो केंद्र से पास होनी चाहिए। मेरी बात को गौर से सुनना मेरे दोस्त, क्या बोला? अगर किसी शरीर को हम काटते हैं और काटने वाली रेखा शरीर के केंद्र से जाती है, है ना, हमने बोला अगर किसी शरीर को काटते हैं और काटने वाली रेखा जो है केंद्र से जाती है, अगर दो बराबर भाग मिलेंगे, चाहे कैसे भी काटो, कैसे भी काटो, ऐसे काटो वैसे काटो, अनुलंबी काटो अनुप्रस्थ काटो, कैसे भी काटो, अगर दो बराबर भाग मिलेंगे तो ऐसी सममिति क्या कहलाएगी? अरीय। कैसे भी काटो दो बराबर भाग कतई नहीं मिलने वाले, वो क्या कहलाएगी? असममिति।
मिल ही नहीं रही है असममिति, बराबर भाग मिल ही नहीं रहे। यहां पर बराबर भाग मिले तो क्या बोलेंगे? अरीय सममिति मिल रही है। और हमने बोला यहां पर काटा तो सही, दो बराबर भाग तो मिले, लेकिन केवल एक ही अक्ष से काटने के बाद दो बराबर भाग मिल रहे हैं। अगर मैं ऐसे काटूंगा तो ऊपर और नीचे वाला भाग बराबर है नहीं ना, तो ऐसी सममिति क्या कहलाएगी? द्विपार्श्व। क्या कहलाएगी? द्विपार्श्व। तो कुल मिलाकर आपकी सममिति जो होती है वो तीन प्रकार की होती है। ऐसे प्राणी जिनको काटने के बाद दो बराबर भाग ना मिले, असममिति। काटने के बाद बराबर भाग मिलेंगे यानी सममिति मिल रही है। अब कैसी मिल रही है? कैसे भी काटो हमेशा बराबर भाग मिलेंगे, अरीय सममिति, रेडियल सिमेट्री। सिर्फ एक ही अक्ष से काटने के बाद दो बराबर भाग मिलेंगे, क्या कहलाएगी? द्विपार्श्व सममिति, बाइलेटरल सममिति। बताइएगा। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी सर, साथ साथ नोट्स बनाते जा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। अब देखिए ये तीन प्रकार की सममिति है, इसके उदाहरण याद रखने। ये जो तीन प्रकार की सममिति है इसके उदाहरण याद रखने, यानी फाइलम याद रखने, संघ याद रखने हैं। बेटा सबसे पहला असममिति मिलेगी फर्स्ट में। हाँ जी, फर्स्ट कौन सा था? फर्स्ट कौन सा था सर? पॉरीफेरा। पॉरीफेरा में क्या मिलेगी? असममिति। सर ये तो याद हो जाएगा, ये तो याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत आती है यहां पर, और वो भी पर्टिकुलरली इसमें, इसमें। यहां पर मैं स्टार बना रहा हूं, ठीक है, यहां पर मैं लिख देता हूं ताकि ये चीज आपको याद रहे। बेटा पहली है कौन सी? असममिति, एसिमेट्री बोलते हैं, ठीक है। दूसरी है अरीय सममिति, अरीय सममिति, रेडियल सिमेट्री बोलेंगे, रेडियल सिमेट्री। और तीसरी है द्विपार्श्व सममिति, बाईलेटरल सिमेट्री। जब तक पेन ना उठाओ मजा ही नहीं आता है, बाइलेटरल सिमेट्री, ठीक है। सो तो कुल मिलाकर तीन प्रकार की सममिति है। उदाहरण आपने याद रखने, आप मुझे बताइएगा। सबसे पहला इसका उदाहरण है पहला संघ। पहला कौन सा था सर? पॉरीफेरा। मैंने कहा बहुत ही बढ़िया। पॉरीफेरा में जिसको हम स्पंजेस भी बोलते हैं उसमें कोई सममिति नहीं होती है, कैसे भी काटो बराबर भाग नहीं मिलेगा, ठीक है। अरे सममिति, हाँ जी, इसका उदाहरण जो है दूसरा, तीसरा और नवा। 239 कौन सा था? 239 कोई मुझे बताएगा? 239, 239, हम्म, 239, 239, हाँ जी, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, और नाइन कौन सा था? इकाइनोडर्मेटा। लेकिन मेरे भाई ध्यान से सुनना, इकाइनोडर्मेटा यहां से प्रश्न पूछा जाएगा। इकाइनोडर्मेटा की वयस्क अवस्था जो होती है, कौन सी? वयस्क, वयस्क अवस्था जो होती है, वयस्क अवस्था जो होती है, यहां पर नाइन पर स्टार बना रहा हूं। नाइन्थ कौन सा संघ था हमारा? इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोडर्मेटा की जो वयस्क अवस्था होती है उसमें मिलती है अरीय सममिति। याद रखना, कौन सी? इकाइनोडर्मेटा की वयस्क अवस्था में कौन सी सममिति मिलती है? याद रखना, भूलना जाना, अरीय सममिति। तो सर बाल्यावस्था का कुछ नाम होता है? यस, लार्वा बोलते हैं। क्या? लार्वा अवस्था। ठीक है, अभी दिखाऊंगा। चलिए, अब द्विपार्श्व सममिति किसमें मिलेगी मेरे दोस्त? चौथे में, पांचवे, छठे, सातवें, आठवें, नवा फिर से लिख दिया मैंने, दसवां और ग्यारहवां। सर ये नवा फिर से क्यों लिख दिया? बाकी तो चलो ठीक है, हमें समझ में आ गया। ये नवे पर फिर आपने लिख दिया और फिर स्टार बना दिए हैं। मैंने क्या बोला था? इकाइनोडर्मेटा की वयस्क अवस्था में कौन सी सममिति? अरीय सममिति। और इकाइनोडर्मेटा की लार्वा अवस्था जो होती है, एक तरह की बाल्यावस्था जो होती है, बाल्यावस्था जो वयस्क अवस्था से अलग होती है दिखने में, अभी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। ये जो लार्वा अवस्था जो होती है, इस लार्वा अवस्था में कौन सी सममिति मिलती है? याद रखना, द्विपार्श्व सममिति मिलती है। ये याद रखना, लार्वा अवस्था में द्विपार्श्व सममिति और वयस्क अवस्था में अरीय सममिति मिलती है। ये था आपका कौन सा बेटा जी? सिंपल सा दूसरा आधार जिसका नाम था सममिति। जरा जल्दी से मुझे बता दीजिए। Good afternoon, good afternoon, good afternoon, फटाफट मुझे बताइए क्या ये चीज समझ में आ गई? फिर से दोहराऊं, ध्यान से देख। मैंने बोला एक शरीर है, मैं हूं, मेरे को अगर ऐसे काटोगे तो दो बराबर भाग है, यस सर। मेरे अंदर क्या मिल रही है? सिमेट्री मिल रही है, सममिति मिल रही है। अगर शरीर दो बराबर भागों में बट जाए तो सममिति मिलती है। मैंने कहा ओके, लेकिन मेरे को ऐसे काटोगे तो ही तो बराबर भाग बनेंगे ना, ऐसे काटोगे तो दो बराबर भाग नहीं बनेंगे ना, यानी केवल एक ही अक्ष से काटने के बाद दो बराबर भाग मिलेंगे तो द्विपार्श्व, किसी भी अक्ष से काटने के बाद बराबर भाग मिलेंगे तो अरीय समिति। जब बराबर भाग मिल ही नहीं रहे हैं तो क्या बोलेंगे? असमिति। तो तीन प्रकार की थी, उदाहरण मैंने आपको बता दिया कौन कौन से फाइलम ये मिल रही है। हाँ जी सर, ये यूट्यूब पर पीडीएफ नहीं मिलेगा? नहीं जी, ये यूट्यूब पर पीडीएफ नहीं मिलेगा, इसके लिए आपको टेलीग्राम पर जुड़ना पड़ेगा, टेलीग्राम पर मिलेगा मेरे दोस्त, ठीक है। चलिए जी, ये था हमारा दूसरा आधार जिसका नाम था सममिति। अब आते हैं, बढ़ते हैं तीसरा आधार। तीसरा जो आधार जो है मेरे दोस्त, तीसरा आधार पढ़ने से पहले एक बार मैं आपको ये दिखा देता हूं। ये देख यहां पर जरा, ये देख ले, ये देख फटाफट, यहां पर ये मक्खी दिख रही है? हाँ सर। इसको बीच में से काटते हुए दिखाई दे रहा है? हाँ सर। ऐसे काटेंगे दो बराबर भाग है? नहीं सर। जब नहीं है मतलब ऐसे काटेंगे, काटने के बाद दो बराबर भाग है? हाँ सर। ये क्या कहलाएगी? द्विपार्श्व। इसको ऐसे काटो, ऐसे काटो, ऐसे काटो, ऐसे काटो, बराबर भाग मिलेंगे, क्या कहलाएगी आपकी? अरीय सममिति, द्विपार्श्व सममिति। मेरे ख्याल से इतनी सी बात आपको समझ में आ गई होगी, सिंपल सा डायग्राम दिखाना था। हाँ जी, तीसरी कंडीशन, तीसरा तीसरा जो आधार जो है वो है बेटा हमारा जर्म स्तर।
जर्म स्तर, जर्म लेयर। आप अच्छे तरीके से जानते हैं, कहीं ना कहीं जब हमारा निर्माण होता है, एक भ्रूण का निर्माण जब होता है, एक भ्रूण के अंदर, एक एम्ब्रियो के अंदर, मेरे दोस्त ध्यान से सुनना, एक भ्रूण के अंदर, एक एम्ब्रियो के अंदर, इधर ध्यान से देखिएगा, एक भ्रूण के अंदर, एक एम्ब्रियो के अंदर कहीं ना कहीं कुछ स्तरें होती है जिनको हम क्या बोलते हैं, जर्म स्तर बोलते हैं। क्या नाम देते हैं? जर्म स्तर देते हैं, जर्म लेयर बोलते हैं। जर्म स्तर का मतलब होता है वो स्तर जो आगे चलकर संपूर्ण शरीर का निर्माण करने वाली है। यही होता है ना जर्म स्तर। क्या होता है भाई साहब, आप लोगों ने मानव जनन में पढ़ा होगा, एक्टोडर्म क्या बनाती है, मीजोडर्म क्या बनाती है, एंडोडर्म क्या बनाती है, पढ़ा है ना। एक्टोडर्म से ये वाले भाग बनते हैं, मीजोडर्म से ये वाले भाग बनते हैं, एंडोडर्म से ये वाले भाग बनते हैं। तो एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म ये क्या है सर? ये जर्म स्तर है। जर्म स्तर का मतलब वो स्तर है जो भ्रूणीय अवस्था में मिल रही है, जो आगे चलकर आगे चलकर विभेदीकरण करेंगी और आगे चलकर क्या बनाएंगी, संपूर्ण शरीर का निर्माण करेंगी। अगर शरीर में, अगर भ्रूण, अगर भ्रूण में तीन जर्म स्तर है, कौन कौन सी सर? एक्टोडर्म है सर, मीजोडर्म है सर, एंडोडर्म है, तो ऐसी ऐसे जीवों को हम क्या बोलेंगे? त्रिकोरिक। ऐसे जीवों को हम क्या नाम देंगे? त्रिकोरिक नाम देंगे, ट्रिप्लोब्लास्टिक नाम देंगे। क्या नाम देंगे? ट्रिप्लोब्लास्टिक, त्रिकोरिक। जबकि वो जिनके अंदर केवल एक्टोडर्म है, एक्टोडर्म है और एंडोडर्म है, कौन है? एक्टोडर्म है और एंडोडर्म है, और इनके बीच में एक जेली लाइक पदार्थ होता है, इनके बीच में एक जेली के समान पदार्थ होता है जिसको हम मीजोग्लिया बोलते हैं, याद रखना, मीजोग्लिया बोलते हैं, याद रखना। तो मीजोग्लिया जेली के समान पदार्थ होता है जो एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में मिलता है। इनको हम बोलते हैं त्रि त्रि नहीं सॉरी, इनको हम बोलते हैं द्विकोरिक। इनको हम क्या नाम देंगे? द्विकोरिक नाम देंगे, द्विकोरिक, द्विकोरिक डिप्लोब्लास्टिक। तो अब आप मेरी बात को जरा गौर से सुनिएगा, फिर से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। एक ही चीज को मैं दो से तीन बार इसलिए दोहराता हूं, जिसको पहली बार में समझ में ना आए दूसरी बार में आएगा, दूसरी बार में समझ में ना आए तीसरी बार में आएगा। अब तीसरी बार में भी अगर समझ में ना आए तो बाबू आपको फिर खुद ही समझना पड़ेगा, इससे ज्यादा हमारे अंदर भी एनर्जी नहीं है। देख, त्रिकोरिक द्विकोरिक में बहुत सिंपल सा अंतर था, क्या कि मैंने बोला मेरी जिंदगी का जब निर्माण हुआ, मैं जब अपनी मम्मी के कोख में था यानी गर्भाशय में था, जब मैं भ्रूणीय अवस्था में था, भ्रूणीय अवस्था में था, मैं, तुम, हम सब जब भ्रूणीय अवस्था में थे, तो हमारा जो भ्रूण जो था ना, एम्ब्रियो जो था, उसके अंदर तीन स्तरें मिल रही थी। कौन कौन सी? Ectoderm, mesoderm, endoderm. सबसे बाहर एक्टोडर्म, बीच वाली मीजोडर्म, सबसे अंदर एंडोडर्म। ओके सर, ठीक है। तो ऐसे जीव क्या कहलाएंगे? तीन जर्म स्तर वाले, तो इनको हम क्या बोलेंगे? त्रिकोरिक।
ऐसे जीव जिनके अंदर केवल दो जर्म स्तर मिल रही है, एक एक्टोडर्म मिल रही है, एक एंडोडर्म मिल रही है, उनको हम क्या बोलेंगे? द्विकोरिक यानी डिप्लोब्लास्टिक। खत्म खल्लास, इतनी सी बात थी। बताइए, सिंपल सी बात है, इसमें कोई कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए था। हाँ जी सर चाय पी लो, हाँ जी अभी पी लेंगे। सर स्क्रीनशॉट लेने दीजिए। भाई साहब ये सारी की सारी चीजें आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिलेंगी। प्लीज फोकस ऑन सुनना, फोकस ऑन सुनना, हाथ को पीछे रखना मेरे दोस्त, नहीं तो कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है। सिर्फ सुनने पर फोकस डाल, एक से दो बार इसलिए बोलता हूं ताकि कई बार बोलने पर चीजें फिक्स्ड होती है, दिमाग में समझ में आती है। सो सर ये हमारी दो कंडीशन हो गई है, एक वो जीव, ऐसे प्राणी, ऐसे एनिमल जो क्या होंगे त्रिकोरिक, ऐसे एनिमल जो क्या होंगे द्विकोरिक। अब प्रश्न तो वही बनेगा क्योंकि उदाहरण से ही आता है। कहां से आता है मेरे दोस्त? उदाहरण से ही आता है। कहां से आता है? क्वेश्चन कहां से आएगा सर? उदाहरण से आएगा। तो द्विकोरिक का उदाहरण हमारी एनसीईआरटी में, ध्यान से सुन, द्विकोरिक का उदाहरण हमारी एनसीईआरटी में सिर्फ एक संग दे रखा है, आपने तीनों याद रखने हैं, पहला भी, दूसरा भी, तीसरा भी, तीनों संग याद रखने हैं। पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, याद रख लेना, याद रख लेना बंधु, याद रखना, पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों द्विकोरिक हैं, द्विकोरिक हैं, जी हां द्विकोरिक हैं। इसके बाद चौथे से लेकर ग्यारहवें तक, यानी प्लेटीहेलमिन्थीज से लेकर कॉर्डेटा तक सारे के सारे कैसे हैं? त्रिकोरिक है। बोल याद रहेगा? याद रहेगा। पहला, दूसरा, तीसरा कौन? पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा क्या है? द्विकोरिक हैं। प्लेटीहेलमिन्थीज से लेकर कॉर्डेटा तक कैसे हैं? कैसे हैं सब? त्रिकोरिक है। अब चलिए बहुत देर हो गई, आप लोगों से बात नहीं करिए। बोलिए मेरे भाई, यहां पर हमने पढ़े हैं तीन आधार पढ़े मात्र, अभी तक तीन आधार पढ़े, अभी तो बहुत सारी चीजें रह रही हैं। बोलिए दोस्त, यहां से यहां तक में किसी को कोई कंफ्यूजन था? किसी को कोई प्रॉब्लम थी? किसी को कोई दिक्कत थी? हम्म सर टेलीग्राम में किस नेम से मिलेगा? बेटा टेलीग्राम में किसी नेम से नहीं मिलता, अगर आप टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे तो आपको पता लग जाएगा, शाम तक मिल जाता है। हाँ जी वेरी गुड पुष्पा, बहुत ही बढ़िया। एमडी बिलाल वेरी गुड। हाँ जी आ, खुशी पाल, तुमको कुछ समझ ही नहीं आता है, बहुत ही बढ़िया। हम इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते बेटा, ठीक है। मूसे वाला क्या चल रहा है भाई? क्लियर क्लियर क्लियर। एक बार थम्स अप वाला साइन भी दे दिया करो यार, कम से कम पता लग जाए हमको। Thumbs up, thumbs up. Sir ये क्लास रिकॉर्ड होके मिलेगी? यस, ये क्लास रिकॉर्ड होकर मिल जाएगी, बिल्कुल ये क्लास जो है रिकॉर्डेड मिल जाएगी बाद में, आप बाद में भी पढ़ सकते हैं, बाद में फास्ट स्पीड में भी पढ़ सकते हैं। वैसे तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि तेज तेज बोलूं, लेकिन देखो मेरे अंदर भी जितनी ऊर्जा है, सुबह बस एक गिलास दूध पी कर आया हूं, उसी ऊर्जा के आधार पर मैं जितनी तेज बोल सकता हूं वो इतनी तेज मैं बोलूंगा। हाँ जी चले, हाँ जी सब क्लियर है? चलिए जी ठीक है। खुशीपाल बेटा दिमागी क्षमता बढ़ाओ, दो तीन बादाम खाया करो सुबह सुबह उठकर ताकि दिमाग चले, नहीं तो ऐसे तो कुछ नहीं होने वाला है फिर। कुल कुल मिलाकर सीधी सी बात थी, यहां पर तीन जर्म स्तर है। देख तीन है ना आवरण है, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म। जब तुम भ्रूणी अवस्था में थी ना खुशीपाल, तो तुम ना अपनी मम्मी के गर्भाशय में जब भ्रूणी अवस्था में थी, भ्रूणी अवस्था में थी तो तीन जर्म स्तरें थी, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म। ठीक है, अब ये तीन स्तरों ने आगे चलकर तुम्हारे शरीर के भाग बनाए हैं, तो तुम्हारा शरीर क्या कहलाएगा? ट्रिप्लोब्लास्टिक, तीन जर्म स्तरों से बना हुआ है, है ना। जबकि पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा जो है उनकी जो भ्रूणी अवस्था जो थी उसके अंदर दो स्तर थी, खत्म। इसमें क्या समझ में नहीं आया तुमको? क्या समझ में नहीं आया है? कौन सी चीज समझ में नहीं आई? अगर चैट बंद करके हाथ पीछे रख के अगर सुनोगी ना तो चीजें समझ में आएंगी, नहीं तो बेटा बातें करोगी तो कुछ समझ में नहीं आएगा। ठीक है, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारे तीन आधार हो चुके हैं। अब बढ़ते हैं बेटा जी हमारा चौथा आधार, और चौथा आधार जो है वो माथा हिलाकर रख देगा, कईयों को हिलाकर रख देता है। जिनको तीसरे आधार में दिक्कत हुई है भाई साहब, हम पहले ही आपको चेतावनी दे देते हैं, चौथा आधार समझने में हो सकता है आपको भारी दिक्कत आ जाए। प्रगुहा, जिसको हम बोलते हैं सीलोम। अंग्रेजी मीडियम वाले बच्चे कई बार इसको क्या बोलते थे? कोइलोम। क्या बोलते हैं? कोइलोम। क्या है ये? सीलोम है। प्रगुहा, सीलोम, ठीक है। क्या होती है सर? आइए पहले प्रगुहा के बारे में पढ़ते हैं। सर ये सीलोम क्या होती है इसके बारे में समझते हैं। देख बहुत सीधे सीधे शब्दों में बोलूंगा, मैंने बोला ये एक शरीर है, ओके सर, ये एक शरीर है, मेरा शरीर मान लो, ठीक है। इसके अंदर ये आहार नाल है, ओके सर। कौन है मेरे दोस्त? आहार नाल है, ठीक है। अब आप मुझे बताएं ये ये दीवार किसकी है? शरीर की दीवार है कि आहार नाल की दीवार है? ये किसकी भित्ति है? देह भित्ति है, बॉडी वॉल है, बॉडी की वॉल है, हाँ सर बिल्कुल है। और ये किसकी भित्ति है? जरा सोच, ये किसकी दीवार है? ये किसकी दीवार है सर? ये आहार नाल की दीवार है, नहीं है? आहार, आहार नाल भित्ति है। अंग्रेजी में बोल दिया गट वॉल, है ना, गट मींस एलिमेंट्री कैनाल। तो जरा सोच, इस भित्ति, ये आहार नाल, ठीक है, इसकी भित्ति और शरीर की भित्ति के बीच में खाली जगह नहीं मिल रही है? हाँ सर मिल रही है। यही खाली जगह मेरे दोस्त क्या कहलाएगी? बहुत सिंपल शब्दों में बताया है, ना कोई तिगड़मबाजी ना कोई दुगड़मबाजी, सीधा सीधा शरीर की भित्ति, आहार नाल की भित्ति, इनके बीच की खाली जगह क्या कहला रही है? प्रगुहा। और ये प्रगुहा, ये जो खाली जगह है सीलोम, इसके अंदर मिलते हैं अंतरंग अंग मिल रहे हैं, विसरल ऑर्गन्स मिल रहे हैं। इसके अंदर क्या मिल रहे हैं? अंग मिल रहे हैं।
क्या मिल रहे हैं? अंतरंग अंग मिल रहे हैं, विसरल ऑर्गन्स मिल रहे हैं, अंदर से खोखले अंग मिल रहे हैं, जैसे हमारा लीवर, जैसे हमारा हृदय, जैसे हमारा फेफड़े, ये क्या कहलाते हैं? अंतरंग अंग। क्या इनके अंदर खोखलापन नहीं है? जरा सोच, फेफड़ों के अंदर कुपिका नहीं है? है सर, कुपिका अंदर से वायु उसके अंदर जा रही तो अंदर से खोखली नहीं हो गई? हो गई है। हृदय जो है उसके अंदर खोखलापन नहीं था, आलिंद शिर, आलिंद और निलय ये खाली नहीं थे, जब तो रक्त आ रहा था, ये सर खोखले थे। कहीं ना कहीं हमारे यकृत के अंदर भी खोखलापन होएगा तभी तो वो पित्तरस निकल रहा है। तो कुल मिलाकर ऐसे अंग जो अंदर से हॉलो होता है, इनफैक्ट हमारा ब्रेन भी अंतरंग अंग कहलाता है, याद रखना, हमारा जो मस्तिष्क होता है ये भी अंतरंग अंग कहलाता है, विसरल ऑर्गन कहलाता है, इसके अंदर खोखलापन होता है। यस, आपका दिमाग जो अंदर से खोखला है, इन खोखलेपनों को, इन खाली जगहों को बोला जाता है वेंट्रिकल्स बोला जाता है, याद रखना, जो हमारे मस्तिष्क में होती है। अभी के लिए सिर्फ इतना सा, ऐसे अंग जो अंदर से खोखले होते हैं, हॉलो ऑर्गन्स जो होते हैं, उनको हम बोलते हैं विसरल ऑर्गन। याद रखना, क्या नाम देते हैं? विसरल ऑर्गन, अंतरंग अंग बोलते हैं। तो बेटा जी ये जो अंतरंग अंग जो अंदर मिल रहे हैं, कहां पर मिल रहे हैं? इस खाली जगह पर मिल रहे हैं जिसका नाम है प्रगुहा। प्रगुहा किसके बीच की खाली जगह थी? बॉडी वॉल और आहार नाल की वॉल के बीच की खाली जगह। अब बात आ रही है सर ये बनाई किसने, ये बनाई किसने? तो बेटा ये बनाने का काम कौन करता है? हम रटी रटाई लैंग्वेज देखते हैं, कई बार हम बुक्स में देख लेते हैं क्या लिखा होता है, मीजोडर्म के आच्छादन से, मीजोडर्म के आच्छादित होने से, ऐसा कहीं पढ़ते हैं। ये क्या है आच्छादन मीजोडर्म के? तो मैं सीधे बोलूंगा मीजोडर्म की, मीजोडर्म के टूटने से, मीजोडर्म के टूटने से क्या बनती है? प्रगुहा। अब आप बोलेंगे सर समझ नहीं आया, ये वाली चीज समझ नहीं आई, बाकी नीचे वाली चीज हमें समझ में आ गई थी। शरीर की दीवार, आहार नाल की दीवार, शरीर की दीवार, आहार नाल की दीवार के बीच में खाली जगह क्या कहला रही है? प्रगुहा कहला रही है, सिलोम कहला रही है, है ना। और उसके अंदर क्या मिल रहे थे? खोखले अंग मिल रहे थे, अंतरंग अंग मिल रहे थे, डंडना डंडन। अब बात आ रही है प्रगुहा बनी कैसे है, ये प्रगुहा बनी कैसे? आइएगा ध्यान से देखिएगा, देख मेरे दोस्त इधर देखिएगा, ये देख, इधर देखना, ध्यान से देखना। देख ये है बेटा एक्टोडर्म, कौन है ये? एक्टोडर्म, ठीक है, मैंने इस तरीके से करी है ये। ये है मीजोडर्म, सफेद होता तो ज्यादा मजे आते। ये है मीजोडर्म और ये है endoderm. Dot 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 endoderm, dot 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 जो एंडोडर्म, डैश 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 जो है मीजोडर्म, और इस तरीके से जो लाइन जो जा रही है वो है हमारी एक्टोडर्म। ओके सर, अब हमने क्या देखा जरा देखिएगा जनाब, ध्यान से देखिएगा, अगर आपको दिखाई दे जाए तो अच्छी बात है, ध्यान से देखिएगा।
हाँ जी देखिएगा सर, ये जो इस तरीके से डैश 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 ये जो आपने किया था, ये तो अगेन हमारी कौन हो गई है, एक्टोडर्म। मैंने कहा ओके चलो इसको अलग रंग से कर दें, ये ऐसे ही रहने दें, समझ में आ रहा है ना, बस ठीक है। और ये हमारी डॉट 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 कौन है, एंडोडर्म। और ये हमारी dash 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 कौन थी, मीजोडर्म थी। Dash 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 कौन, मीजोडर्म। अब यहां से यहां तक देखकर मुझे इतनी सी बात बताइएगा, क्या यहां से यहां तक आपको क्या दिखाई दे रहा है? क्या मीजोडर्म टूटते हुए दिखाई दे रही है? सर जी थोड़ा सा कलरफुल बनाइए, ले मेरे भाई ये देख, ए ये ये जो नीली वाली जो है मेरे दोस्त एक्टोडर्म है, नीली वाली कौन, एक्टोडर्म। ये ले, नीली वाली कौन, एक्टोडर्म। जब तक समझेगा नहीं तो आगे बढ़ेगा नहीं, तो ध्यान से समझ, ध्यान से सुन, फिर आगे बढ़। जिनको पता है अच्छी बात है। नीली वाली कौन है, एक्टोडर्म, ठीक है। पीली वाली कौन थी, मीजोडर्म। और लाल वाली जो है इसको हम कर देते हैं, ये जो लाल वाली है इसको हम कर देते हैं क्या बेटा जी, एंडोडर्म। लाल वाली कौन है, एंडोडर्म। सर ये बीच में कौन है, यही तो गट है, यही तो गट है, एलिमेंट्री कैनाल है। हाँ जी, लाल वाली जो है ये हमारी कौन है, एंडोडर्म है। बस इतनी सी बात फटाफट देखना। सर एक्टोडर्म, एक्टोडर्म यूं की यूं दिखाई दे रही है, सर एंडोडर्म, एंडोडर्म यूं की यूं दिखाई दे रही है। हमें तो बस ये मीजोडर्म जो थी ये टूटते हुए दिखाई दे रही है, इसकी स्प्लिटिंग हो रही है, ये दो भागों में बट रही है। इसका आधा भाग एक्टोडर्म की तरफ चला गया, आधा भाग एंडोडर्म की तरफ चला गया। देखिए देख, ये डैश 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 कौन थी, सर मीजोडर्म थी। जरा सोचिए, टूटी, स्प्लिट हुई, हाँ सर हो गई है। इसकी स्प्लिटिंग से कहीं ना कहीं एंडोडर्म एक्टोडर्म की तरफ भी है, और ये सॉरी मीजोडर्म जो है, मीजोडर्म जो है एक्टोडर्म की तरफ भी है, मीजोडर्म जो है एंडोडर्म की तरफ भी है। जरा सोचिए, दो भागों में टूटती हुई नहीं दिखाई दे रही है। सर पीडीएफ नहीं आई है, मैं तेरे ना पिटाई कर दूंगा खींच के। पढ़ना नहीं है, बिना फालतू में डिस्टर्ब करना है यार। पीडीएफ पहले भेज दूंगा, पढ़ाऊंगा नहीं, मतलब है बिल्कुल गुड़ गोबर दिमाग है एक नंबर का है। काहे स्पैम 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 करते रहते हो पूरा दिन भर? तुम्हारे मम्मी पापा ने यही सिखाया है, जाओ क्लास में जाकर स्पैम करो। हम्म सर चैट देख लो, नहीं देख रहे बिल्कुल। सर मैं टेंथ की स्टूडेंट हूं, क्या मैं NEET की तैयारी कर सकती हूं? पहले हम NEET का जो पेपर होने वाला है उसकी पढ़ाई करवा दें, प्लीज प्लीज करवा दे। सर पीडीएफ नहीं आई है, नहीं आएगी नीलेश, नहीं आएगी तुम्हारे पास, नहीं आएगी, कसम से आएगी नहीं अब तुम्हारे पास, बिल्कुल आएगी नहीं तुम्हारे ऐप में। तुम ऐसे ही स्पैम करो तुम्हारे पास आएगी नहीं।
सर आप पीट नहीं सकते, वो हमें भी पता है, ये हमारी वो है कमजोरी, हम पीट नहीं सकते हैं। चल ना, देखना, ध्यान से सुनना दोस्त। अरे मेरे भाई, ये नीला नीला कौन? एक्टोडर्म। नीली नीली कौन? एक्टोडर्म। कोई चेंज नहीं आया, ठीक है। लाल लाल कौन? एंडोडर्म। लाल लाल कौन? एंडोडर्म। कोई चेंज नहीं आया, यूं की यूं। सर मीजोडर्म जो थी पीली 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 मीजोडर्म सर टूट गई, सर ये टूट गई, आधा हिस्सा एक्टोडर्म की तरफ चला गया, आधा हिस्सा एंडोडर्म की तरफ चला गया। ये वाला देख, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा एक्टोडर्म की तरफ है और ये वाला हिस्सा एंडोडर्म की तरफ है, तो बीच में खाली जगह नहीं बन गई, बन गई ना, यही क्या कहलाएगी? प्रगुहा कहलाएगी रे बंगड़ू। क्या कहलाएगी? यही क्या कहलाएगी? प्रगुहा कहलाएगी। तो जरा सोचिए, प्रगुहा किसके टूटने से बनी है? सर मीजोडर्म के टूटने से क्या बनी है? प्रगुहा बनी है। इतनी सी बात हमको बताइए फटाफट, तुमको समझ में आई कि नहीं आई? हम्म, हम फालतू के कमेंट्स पर अभी ध्यान नहीं दे रहे बेटा, हमारा पूरा फोकस जो है पढ़ाने पर है। जिनको बातें करनी है बिल्कुल बिंदास बातें करिएगा। हाँ जी, और जो सीरियसली सुन रहे हैं, जो NEET 2022 की तैयारी कर रहे हैं, हम उनसे बात कर रहे हैं। देखो ध्यान से, हम हजार बार बोल चुके हैं ये NEET 2022 के बच्चों के लिए है, क्रैश कोर्स टाइप का है ये वाली चीज, वन शॉट है। इसमें प्लीज अगर आप एक्सपेक्ट करेंगे कि सर हम 11वीं कक्षा में आए हैं, हमें एक झटके में चीज समझ में आ जाएंगी, तो हम कोशिश पूरी करेंगे, लेकिन अगर ना समझ में आए तो थोड़ा सा धैर्य रखिएगा, क्योंकि आपकी अलग से क्लासेस होंगी। ठीक है, ठीक है। अभी सिर्फ वो बच्चे जो यहां पर, जो अभी एक महीने बाद जिनका एग्जाम होने वाला है, उनको थोड़ा सा स्पीड में फास्ट में पढ़ाना है, लेकिन चीजें भी समझ में आ जानी चाहिए, इसलिए हम इस तरीके से कर रहे हैं। चलिए जी, चलें, कोई तकलीफ तो नहीं थी, समझ में आ गया क्या कि भाई साहब मीजोडर्म जो है स्प्लिट हो गई है, मीजोडर्म जो है टूट गई है, जिसकी वजह से क्या बन गई है, प्रगुहा बन गई है, ये खाली जगह बन गई है। तुमको अच्छा नहीं लगा? ये देखो मैं तुम्हें डायग्राम दिखाता हूं, ये देख, ये देख, अच्छा वाला डायग्राम, ये देख, ये अच्छा वाला डायग्राम तुमको हम दिखाएंगे। अरे बड़ा कैसे होएगा? हाँ ये देख मेरे दोस्त, ए, नीचे वाला डायग्राम देख, देख नीचे वाला डायग्राम देख, बस नीचे वाला, इधर देख, नीली वाली कौन है यहां पर? एक्टोडर्म। और ये अंदर कौन थी? एंडोडर्म, पीली सी जो है यहां पर एंडोडर्म। और ये लाल वाली जो थी ये कौन थी? मीजोडर्म थी। क्या मीजोडर्म टूटती हुई नहीं दिखाई दे रही है? ये देख, ये मीजोडर्म टूट गई है, हाँ सर टूट गई है। ये मीजोडर्म जो है इसका कुछ भाग एंडोडर्म की तरफ है, ये वाला। और अबे यार का बीमारी है, हाँ जी, और कुछ भाग जो है एक्टोडर्म की तरफ है, कुछ भाग एक्टोडर्म, कुछ भाग एंडोडर्म, बीच में ये खाली जगह व्हाइट वाली जिसको हमने बोला है सीलोम। आई होप आपको ये चीज समझ में आ गई होएगी। तो मेरे दोस्त बंधु, मैंने तुमको बस इतनी सी बात बताई यहां पर कि अगर मीजोडर्म टूटेगी, मीजोडर्म टूटेगी तो मीजोडर्म के टूटने से जो खाली जगह बनेगी उसको हम क्या बोलेंगे, प्रगुहा। डन डना डन डन। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिएगा, इसी प्रगुहा के आधार पर हमारे तीन प्रकार के प्राणी होते हैं। किसके आधार पर? प्रगुहा के आधार पर, सीलोम के आधार पर हमारे तीन प्रकार के प्राणी होते हैं। सर कौन कौन से, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले होते हैं कौन से बेटा जी, अगुहिकीय, अगुहिकीय एसिलोमेट। फिर है प्रगुहिकीय सिलोमेट, और एक है कूटगुहिकीय, कूटगुहिकीय स्यूडोसिलोमेट। ठीक है, बहुत सिंपल तरीके से तुमको बता रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला हम क्या देखने वाले हैं बेटा जी, यहां पर अगुहिकीय। मुझे कितनी सी बात बताइएगा, देखिएगा, ये एक जीव है जिसके जीवन में, जिसके जीवन में भ्रूणीय अवस्था में केवल दो ही जर्म स्तर हैं, एक है एक्टोडर्म और एक है एंडोडर्म। मेरे दोस्त मुझे इतनी सी बात बता, यहां पर एक्टोडर्म है, एंडोडर्म है, मीजोडर्म है ही नहीं। जब मीजोडर्म है ही नहीं तो टूटेगी क्या? जब टूटेगी नहीं, जब है ही नहीं तो टूटेगी कहां से? जब है ही नहीं तो टूटेगी कहां से? और जब है ही नहीं तो क्या प्रगुहिकीय होंगे? सोच, दिमाग लगा, सोच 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 सोच, दिमाग लगाओ। जब यहां पर किसी जीव की भ्रूणीय अवस्था में, इधर देख ये कौन से हैं, दिमाग लगा सर द्विकोरिक है। द्विकोरिक का मतलब जिसमें एक्टोडर्म है, एंडोडर्म है, यार मीजोडर्म है ही नहीं। जब मीजोडर्म है ही नहीं तो कहां से बनेगी प्रगुहा? प्रगुहा तो मीजोडर्म के टूटने से बनती है ना। जब मीजोडर्म है ही नहीं, मीजोडर्म है ही नहीं, मीजोडर्म है ही नहीं, तो ऐसे जीव क्या कहलाएंगे सर जी? आपके अगुहिकीय कहलाएंगे कि नहीं कहलाएंगे? सोचिए, बोलिए। कूटगुहिकीय। अरे यार जो हम बोल रहे हैं उसको काहे नहीं सुनते हो बे, काहे नहीं सुन रहे हो? क्या कहलाएंगे? अगुहिकीय कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? अगुहिकीय कहलाएंगे। भाई साहब क्लास चल रही है कि नहीं चल रही है? चल रही है ना? इधर से, इधर से, इधर से नीलेश, आलिया, प्रभा, माही, आपकी क्लास में कमेंट्स नहीं दिखाई दे रहे हैं। हाँ जी चलिए, तो इतनी सी बात क्लियर है। हाँ सर, तो अब आप मुझे बताइए द्विकोरिक जीव कौन कौन से थे?
देखिए अभी तो सिर्फ इतनी सी चीजें, अभी तो बहुत सारी चीजें आनी बाकी हैं। बताइए फटाफट, अगुहिकीय जीव कौन से थे? दिमाग लगा, अगुहिकीय कौन, सॉरी द्विकोरिक कौन से थे? द्विकोरिक, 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 द्विकोरिक कौन से थे? पहला, दूसरा, तीसरा, याद आया? तो पहला, दूसरा, तीसरा संघ। बेटा सारा खेल जो है दिमाग का है, अगर आप दिमाग से खेलेंगे, ध्यान से सुनेंगे तो चीजें समझ में आएंगी। अगर चैट आप करते रहेंगे, मुझे प्रिया से बात करनी है, मुझे इससे बात करनी है, तो बेटा फिर बाद में ना कहिएगा सर हमको समझ में नहीं आया है, ठीक है। सो पहला, दूसरा, तीसरा, यानी ये वो संघ है जिनमें द्विकोरिकता थी, जो द्विकोरिक थे। पहला, दूसरा, तीसरा, ये द्विकोरिक थे। कैसे थे ये? द्विकोरिक थे, है ना। अब इधर देख, इधर देख, इधर देख, इधर देख, इधर देख। मैंने बोला, मैंने बोला, इधर देखना, ध्यान से देखना, मैंने बोला सर डेफिनेटली ये तो जो त्रिकोरिक होंगे, जो त्रिकोरिक होंगे उन्हीं में ही तो मिलेगी, जिनमें एक्टोडर्म होगी, जिनमें मीजोडर्म होएगी, जिनमें एंडोडर्म होएगी, डेफिनेटली उन्हीं में ही तो मिलेगी ना, त्रिकोरिक में मिलेगी। मैंने कहा हाँ। अब इधर देखिए ये कैसा है सर? त्रिकोरिक है, है ना, है ना। कैसा है ये? त्रिकोरिक है। इसमें मीजोडर्म है? हाँ सर ये मीजोडर्म है। मैं तुमसे बोल रहा हूं ये मीजोडर्म नहीं टूटी, नहीं टूटी, नहीं टूट पाई। अरे नहीं टूटी, हमेशा क्वेश्चन मार्क नहीं ना, क्यों नहीं टूटी? नहीं हुआ विकास ऐसे जीवों में, नहीं टूट पाई। अब जरा सोच, अगर मीजोडर्म नहीं टूट पाई, मीजोडर्म नहीं टूट पाई, नहीं टूटी मीजोडर्म, जीव तो त्रिकोरिक है, ये प्राणी तो त्रिकोरिक है, इसमें तीनों जर्म स्तर मीजोडर्म भी है, लेकिन मीजोडर्म टूटी नहीं। तो ये कंडीशन मिलेगी चौथे संघ में। चौथा संघ कौन सा था? प्लेटी हेलमिन्थीज। प्लेटी हेलमिन्थीज है तो त्रिकोरिक, है तो त्रिकोरिक, है तो कैसा ये त्रिकोरिक है, लेकिन इसके अंदर ये जो मीजोडर्म है ये नहीं टूटी, नहीं टूटी तो इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, नहीं बनी। क्या नहीं बनी? गुहा नहीं बनी, प्रगुहा नहीं बनी। तो पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा जो है ये अगुहिकी है। कौन कौन सा? पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और प्लेटी हेलमिन्थीज। हमारी एनसीईआरटी में सिर्फ प्लेटी हेलमिन्थीज दे रखा है, याद रखना। पहला, दूसरा, तीसरा भी दे रखा है, लेकिन कहां दे रखा है? चैप्टर में एनसीईआरटी के लास्ट में एक चार्ट बना रखा है, उस चार्ट में बता रखा है, देख लीजिएगा। सो पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और प्लेटी हेलमिन्थीज कैसे होते हैं? अगुहिकीय होते हैं। ये तीनों जो होते हैं, ये तीनों जो होते हैं, ये तो होते ही द्विकोरिक हैं, ये तो होते ही द्विकोरिक हैं। इनमें साब मीजोडर्म तो होती ही नहीं है। मीजोडर्म जब है ही नहीं तो कहीं ना कहीं प्रगुहा तो बनेगी नहीं। चलो इससे तो कंफर्म हो गया। लेकिन सर प्लेटी हेलमिन्थीज तो त्रिकोरिक है। मैंने कहा हाँ, लेकिन इसमें मीजोडर्म टूटी नहीं। मैंने कहा ओके, मीजोडर्म नहीं टूटी तो इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, नहीं हुआ विकास, नहीं टूटी तो प्लेटी हेलमिन्थीज भी कैसा है? अगुहिकीय है। अब मेरे दोस्त छठे से लेकर ग्यारहवें संघ तक। कहां से लेकर? छठे से लेकर ग्यारहवें संघ तक। अब छठा कौन सा था? एनेलिडा। एनेलिडा से लेकर कॉर्डेटा, याद रखना, एनेलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक, एनेलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक, माफ करिएगा इधर लिख दिया मैंने, एनेलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक, कहां से कहां तक? एनेलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक, एनेलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक, कहां से कहां तक? छठे से लेकर ग्यारहवें तक, सिक्स्थ से लेकर ग्यारहवें तक जो है वो कैसे हैं? प्रगुहिकीय हैं। यानी प्रगुहिकीय का मतलब कहीं ना कहीं क्या, जिनमें मीजोडर्म टूटी है, मीजोडर्म के टूटने से खाली जगह बनी है, इनको हम बोलते हैं वास्तविक प्रगुहिकीय, यानी इनके अंदर प्रगुहा मीजोडर्म के टूटने से बनती है। और ये जो प्रगुहा जो होती है ये स्तरित है। ध्यान से देख, इस, इस खाली जगह को ध्यान से देख, क्या ये दोनों तरफ से, इधर से भी इधर से भी, इनके ऊपर आवरण बन रहा है किसका? मीजोडर्म का। जरा सोच, मीजोडर्म जब टूटेगी तो खाली जगह बनेगी, इस खाली जगह के चारों तरफ कौन मिल रही है सर? मीजोडर्म मिल रही है। मेरे सामने देख, ये देख, ये साहब, ये मान लो ये मीजोडर्म है ना, ये मीजोडर्म टूटी, जब टूटी तो आधा हिस्सा मीजोडर्म का ये रहा, आधा हिस्सा ये रहा, तो खाली जगह जो है वो क्या कहला रही है? प्रगुहा, प्रगुहा स्तरित है। ये खाली जगह स्तरित है, किससे स्तरित है? मीजोडर्म से। याद रखिएगा, भूल ना जाइएगा, ठीक है। चलिए सर ये तो समझ में आ गया। सर ये क्या है? क्वेश्चन तो यहां से आते हैं सर, ये कूट गुही की ये क्या है? तो इतना तो आपको समझ में आ गया कि पांचवा संघ जो है, हम इसको स्टार बना रहे हैं, दो तीन चार पांच, जितने स्टार बनाने बना लीजिए। कौन सा? एसके हेलमिन्थीज, एसके हेलमिन्थीज जो है, जिसको हम निमेटोडा बोलते हैं, जिसको हम निमेटी हेलमिन्थीज भी बोलते हैं, जिसको हम गोलक्रमी बोलते हैं, याद रखना, ठीक है। तो पांचवा जो संघ जो होता है वो होता है कूटगुही की। अब सर ये कूटगुही की क्या होता है, आइए आपको सिंपल तरीके से डायग्राम से समझाते हैं, बहुत सिंपल तरीके से डायग्राम से समझाते हैं। इस डायग्राम को देखिएगा जनाब, आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है? Yes, very good Shashi Goswami. किसमें मिलता है? एस्केलमिन्थीज में। इस डायग्राम को देखिएगा, हम इस डायग्राम को थोड़ा सा बड़ा करते हैं। हाँ हो गया जी। बस इन दोनों को देखना, इन दोनों कंडीशंस को देखना, आराम से देखना, ध्यान से देखना। मैं भी सामने देख रहा हूं, कृपया करके अपने फोन को ना, इस फोन को यहां पर एक ऑप्शन आता है जिसमें जिसमें आपका फोन ऐसे हो जाता है, ऐसे है ना, हाँ ऐसे वाला, ऐसी वाली कंडीशन में देखना। देखो मैं खुद को ही दिखा रहा हूं <laughs> ऐसी वाली कंडीशन में अच्छे से दिखाई देगा और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, ओके। और ऐसी वाली कंडीशन में ना चैट भी बंद हो जाती है, तो चैट भी बंद कर दीजिएगा, ठीक है। चलो अब सामने देखिए, इन दोनों कंडीशन में जरा नीचे वाली कंडीशन को देखिए, और नीचे वाली कंडीशन को देखने के बाद हमको इतनी सी बात बताइए, क्या नीचे वाली कंडीशन में आपको मीजोडर्म टूटती हुई दिखाई दे रही है? हाँ जी, बोलिए, क्या आपको मीजोडर्म टूटती हुई दिखाई दे रही है? हैं रवि सैनी, रवि सैनी, क्या तेरे को मीजोडर्म टूटती हुई दिखाई दे रही है? बस स्पैम ही करता रहना बेटा। हम्म, बोलो, क्या आपको मीजोडर्म यहां से यहां टूटती हुई दिखाई दे रही है? यस सर। अब इधर देख, इस वाली कंडीशन को देख, देख क्या यहां पर मीजोडर्म टूटी? इस वाली कंडीशन को देख, मीजोडर्म टूटी या एंडोडर्म से अलग होकर खिसक कर शिफ्ट होकर एक्टोडर्म की तरफ चली गई? बस इतना सा पूछा हमने। क्या यहां पर आपको मीजोडर्म टूटती हुई दिखाई दे रही है? यस सर, ये हमने तोड़ दिया। ये मीजोडर्म लाल रंग की दिखाई दे रही है? हाँ सर, ये मीजोडर्म है लाल रंग की, हाँ सर, यहां पर हमने मीजोडर्म को तोड़ दिया, खाली जगह बन गई, हमने उसको प्रगुहा बोला मीजोडर्म की स्प्लिटिंग से, ठीक है। ऐसी ऐसी प्रगुहा को हम शाइजोसिलोम भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, अब इसके बाद हमने यहां पर आपको क्या दिखाया, जरा देखिएगा। हमने तुमको दिखाया क्या मीजोडर्म लाल वाली जो थी, लाल वाली, क्या ये टूटी? नहीं। क्या ये खिसकी? हाँ। किधर की ओर? एंडोडर्म से अलग होकर एक्टोडर्म की तरफ भाग गई कि नहीं भाग गई? यह है बेटा राज और यह है सिमरन। सिमरन जो है अपने पप्पा से दूर होकर, पप्पा कौन है यहां पर? एंडोडर्म है। अपने पप्पा से दूर होकर राज की तरफ जा रही है और पप्पा बोल रहे जा सिमरन जा, जीले अपनी जिंदगी। लाल वाली कौन? सिमरन। नीले वाला कौन? राज। पीले वाला कौन है? उनके पप्पा अमरीश पुरी। अमरीश पुरी ने कहा लाल वाली सिमरन से जा, लाल वाली सिमरन जा, नीले वाले राज के पास जा, जीले अपनी जिंदगी। जब सिमरन राज के पास चली गई तो पीछे खोखलापन छोड़ गई अपने पप्पा की जिंदगी में। कौन सा? ये सफेद वाली चीज, यही क्या है? गुहा। और ऐसी गुहा क्या, ऐसी गुहा क्या मीजोडर्म के टूटने से बनी है? ऐसी गुहा क्या मीजोडर्म के टूटने से बनी है? नहीं सर, ये वाली गुहा जो थी ये मीजोडर्म की स्प्लिटिंग से बनी है, ये स्प्लिटिंग से नहीं बनी है। तो ऐसी गुहा को हम क्या बोल रहे हैं मेरे दोस्त, जो मीजोडर्म की स्प्लिटिंग से नहीं बनती, उसके पाउचेस बन जाते हैं, अलग हो जाती है, उनके पाउचेस बन जाते हैं। एनसीईआरटी में देखिएगा पाउचेस बन जाते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? याद रखना, कूट गुहा बोलते हैं, जो टूटने से, छादन से नहीं बनती है। आच्छादित का मतलब क्या? क्या छिद्र हो जाना, बीच में दरार पैदा हो जाना, किसमें? मीजोडर्म से अगर पैदा होती है तो प्रगुही की है, नहीं हो रही है फिर भी गुहा बन रही है तो कूट गुही की है, क्योंकि मीजोडर्म खिसक गई है।
सर रोज इस समय क्लास होएगी क्या? यस, रोज क्लास होएगी, लेकिन बायो की नहीं होएगी। एक दिन केमिस्ट्री, एक दिन बायो, एक दिन फिजिक्स। बताइए सर, सिमरन तो अजय देवगन के पास चली गई। हाँ बेटे ज्यादा मौज ले रहे हो तुम, हैं जी। सर जी पार्थिनोकार्पी फ्रूट, अरे भाई पगलेट है क्या, है पगला गए हो क्या? मतलब हम यहां पर तुमको कूट गुही किए, प्र गुही किए, अ गुही किए पढ़ा रहे हैं, तुम अलग ही अपनी नदी में बह रहे हो, हैं? पार्थिनोकार्पी पार्थिनोकार्पी पार्थिनोकार्पी, यार पढ़ा दिया सब कुछ पार्थिनोकार्पी, अलग ही दुनिया में खोए रहते हैं यार। हाँ जी सर, क्लास किस टाइम होती है बेटा? अब से आपकी ये जो क्लासेस जो है ना, आपको पता रहेगा, आपको बता देता हूं, टाइम टेबल बता देता हूं। पहले मुझे ये बताइए, क्या आपको ये चौथा आधार समझ में आ गया प्रग हुआ? पहले तो एक बार थम्स अप का निशान देकर जल्दी से हमको बताइए। जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी वाली कहानी। प्रग हुआ, ये चार आधार समझ में आ गए, यहां तक किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? अगर है तो हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए हम अपना पूरी शिद्दत से पढ़ा रहे हैं, आपको समझ में आनी चाहिए चीज। हम आराम से भी पढ़ा रहे हैं और जल्दी भी पढ़ा रहे हैं, दोनों मिक्स करके पढ़ा रहे हैं। बोलिए जल्दी से, समझ में आ गया? डन डन आ डन डन, पूरा आ गया, वेरी गुड। रविंदर रविंदर बहुत ही बढ़िया, समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। तो सर ये चार कहानी, चार आधार हमारे हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया। अब पहले मैं आपको एक बार टाइम टेबल बता देता हूं बेटा। मंडे कहां गया? Monday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ऐसे लग रहा है सब्जी वाला आया। हाँ जी, सो ये कुल मिलाकर आपके छह दिन क्लास होती है। C B P, C B P कितने बजे? बारह पीएम पर, ठीक है, दोपहर के बारह बजे। अब ये टीचर पर डिपेंड करता है कि वो कितनी लंबी क्लास लेता है। मेरे को बड़ा मजा आता है तो कई बार मेरी लंबी लंबी चल जाती है, तीन तीन साढ़े तीन तीन घंटे की, है ना। सो, मेरी होती है बेटा ट्यूसडे को और फ्राइडे को, ठीक है। बाकी केमिस्ट्री की मंडे को और थर्सडे को, यानी कल होएगी फिजिक्स की, कल फिजिक्स की शुभम पालीवाल सर क्लास लेंगे। ये रिवीजन क्लासेस चल रही हैं, अच्छे से रिवाइज करिए। सर टेलीग्राम के चैनल का नाम मैं आपको बता देता हूं मेरे दोस्त, Doubtnut, Doubtnut NEET Hindi. और जिनको ना मिले Doubtnut NEET हिंदी ये चैनल ना मिले, मैं एक और तरकीब आपको बता देता हूं क्या, जिनको नहीं मिल रहा ये Doubtnut NEET हिंदी टेलीग्राम का जो चैनल है, टीजी चैनल है ये, अगर ना मिले तो हम आपको एक सिंपल सी बात बताएं, आपने पता है क्या करना है। आज की क्लास में जब क्लास खत्म हो जाए तो कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में, अब तुमको बिल्कुल भी यूट्यूब चलाना नहीं आता तो देखो हम कुछ नहीं कर सकते। क्लास खत्म होने के बाद जो कमेंट सेक्शन आता है उस कमेंट सेक्शन में लिख देना सर टेलीग्राम का चैनल का लिंक दे दो, हम तुमको कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम के चैनल का लिंक दे देंगे, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। ठीक है दोस्त, अगर ना मिले, वैसे अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, और वैसे भी यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है। अब तुमको नहीं चलाना आता है यूट्यूब तो मेरे भाई वहां पर जो वीडियो चल रही है उस वीडियो के नीचे जो है कई सारी चीजें जो लिखी होती है वो डिस्क्रिप्शन होता है, वहां पर मिल जाएगा आपको टेलीग्राम का चैनल। चलिए जी, चार आधार हो चुके हैं, पांचवें आधार की तरफ बढ़ते हैं मेरे दोस्त। पांचवा जो आधार है A B C D E. हम नंबरिंग ऐसे ही दे रहे थे ना कहीं वन टू थ्री फोर, तो ना हमको लग रहा था गड़बड़ी कर दी हमने। नंबरिंग जो है ए बी सी डी नहीं दी, बी दिया था, हाँ बी दिया था, सी डी देना था। चलो जी, ये हो गया सी और ये हो गया है डी, और अब है पांचवा आधार और वो है ई। चलिए जी, तो पांचवा जो आधार है बहुत सिंपल सा है, जिसका नाम है खंडी भवन। खंडी भवन सर, खंडी भवन अंग्रेजी में बोलते हैं सेगमेंटेशन। देख मेरे दोस्त, इसको ध्यान से सुनना, खंडी भवन सेगमेंटेशन क्या मीनिंग है सर सेगमेंटेशन का? अब आप हमारी एनसीईआरटी में कुछ कुछ चीजें अधूरी सी हैं, पूरी सी नहीं है। मैं पूरी करके आपको चीज समझा रहा हूं, क्योंकि जब आप इस चैप्टर को एनसीईआरटी से पढ़ते हैं तो बहुत ही टफ लगता है। सच्ची कह रहे हैं। आप एक काम करिएगा, आप एक काम करिएगा, आप एनसीईआरटी पढ़िएगा, थोड़ी बहुत चीजें ना टफ लगेंगी पढ़ने में इस चैप्टर की, लेकिन आज के लेक्चर को सुनने के बाद फिर एनसीईआरटी पढ़िएगा, देखिएगा ऐसा लगेगा ओए होए होए मक्खन की तरह चीज समझ में आ रही है। तो ध्यान से सुनिएगा, खंडी भवन का मतलब क्या है। देख मेरे दोस्त ध्यान से सुन, ये देख, ये एक शरीर है और ये शरीर की सतह है, सरफेस है, सतह है। मैंने कहा ठीक है, इसके अंदर अंग है, इसके अंदर अंग है, देख ध्यान से सुन, इसके अंदर अंग है, ए अंग है, बी अंग है, सी अंग है, ए अंग एक और है, डी अंग है, डी एक और है, और मान लेते हैं सी एक और अंग है। यानी ए एक अंग है जिसके दो भाग हैं, सी एक अंग है जिसके दो भाग है, बी एक ही है और डी जो है उसके भी दो भाग है। ये एक, ये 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 ये, ठीक है सर, ठीक, इतनी सी बात। एक शरीर जिसकी ये सतह है, इसके अंदर अंग मिल रहा है। मैंने कहा ओके। अब इधर देख, मैं क्या दिखाने की कोशिश कर रहा हूं समझना। देख, क्या मैंने शरीर को खंडों में बांट दिया? क्या मैंने शरीर की सतह को खंड में बांट दिया? तीन खंडों में बांट दिया, ए खंड, बी खंड, सी खंड बांट दिया। हाँ सर, सतह का खंडी भवन कर दिया। सोचो सर, ये क्लास लाइव है क्या? हाँ जी, क्या मैंने यहां पर, पता नहीं हमको ऐसे कमेंट काहे दिखते हैं यार, क्या मैंने यहां पर इस शरीर की सतह को तीन खंडों में बांट दिया? हाँ सर। एक और कंडीशन देख, क्या हमने, क्या हमने यहां पर भी शरीर को तीन खंडों में बांट दिया? हाँ सर, आपने तो चीज ऑलमोस्ट सेम दिखा दी है भाई, आपने इस शरीर को भी तीन खंडों में, खंडों में बांट दिया, इस शरीर को भी तीन खंडों में बांट दिया, फिर अंतर क्या है? देख दोस्त इधर देख, ध्यान से देख, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। A A B C C D D, A A B C C D D. फर्क मेरे को बस इतना सा बताना आपको यहां से और इस कंडीशन में क्या फर्क आपको दिखाई दिया। क्या आपको ए अंग दो थे? देख इधर देख, ए अंग कितने हैं? दो हैं। बी अंग केवल एक ही है। सी अंग कितने हैं? दो हैं। डी अंग कितने हैं? दो हैं। क्या मैंने यहां पर ए अंग जो है यहां पर भी है और यहां पर भी है, क्या मैंने इसको खंड में बांटा? सोच, क्या प्रॉपरली इसका खंडन किया कि ए सिर्फ इस खंड में मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा, जितने भी ए अंग वाले जो हैं वो इस जगह पर मिलेंगे, कहीं और नहीं मिलेंगे। नहीं, ए खंड, ए अंग यहां पर भी है, यहां पर भी है। सर बी अंग जो है वो तो एक ही था, चलो ठीक है। डी अंग यहां पर भी है, यहां पर भी है। सी अंग यहां भी है, यहां भी है। यानी हमने केवल सतह का विभाजन के सतह का खंडीभवन किया है, अंगों को नहीं बांटा। यानी जैसे फेसबुक पे, फेसबुक पे आपके पास मैसेज आया, आपके पास एक फ्रेंड रिक्वेस्ट आई, किसकी? एंजल प्रिया की। किसकी फ्रेंड रिक्वेस्ट आई? एंजल प्रिया की फ्रेंड रिक्वेस्ट आई। लेकिन वो वास्तविक एंजल प्रिया नहीं थी, वो राम प्रिया थी। कौन थी वो? वो राम प्रिया थी। वो मतलब वो, वो कोई और थी। मान लेते हैं वो कौन थी, मान लेते हैं वो है कौन सी हमारी, वो है, वो है मान लेते हैं कौन, वो ब्रजेश प्रिया थी। वास्तव में वो ब्रजेश था, लेकिन रिक्वेस्ट किसकी आई थी? एंजल प्रिया की। ब्रजेश ने, ब्रजेश ने नाम बदलकर एक वो बनाया था, क्या, एक यूजर नेम बनाया था, है ना, एंजल प्रिया नाम से। ठीक है, जिनको नहीं समझ में आया ध्यान से देख। बाहर से देखने पर तो ऐसा लगेगा, बाहर से देखने पर तो ऐसा लगेगा खंडी भवन हो चुका है, बाहर से देखने पर तो ऐसा लगेगा ये एंजल प्रिया है, लेकिन अंदर से क्या था? ये ब्रजेश था। अंदर से खंडी भवन नहीं हुआ किसका? अंगों का। अंगों को बांटा नहीं है। लेकिन यहां पर देख, बाहर से भी एंजल प्रिया, अंदर से भी एंजल प्रिया। बाहर से सतह का तो खंडी भवन हुआ, सतह जो है वो खंडित हुई है, लेकिन अंदर से अंग भी तो खंडित हुए हैं, अंगों का भी तो आपने बांट दिया है। ए जो है केवल इस खंड में, सी जो है केवल इस खंड में, डी जो है केवल इस खंड में। तो अब आप मुझे बताइएगा कौन सा खंडी भवन सतही खंडी भवन कहलाएगा और कौन सा वास्तविक खंडी भवन कहलाएगा? सोचो।
बोलिए बोलिए, कौन सा सतही खंडी भवन कहलाएगा और कौन सा वास्तविक खंडी भवन कहलाएगा? तो देखने से पता लग रहा है मेरे दोस्त, ये क्या कहलाएगा? वास्तविक, ट्रू सेगमेंटेशन, ट्रू सेगमेंटेशन वास्तविक खंडी भवन कहलाएगा। और ये क्या कहलाएगा आपका? सतही खंडी भवन कहलाएगा। केवल सतह का क्या हो रहा है? खंडी भवन हो रहा है, अंदर जो अंग है ना उनका खंडी भवन नहीं हो रहा है। बोलिए, समझ में आ गया? चलें आगे। सर जी उदाहरण आप मुझे बताइएगा। हाँ जी, छठा, सातवां, ग्यारहवां, देखते हैं कितने बच्चे हमें आंसर भेजते हैं फटाफट बताइए। हु इज छठा, हु इज सातवां, हु इज ग्यारहवां? छठा, सातवां, ग्यारहवां कौन सा है? हम्म, बोलिए यार, ये स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा। श्रेया जायसवाल, श्रेया जायसवाल बेटा आपका किस मेडिकल कॉलेज में सिलेक्शन हुआ है? थैंक यू बेटा, thank you so much Shreya Jaiswal, thank you बेटा। ये क्या हो गया हमारे साथ? आ, किधर से आता है मेरे दोस्त? हाँ हाँ जी, श्रेया जायसवाल, क्या बात है, 340 मार्क्स आए थे, 610 मार्क्स आए हैं। वेरी गुड बेटा, जुग जुग जियो, आगे बढ़ते रहो और औरों को भी, औरों को भी ज्ञान दो कैसे पढ़ाई करनी है। एक बालिका है यूट्यूब पर अभी आई है और उसने कमेंट किया है, थैंक यू बेटा। आ जाएंगे हरनाम सिंह राजपूत, आएंगे दोस्त, आएंगे आएंगे, तनिक वेट तो कर, थोड़ा सा, थोड़ा सा पेशेंस रख, जिंदगी में पेशेंस भी रखा करो, थोड़ा सा पेशेंस रख लिया करो जरा। एक बार इस बालिका को आप सभी लोग जो ये नाम से आई थी अभी श्रेया राजपूत, इसको कॉन्ग्रेचुलेशंस बोल दीजिए, इसको कॉन्ग्रेचुलेशंस बोल दीजिए। इस बालिका के 340 मार्क्स आए हैं बायो में और टोटल जो है इसके 610 मार्क्स आए हैं। वेल डन श्रेया जायसवाल, बहुत ही बढ़िया बेटा, गॉड ब्लेस यू। हाँ जी, और अपना नाम, अपना मेडिकल कॉलेज का नाम भी बता दीजिए, कौन से मेडिकल कॉलेज में आपका एडमिशन हुआ ये भी बता दीजिएगा। 2021 में आए हैं इसके मार्क्स, वेरी गुड।
चलिए, और नीचे कमेंट सेक्शन में बेटा श्रेया जायसवाल, नीचे कमेंट सेक्शन में आप मैसेज छोड़िएगा, हम आपसे कांटेक्ट करेंगे, ठीक है। आप कैसे करेंगे हम आपको बता देंगे। चल, सो खंडी भवन मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। खंडी भवन का मतलब कि शरीर को खंडित कर देना। आप शरीर की अगर केवल सतह को करेंगे तो सतही खंडी भवन, और, और सतह के साथ साथ अंगों को भी आंतरिक खंडी भवन, अं, अंदर की जो चीजें उनका भी खंडी भवन करेंगे तो वो वास्तविक खंडी भवन किसमें मिलेगा? एनालिडा में, आर्थ्रोपोडा में और कॉर्डेटा में। ये चीज हमारे एनसीईआरटी में केवल ये उदाहरण दे रखे हैं, इसका उदाहरण नहीं दे रखा है, तो इसका उदाहरण याद रखना सिलेंट्रेटा। दूसरा जो होता है ना सिलेंट्रेटा, सिलेंट्रेटा में क्या मिलता है? सिर्फ सतही खंडी भवन मिलता है, सतही खंडी भवन, सतही खंडी भवन सिलेंट्रेटा में मिलता है। ये नहीं लिखा हुआ है इसलिए हम ज्यादा फोकस नहीं करेंगे इस पर कि आप ये याद करें, ये जरूर याद रखना। कौन? तीन उदाहरण यहां से प्रश्न बनते हैं मेरे दोस्त, याद रखना। कौन कौन सा? एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा, याद रखना। एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, कॉर्डेटा, ये तीन संघ बता रखे हैं जिनमें क्या बता रखा है? खंडी भवन बता रखा है। और यहां पर बता नहीं रखा है, मैंने आपको एक्स्ट्रा बता दिया, ये बता नहीं रखा है। कुछ प्राणी होते हैं सिलेंट्रेटा संघ के जिसमें सतही खंडी भवन होता है। चलिए जी, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। ये हो चुके हमारे पांच आधार। आखिरी मैंने आपको क्या बोला था, टोटल कितने आधार पढ़ने हैं मेरे दोस्त? हमको टोटल छह आधार पढ़ने थे। आखिरी जो आधार जो आ रहा है छठा, इसको हम बोलेंगे छठा नहीं, क्या बोलेंगे? एफ। छठा जो आधार आ रहा है, छठा आधार जो आ रहा है, इसको हम बोलेंगे क्या? पृष्ठ रज्जु। पृष्ठ रज्जु अंग्रेजी में बोलते हैं नोटोकॉर्ड। पृष्ठ रज्जु अंग्रेजी में बोलेंगे क्या? नोटोकॉर्ड बोलेंगे। पृष्ठ रज्जु यानी नोटोकॉर्ड। हम्म, हाँ जी, चलें। हाँ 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 हाँ, मैं एक बार इस श्रेया से बात कर लूंगा। और ऐसे कई सारे बच्चे हैं जिनका सिलेक्शन हुआ है, इन सभी के साथ एक वीडियो लेकर आऊंगा। और साथ साथ एक चीज और सुन लीजिएगा, मैं कल आपके साथ एक वीडियो शेयर करूंगा, कल नहीं तो आज एक वीडियो शेयर करूंगा जिसमें मैं आपको एक गूगल लिंक दूंगा। जितने भी बच्चे हैं, वैसे अभी मैं ये अभी नहीं दूंगा, एक बार यूपी बोर्ड का रिजल्ट आने दीजिए, क्योंकि राजस्थान बोर्ड में धमाकेदार नंबर आए हैं, यूके बोर्ड में धमाकेदार नंबर आए हैं, बिहार बोर्ड में धमाकेदार नंबर आए हैं और एमपी बोर्ड में धमाकेदार नंबर आए हैं, है ना। सौ में से सौ, सौ में से सौ, बायो में यार, बायो में मतलब मैं, मेरा दिमाग हिल गया था, बायो में सौ में से सौ नंबर आए हैं यार। चलो मैथ्स तो स्कोरिंग होती है, बायो में सौ में से सौ नंबर आए हैं। ज्योति नाम से बालिका है, उसके सौ में से सौ आए हैं, है ना। कल एक और मैसेज आया था, सर हम यूके से हैं और हमारे बायो में 99 मार्क्स आए हैं। सो मतलब अब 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 बात यह आ रही है कि कई ऐसे आपके कई ऐसे बच्चे होंगे जो इस साल ट्वेल्थ का एग्जाम देने वाले होंगे। अब उनको प्रिपरेशन कैसे करनी है तो थोड़ा सा गाइडेंस देखिए हम तो देते ही रहते हैं, जिनके आए हैं, जिन्होंने मेहनत करी है, कैसे मेहनत करी है, किस तरीके से नोट्स बनाए थे, उनके साथ मिलकर एक पूरा एक वीडियो सेशन में लेकर आऊंगा। लेकिन लाने के लिए मुझे उन बच्चों के कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए होंगे, तो प्लीज आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर अभी मत दीजिएगा, मैं आपके साथ एक फॉर्म शेयर करूंगा, उस फॉर्म को भरिएगा। जिनके भी धमाकेदार परसेंटेज आई है, धमाकेदार नंबर आए हैं बायो में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, हर सब्जेक्ट में जिनके भी आए हैं, प्लीज चाहे इंडिविजुअल सब्जेक्ट में भी आपके धमाकेदार नंबर आए हैं, बाकियों में नहीं भी आए, जैसे सपोज आपके फिजिक्स में 95 आए हैं, बाकियों में नहीं आए, तो भी अपना नाम दीजिए, अपना नंबर दीजिएगा, ताकि हम एक पूरा एक सेशन करें। आगे आने वाली जो पीढ़ी जो है, जो ट्वेल्थ क्लास का एग्जाम देने वाली है, उनको एक ज्ञानवर्धक चीज मिले। क्योंकि देखिए पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इन इंडिया। अगर आपने मेहनत करी है तो आगे आने वाली जो जनरेशन है उसको भी तो पता होना चाहिए ना कि कैसे मेहनत करनी है, ठीक है। तो उसका लिंक मैं जरूर आपको शेयर करूंगा, जल्दी शेयर करूंगा। एक बार यूपी बोर्ड का रिजल्ट और आने दीजिए, क्योंकि उसमें तो और भी चीर फाड़ होने वाली है, यानी ढिंडोरा पीटने वाले हैं हम कुल मिलाकर। सो पृष्ठ रज्जु ये छठा आधार है कौन सा बेटा जी, Praani Jagat के वर्गीकरण का। कौन सा पृष्ठ रज्जु? सर ये पृष्ठ रज्जु है क्या? देख मैं इस तरीके से खड़ा हूं, ध्यान से देख, ये मेरा कौन सा भाग है, ये मैं छाती पीट रहा हूं, ये कौन सा मेरा भाग है सर? ये अधर है, अधर। और ये कौन सा है सर? ये पृष्ठ है, है ना। ये कौन सा, ये वेंट्रल है, और ये कौन सा है? डोर्सल है। ये अधर है और ये पृष्ठ है, ठीक है। तो सर यहां पर पृष्ठ का मीनिंग तो समझ में आ गया, डोर्सल भाग यानी पृष्ठ भाग, ये तो समझ में आ गया कि हमारा किसी शरीर का पृष्ठ भाग है। सर ये रज्जु का मतलब क्या होता है? मैंने बोला रज्जु का मतलब धागा, यानी पृष्ठ भाग पर धागा मिलेगा, यानी हमारे पृष्ठ भाग पर धागा मिलेगा। क्या पूंछ लटक रही है क्या? क्या यहां से पोनी सी बना दी के बालों की? नहीं नहीं नहीं, वो नहीं समझना। क्या पृष्ठ भाग पर एक कठोर सॉलिड ठोस धागा मिलेगा। सर धागा कब से सॉलिड होने लग गया? सर धागा कब से कठोर होने लग गया? हम तुमसे एक प्रश्न पूछते हैं, आप मुझे बताइए, आप में से कितने बच्चों ने ये देखा है? कितने बच्चों ने ये देखा है? हाँ जी, हाँ जी, देखिए देखिए, बाहर जाइए जरा, फोन को पकड़कर बाहर जाइए और देखिए, आपको गाय भैंस बकरी ये दिखाई दे रही है? हाँ सर दिखाई दे रही है। ये ना कहिएगा सर आप दिखाई दे रहे हैं, आपके दिखाई दे रहे हैं, <laughs> हाँ मेरे दिखाई दे रहे हैं। हाँ जी, सो आप सभी ने सींग देखे हैं? हाँ सर सभी ने सींग देखे हैं। हाँ सर देखे। ये सींग किससे बने होते हैं? कोई बालक मुझे बताना चाहेगा? हाँ जी भाई साहब, यहां पर 600 750 बच्चा आया था और लेकिन लाइक जो है भाई साहब वन के नहीं पहुंचा है। हम नहीं पढ़ा रहे आपको यार, यार इतना अच्छा वन के पहुंच गया है, वन के से डेढ़ के पहुंचाइए यार, 1.5 के पहुंचाइए। अभी तो बहुत लंबी क्लास जानी है यार दोस्त, अभी तो बहुत लंबी क्लास जानी है। फटाफट मुझे बताइए, आप सभी ने कहीं ना कहीं जल्दी से मुझे बताइए 1.5 के टारगेट जो है 1.5 के क्लास के अंत तक। हाँ जी जल्दी से मुझे बताइए, सींग देखे हैं? हाँ सर सींग देखे। ये किससे बने होते हैं बेटा? ये बाल होते हैं। ये सींग जो होते हैं एक्चुअली ये धागे होते हैं, ये बाल होते हैं। सर बाल होते हैं, हाँ सर हमारे बाल, हमारे जैसे बाल, हाँ बेटा ये देख, ये देख बाल, ये देख बाल, ये थोड़े बहुत बाल देख रहा है ये बाल, हाँ सर ये बाल अगर कठोर हो जाए, ये बाल अगर कठोर हो जाए, सॉलिड हो जाए, भाई साहब थोड़े से ही बचे हैं, अपने अपने करके देखो, हाँ ये बाल अगर कठोर हो जाए, बहुत ही ज्यादा हार्ड हो जाए, कैसे हार्ड हो जाए सर, क्या डाल देंगे इनके अंदर? तो ऐसे बालों में भर जाता है केराटिन प्रोटीन। कौन सा प्रोटीन? Keratin protein. प्रोटीन जानते हो ना, केराटिन प्रोटीन जानते हो ना? हमको याद है 2015 में हम जब पढ़ा रहे थे तो एक बालिका थी, उसका नाम था सृष्टि। क्या नाम था? सृष्टि। और उसने पूछा था सर ये केराटिन प्रोटीन कौन से अमीनो अम्ल से बना होता है? तो मैंने बोला तेरा नाम क्या? उसने बोला सर सृष्टि। मैंने कहा अपने नाम को पूरी जिंदगी भर याद रखना, सृष्टि से याद रखना, सिस्टीन। कौन? सिस्टीन वो अमीनो अम्ल है जिससे बना होता है कौन सा प्रोटीन? Keratin protein. सृष्टि से याद रखना, सिस्टीन याद रखना, थोड़ा सा अलग है लेकिन याद रह जाएगा। सृष्टि, सिस्टीन। सिस्टीन वो अमीनो अम्ल है, वो अमीनो एसिड है जो भर भर के, भर भर के किसमें पड़ा होता है? Keratin protein. और ये केराटिन प्रोटीन भर भर के, भर भर के अगर बालों में भरता जाएगा, भरता जाएगा, भरता जाएगा, भरता जाएगा तो बाल हो जाएंगे कठोर, और कठोर बाल जो होते हैं वही आगे चलकर किसका निर्माण करते हैं? सींगों का। तो मेरे भाई मैं जो आपको चीज समझाने की कोशिश कर रहा था वो मात्र इतनी सी, क्या धागा कठोर नहीं हो सकता? हो सकता है ना। तो याद रखना, ऐसा रज्जू, ऐसा धागा, ऐसी, ऐसा, ऐसा रज्जू, ऐसा धागा, ऐसी कॉर्ड जो, जो कठोर है, जो सॉलिड है, जो ठोस है, शरीर के पृष्ठ भाग पर मिल रहा है, उसको हम बोलते हैं पृष्ठ रज्जू, उसको हम बोलते हैं नोटोकॉर्ड। अब बात आ रही है मेरे दोस्त, अगर ये पृष्ठ रज्जू जिन जिन जीवों में मिलेगी, ये पृष्ठ रज्जू जिन जीवों में मिलेगी, जिन भी जीवों में मिलेगी, और कईयों में नहीं मिलेगी, जिन भी जीवों में मिलेगी उनको हम बोलते हैं रज्जू की। क्या नाम देंगे? रज्जू की। भाई नाम से जरा सोचना, पृष्ठ रज्जू, रज्जू कैसी कठोर, धागा कैसा है, हार्ड है, उसके जैसा कोई हार्डिच नहीं है, ठीक है। तो ये पृष्ठ भाग पर मिलने वाली रज्जू जिन भी प्राणियों में मिलेगी उनको हम क्या नाम देंगे? रज्जू की। रज्जू मिल रही है यानी रज्जू की, और जिनमें नहीं मिलेगी और रज्जू की।
बोल। मीनिंग समझना, फील करना, कनेक्ट करना, रटने के लिए किसने बोला है? फीलिंग ले, फील ले, कनेक्ट कर, फील कर। वो जीतू भैया वाली फीलिंग आती है ना, वो तुमने देखा होगा, सुना होगा यूट्यूब पर तुमने जीतू भैया वाली फीलिंग। हम कोशिश कर रहे हैं कि तुम्हारे जीतू भैया बने, लेकिन बन नहीं पाएंगे, लेकिन कोशिश तो पूरी कर रहे हैं। जरा हमें बताइएगा, ये पृष्ठ रज्जु, रज्जु अगर मिलेगी तो रज्जु की, नहीं मिलेगी तो अरज्जु की। सर रज्जु की को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? कॉर्डेट्स, और अरज्जु की नॉन कॉर्डेट्स। अब हमको ये बताइएगा टोटल कितने संघ थे दोस्त? सर टोटल थे आपके 11 संघ, जिसमें से 11वें संघ का नाम क्या था? बोल। सर 11वें संघ का नाम था यही कॉर्डेटा, नहीं था? हाँ, कॉर्डेटा को हिंदी में बोलते हैं रज्जु की। तो कॉर्डेट, सर नॉन कॉर्डेट कौन से हैं मेरे भाई? 1 से लेकर जो 10 संघ हैं, यानी Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata तक, पॉरीफेरा से हेमिकॉर्डेटा तक जो है वो सारे के सारे अरज्जु की। और 11वां जो संघ उसका नाम ही क्या है? रज्जु की। यानी इनके जीवन में क्या मिलेगी? पृष्ठ रज्जु मिलेगी। अब कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, कब तक मिलेगी, पूंछ में मिलेगी, लार्वा अवस्था में मिलेगी, कैसे मिलेगी, वो सारी चीजें हम बाद में पढ़ेंगे जब रज्जु की संघ पढ़ेंगे। ये थे आपके कुल मिलाकर छह, छह आधार। अब आप हमें बताइए यहां तक किस किस को कोई कंफ्यूजन था, किसी को कोई प्रॉब्लम थी, किसी को कोई दिक्कत थी, किसी को कोई कंफ्यूजन था यहां तक की बात में? बोलिए। हाँ सर, सींग जो है केराटिन प्रोटीन के बने होते हैं, सींग जो है वो बालों के बने होते हैं और उन बालों में केराटिन प्रोटीन बहुत ज्यादा होता है, जिसकी वजह से बेटा हार्डनेस आ जाती है। हाँ जी बोलिए, बताइए। नहीं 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 भाई साहब, ये ये लाइक जब तक नहीं बढ़ेगा तो मजा नहीं आएगा। देखो हम हैं बहुत लालची, देखो सीधी सी बात है, हम हैं बहुत लालची इस मामले में, ठीक है, और हम इस मामले में बहुत लालची हैं, सीधी सी बात बोल देते हैं, हम बहुत लालची है लाइक के मामले में, तुमसे और कुछ नहीं मांगते हैं, सिर्फ लाइक मांगते हैं, ठीक है, ईमानदारी वाला लाइक। सर सिस्टीन क्या है बेटा? अमीनो एसिड है, अमीनो एसिड। सिस्टीन क्या है? Amino acid. Sir only Chordata में मिलता है? यस, ओनली कॉर्डेटा में मिलती है नोटोकॉर्ड। सर हेमिकॉर्डेटा में मिलती है, वहां पर क्या मिलती है? स्टोमोकॉर्ड मिलती है, पृष्ठ रज्जु नहीं मिलती है, वहां पर स्टोमोकॉर्ड मिलती है। सर लाइक बहुत कम है, अब हम क्या करें यार? अब देखो हम अपनी पूरी जान निकाल देते हैं लेकिन फिर भी लाइक नहीं करते हैं। क्या इतनी इतनी दिक्कत है क्या हमसे? है कोई प्यार व्यार कुछ नहीं है हमसे यार।
ठीक है शिंशी लखा, आप वो टारगेट पूरा करिए, वो टारगेट पूरा करिए, जिसने भी ये लिखा है टारगेट दिया, आप टारगेट पूरा करिए बेटा। हाँ जी सर, आपको डबल लाइक कर दिया। अरे भोंदू राम, डबल लाइक नहीं होता है बे, डबल लाइक का मतलब वो लाइक भी हट जाता है भाई साहब, एक ही बार कर दिया करो, हमें बस एक ही लाइक चाहिए तुम्हारा, एक बस, ठीक है। चलिए जी, सो यहां तक हमने छह आधार पढ़ लिए हैं। अब स्टार्ट करते हैं बेटा जी हमारे ग्यारह संघ पढ़ना, और इन ग्यारह संघों में से सबसे पहला संघ हम पढ़ेंगे कौन सा, ये कौन सा, पौरीफेरा। बोलिए स्टार्ट करें कि हम अभी पांच से छह मिनट का ब्रेक लेंगे, क्योंकि दो बजे हैं और ये क्लास जो है चार से साढ़े चार बजे तक, जितने बजे तक भी चलेगी हमको नहीं पता, चलेगी, लंबी चलेगी, आज लंबी चलेगी क्लास, ठीक है, हमको नहीं पता कितने बजे तक चलेगी, लेकिन लंबी चलेगी। हम ये अभी दो घंटे हुए हैं, दो घंटे और पढ़ाएंगे, ठीक है, जिसको बैठना है, टिकना है, रुकना है, रुके। अभी सिर्फ हम लेंगे सिर्फ सात मिनट का ब्रेक, सेवन मिनट का ब्रेक, ठीक है जी। हाँ जी, केवल सात मिनट का ब्रेक लेंगे बेटा, ठीक है, जाइएगा मत, दस मिनट बहुत ज्यादा हो जाएगा, दस मिनट नहीं, सेवन मिनट काफी होएगा, सात मिनट काफी होएंगे। तो हम आ रहे हैं, ठीक है, बस पानी वानी पीकर आ रहे हैं हम सात मिनट में, ठीक है। तब तक आप लोग जो खाना वाना है जिसको खा लीजिए थोड़ा बहुत, है ना, और पानी वानी पी लीजिए, ठीक है। चलिए आते हैं सात मिनट में।
हाँ जी, आवाज आ रही है बच्चों? आवाज आ रही है? एक बार जरा जल्दी से मुझे बता दीजिएगा, ऑडियो वीडियो आपके पास आ रही है? हो गए हैं सात मिनट हो गए हैं, सात मिनट हो गए हैं, आ जाइएगा जल्दी से आ जाइए भाई मेरे दोस्त। हाँ जी, आ गए, आ गए, आ गए, आ गए, ठीक है जी, आ गए, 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 ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है, ठीक है, ओके जी, ओके ओके। सर बालक कहाँ हैं? आ रहे हैं बेटा, बालक आ जाएंगे, धीरे धीरे आ जाएंगे। चलो जी, सो हम यहां पर बात कर रहे थे किसकी? Praani Jagat की। Praani Jagat के हमने <clears throat> वर्गीकरण के आधार देख लिए थे, छह हमने वर्गीकरण के आधार देखे थे। अब हम यहां पर स्टार्ट करने वाले हैं कुल मिलाकर हमारे संघ, ठीक है। सबसे पहला संघ जो हम पढ़ने वाले हैं वो कौन सा है? पॉरीफेरा। पॉरीफेरा संघ के अंतर्गत जो प्राणी आ रखे जाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? स्पंज बोलते हैं। याद रखिएगा, बातें मत करिएगा, कृपया करके ध्यान से सुनिए। कृपया करके अगर कॉपी और पेन है तो चैट देखिए, चैट वही करेंगे जिनके पास ना कॉपी है ना पेन है, चैट वही करने वाले। अब हमको पता लग जाएगा कि कौन सा बालक है जो पढ़ने आया है और कौन सा बालक है जो नहीं पढ़ने आया है, ठीक है। जो नहीं पढ़ने आया है वो चैट करेगा और हम उसका नाम आज के बाद कभी जिंदगी में नहीं लेने वाले हैं, ध्यान से सुन लेना, तो पहले ही हम बोल देते हैं, ठीक है। आपके पास कॉपी है, आपके पास पेन है, आप अपना लिखेंगे जो जो चीजें यहां पर लिखी हुई दिखाई देंगी, ठीक है, ठीक है। चैट करनी है तो ये बिल्कुल भी एक्सपेक्ट मत करना कि फ्यूचर में आपका नाम भी ले लूंगा मैं, ठीक है। चलिए बस हो गया, अवनी गौतम, रवीना, ओनली एसएन, मुस्कान, बस हो गया, ठीक है। चलिए जी, ठीक है, आइए। सो पॉरीफेरा संघ की बात कर रहे हैं। इस पॉरीफेरा संघ के अंतर्गत ये जो जीव जो रखे जा रहे हैं इनको हमने क्या बोला है? स्पंज बोला है, स्पंज। अब इन स्पंजों के अंदर जरा देखिएगा, एक छेद दिख रहा है, ये बड़ा सारा, ये बड़ा सारा छेद दिख रहा है। हाँ सर दिख रहा है ना, ये बड़ा सा एक छिद्र दिख रहा होगा, ये भी बड़ा सा छेद दिख रहा है, और ये छोटे छोटे छेद भी दिख रहे हैं आपको, छोटे छोटे छेद। हाँ सर ये छोटे छोटे छेद भी दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, हाँ ठीक है। सो पॉरीफेरा संघ की हम बात कर रहे हो, सर जगमगा गए सर जी, सफेद सफेद आ गए। पॉरीफेरा संघ के हम सामान्य लक्षण देखेंगे। सबसे पहला, ये जलीय होते हैं, ज्यादातर ये कैसे होते हैं? लवणीय होते हैं। अब थोड़ी सी सफेद सफेद आएगा, अब तक अंधकार था, अब उजाला आया है। ये कैसे होते हैं? जलीय होते हैं, लवणीय होते हैं। इनमें सममिति जो होती है वो कैसी होती है? असममिति होती है, ये आप जानते हैं, हमने पढ़ लिया है। सममिति इनमें नहीं होती है। किसमें मिल रहे हैं ये? जल में मिल रहे हैं। कौन से जल में? लवणीय जल में, याद रखना। नेक्स्ट, इनमें शारीरिक संगठन कौन से स्तर का था? कोशिका स्तर का था, कोशिकीय स्तर का संगठन था, यह भी हम पढ़ चुके हैं। याद करिए, सबसे पहले हमने शरीर का संगठन देखा था, कोशिका स्तर का किसमें मिल रहा था? पॉरीफेरा में। कैसी सममिति थी? असममिति थी, खत्म खल्लास। नेक्स्ट, इनमें मिलता है जल परिवहन तंत्र यानी नाल तंत्र। अब आप बोलेंगे सर जी ये क्या है, ये जल परिवहन तंत्र या नाल तंत्र जो है ये क्या है? देखिएगा इस डायग्राम को देखिएगा, अगर ये दिखाई दे रहा है तो अच्छी बात है, नहीं दिखाई दे रहा तो हम बना देते हैं रे। इधर देखिएगा, देख ये मेरे दोस्त ये आधार से जुड़ा हुआ है कौन? आपका एक पोरीफेरा, स्पंज जुड़ी हुई है, ठीक है। और ठीक है जी मेरे दोस्त, सुनना समझना, सुनिएगा समझिएगा तो ही चीज समझ में आएगी। देख मेरे भाई, सबसे पहले तो थोड़ा सा स्लो चलूंगा ये चीज समझाने के लिए। जो चीज फास्ट होएगी मैं ऑटोमेटिकली फास्ट पढ़ा दूंगा, जहां चीज समझाने की होगी वहां पर मैं समझाऊंगा, तो थोड़ा सा टाइम लगता है समझाने में, ठीक है। अगर आप ये सोचें कि सारी चीजें फास्ट हो जाएंगी तो वो पॉसिबल नहीं है, कुछ चीजें हैं जो समझानी पड़ेंगी। चलिए जी, इधर की तरफ बना रहा हूं, इधर ऑटोमेटिकली आपने याद रखना है दोस्त, ठीक है। सेम टू सेम इधर भी सेम टू सेम कंडीशन होगी। यहां पर आपको कोई छिद्र दिखाई दे रहे होंगे, आपको यहां पर छिद्र दिखाई दे रहे होंगे। बाकी इसके बाद सारी सेम टू सेम कंडीशन होगी, सेम टू सेम। देखिए यहां पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, अब इधर देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। देखिए एक और चीज बना देते हैं फटाफट। सर ये क्या है क्या? बेटा ये कोशिकाएं हैं, ये भी कोशिकाएं ही हैं। अंदर वाली जो कोशिकाएं उनसे कुछ पक्ष्माभी संरचना या रसांकुर जैसी संरचना निकलती हुई दिखाई दे रही है आपको।
हाँ फाइनली मेरा बन गया इतना सा diagram. Same to same condition इधर भी होएगी, बस इतना सा देखिएगा। क्या आपको यहां पर दो स्तरें दिखाई दे रही हैं? दो स्तर, इधर देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। क्या आपको दो स्तर दिखाई दे रही है? यस सर। कौन कौन सी? एक लाल वाली देखिए, ये वाली, ये वाली जो स्तर जो है, ये सबसे बाहर वाली जो स्तर जो है, इस लेयर का नाम है पिनाकोडर्म। पिनाकोडर्म, ध्यान से सुनिएगा, सबसे बाहर वाली जो लेयर है, सबसे बाहर वाली जो स्तर है, इसका नाम है पिनाकोडर्म। और ये पिनाकोडर्म कौन बनाती है? एक्टोडर्म बनाती है। याद करिए, याद करिए, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मेसोडर्म याद आ रहा है ना? तो एक्टोडर्म ने भ्रूणीय अवस्था में जो एक्टोडर्म थी उसने आगे चलकर एक स्तर का निर्माण किया जिसका नाम है पिनाकोडर्म। और पिनाकोडर्म की प्रत्येक कोशिका जो है, प्रत्येक कोशिका जो है, उस प्रत्येक कोशिका का नाम याद रखना पिनाकोसाइट, पिनाकोसाइट। इतनी सी बात। ओके सर, अब अंदर वाली, अंदर वाली, अंदर वाली स्तर को देखिए जरा जल्दी से। अंदर वाली स्तर देखिए, ये जो नीली नीली सी जो है, ये वाली अंदर वाली जो नीली नीली सी जो स्तर है, इसका नाम है बेटा जी याद रखना है क्या? कोइनोडर्म, कोइनोडर्म। और कोइनोडर्म जो होती है वो कौन बनाती है? याद रखना एंडोडर्म बनाती है। कोइनोडर्म कौन बनाती है? एंडोडर्म बनाती है। और कोइनोडर्म की जो प्रत्येक कोशिका उसका नाम है कोइनोसाइट, कोइनोसाइट, जिसपे कुछ धागेनुमा संरचना आपको मिल रही है। ठीक है सर, तो हमें कुल मिलाकर दो स्तरें दिखाई दे रही है, एक एक्टोडर्म ने बनाई, एक एंडोडर्म ने बनाई, और इन दो स्तरों के बीच में कहीं छिद्र भी हमें दिखाई दे रहे हैं। ये छिद्र और इन्हीं छिद्रों से अंदर आएगा पानी, इन्हीं छिद्रों से अंदर आएगा क्या? पानी आएगा, पानी आएगा। इन छिद्रों को हम क्या नाम देते हैं? ये जो छेद जो है इनको हम नाम देते हैं ऑस्टिया। क्या नाम देते हैं? ऑस्टिया। तो मेरे दोस्त यहां पर ये जो छेद जो आपको दिखाई दे रहे थे, छोटे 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 छेद जो आपको दिखाई दे रहे हैं, इनको हम बोलते हैं ऑस्टिया। इन्हीं ऑस्टिया से क्या आता है बेटा जी? यहां से ऑस्टिया से क्या आता है? पानी। अब सर इस पानी के अंदर क्या है? देख ध्यान से सुनेगा तो चीज समझ में आएगी। इस पानी के अंदर ये जो जल जो यहां पर आया, इस जल के अंदर क्या है सर? इसमें पोषणीय पदार्थ हैं सर, इसमें गैसें हैं। अब आप मुझे बताएं, क्या आपको भोजन मिलता है? हां सर मिलता है। क्या आप गैस ले जाते हो अपने शरीर के अंदर? हां ले जाते हो। कौन सी गैस? ऑक्सीजन आपको जरूरत है? हां जरूरत है। पोषण पदार्थों की आपको जरूरत है? हां जरूरत है। इनको नहीं है, ये प्राणी नहीं है, ये भी तो पानी में मिल रहे हैं, तो इनको पोषणीय पदार्थ कहां से मिल रहे हैं सर? पानी में। इनको ऑक्सीजन कहां पर मिल रही है? पानी में। अब जरा सोचिए, ऑक्सीजन जो है और पोषणीय पदार्थ जो है इन कोशिकाओं के अंदर आएंगे या नहीं आएंगे? किसके अंदर? कोइनोसाइट के अंदर। इनमें ये जो कशाभिकीय जैसी जो संरचना, सॉरी पक्ष्माभ जैसी जो संरचना आपको दिखाई दे रही है, ये रसांकुर जैसी संरचना जो आपको दिखाई दे रही है, ये इस पोषणीय पदार्थ को, इन गैसों को अंदर ले लेगी। याद रखना कौन सी?
कोइनोसाइट, जो एंडोडर्म ने बनाई थी। डन डना डन डन। सर ये हरा हरा सा क्या है? हरा हरा सा आप में से कितने बच्चों को याद है? मैंने आपको कहीं ना कहीं पीछे ले जाता हूं जल्दी से फटाफट पीछे, और हमने यहां पर ये आधार पड़ा था, कौन सा? जर्म स्तर का। याद आ रहा है? इस जर्म स्तर के आधार पर याद करिए, द्विकोरिक जो थे, द्विकोरिक जो थे उनमें एक्टोडर्म थी, एंडोडर्म थी। हाँ सर, इनके बीच में मैंने आपको कुछ पदार्थ बताया था, जेली के जैसा बताया था। क्या नाम दिया था? मीजोग्लिया बोला था ना। क्या बोला था? एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में एक जेली लाइक सब्सटेंस होता है जिसका नाम होता है मीजोग्लिया, बोला था ना। तो बेटा जी यहां पर ये जो यहां पर ये जो हरा हरा सा जो मैंने बनाया है, ये एक्चुअली कौन है? मीजोग्लिया है। कौन है ये? मीजोग्लिया है। सर इस मीजोग्लिया में क्या मिलता है? अभी बताऊंगा, अभी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम जो टॉपिक पढ़ रहे थे, क्या इनके अंदर जल परिवहन तंत्र मिलता है या नाल तंत्र मिलता है? इसका मतलब क्या था? जल साहब यहां पर आएगा, किससे आएगा? इन ऑस्टिया से आएगा। पोषणीय पदार्थ लेकर आएगा, गैसें लेकर आएगा, पोषणीय पदार्थों को एब्जॉर्ब कर लेंगे, गैसों को एब्जॉर्ब कर लेंगे। ठीक है सर, कर लिए। अब इसके बाद, इसके बाद जो अपशिष्ट पदार्थ होंगे, जो कार्बन डाइऑक्साइड होगी, उसको निकाला जाएगा इसी जल में, और ये जल यहां से बाहर निकल जाएगा इस छिद्र के द्वारा। और ये जो छिद्र जो है इसका नाम है ऑस्कुलम। ये जो छिद्र जो है बड़ा वाला, इसका नाम है ऑस्कुलम। यानी छोटे छिद्रों से पानी आएगा, बड़े छिद्र से बाहर आ जाएगा। अब इसको अगर आपको देखना है, ये जो चीज देखो इस डायग्राम में भी बताई गई है, इसके अंदर आया और बाहर निकल गया। अंदर पोषणीय पदार्थ लेकर आया, गैसें लेकर आया, पोषणीय पदार्थ एब्जॉर्ब कर लिए, गैसें एब्जॉर्ब कर लिए। उसके बाद जो अपशिष्ट पदार्थ होंगे वो वापस से जल में डालकर उस जल को बाहर निकाल दिया। सीधी सी बात। अब इसी चीज को समझने के लिए मैं एक एनिमेशन भी लेकर आया हूं, देखिएगा जरा। इस एनिमेशन को देखने से पहले इस एनिमेशन में क्या दिखाया गया मैं आपको बता देता हूं। एक स्पंज के आसपास एक रंगीन डाई डाली गई। क्या डाली गई? एक स्पंज के आसपास एक रंगीन डाई डाली गई, रंगीन डाई। अब ऑब्वियस सी बात है वो रंगीन डाई उसके ऑस्टिया से अंदर जाएगी और ऑस्कुलम से बाहर निकलेगी। यही क्या कहला रहा है? जल परिवहन तंत्र। देखिएगा, ये देखिए, रंगीन डाई डाली, ऑस्टिया से अंदर गई और इधर से देखना ऑस्कुलम से बाहर आ रही है। दिखाई दिया? वापस से देख, डाई कहां पर डाली? ऑस्कुलम के पास नहीं डाली, ऑस्टिया के पास डाली। ऑस्टिया से अंदर गई और ऑस्कुलम से बाहर आ गई है। बोलिए, बताइए, क्या ये चीज समझ में आ गई है? कंफ्यूजन तो नहीं था? तो ऑस्टिया से अंदर जाता है जल, उसमें जो यूजफुल चीजें होती है एब्जॉर्ब कर ली जाती है, जो वेस्टफुल चीजें वो ऑस्कुलम से बाहर आ जाती है। ये क्या कहलाता है? जल परिवहन तंत्र। ये याद रखना था मेरे दोस्त, ये याद रखना। ये कौन है? पिनाकोडर्म है, ये कोइनोडर्म है। पिनाकोडर्म की कोशिका पिनाकोसाइट, कोइनोडर्म की कोशिका कोइनोसाइट। इनके बीच में कौन है? मीजोग्लिया है। ये छेद है जिसका नाम ऑस्टिया है, बड़ा वाला छेद है ऑस्कुलम है, इससे बाहर चला जाएगा। यहां तक की बात आपको अगर समझ में आ गई है <coughs> तो यहां पर ये मीजोग्लिया हमको बताना है। <coughs> बता देता हूं मैं आपको, ध्यान से सुनना। देखिए जगत के अंतर्गत कौन आता है? संघ। और संघ के अंतर्गत कौन आता है? फटाफट मुझे बताइए। हम्म सर ये रियल है और तो क्या मेरे दोस्त, ये बिल्कुल रियल है, ये ट्रू चीज है। ये यहाँ पर ये एक पानी के अंदर वो कौन स्विमर्स होते हैं जो डीप स्विमिंग करते हैं, उसने ये एक्सपेरिमेंट करके देखा था। हाँ जी ये रियल था बेटा, बिल्कुल रियल था। हाँ जी जल्दी से मुझे बताइएगा, हाँ जी जल्दी से मुझे बताइएगा, फटाफट जल्दी से मुझे बताइएगा। यहां तक की बात अगर आपको समझ में आ गई है तो फटाफट मुझे बताइएगा, जगत के अंतर्गत कौन आते हैं? संघ। और संघ के अंतर्गत कौन आते हैं? वर्ग आते हैं ना। जगत में कौन? संघ। संघ के अंतर्गत कौन आते हैं? वर्ग आते हैं। ये कौन सा संघ पढ़ रहा है? पॉरीफेरा। पॉरीफेरा संघ का फर्दर क्लासिफिकेशन जब करेंगे तो उसके अंदर कौन आएंगे? वर्ग आएंगे, है ना, करेंगे ना। तो पॉरीफेरा संघ का जब हम वर्गीकरण करते हैं तो किस आधार पर करते हैं? तो ध्यान से सुनना, ये जो मीजोग्लिया है ना, मीजोग्लिया, ये जो मीजोग्लिया जो आपको दिखाई दे रही है, इस मीजोग्लिया के अंदर, इधर देखिएगा, इस मीजोग्लिया के अंदर क्या मिलते हैं? आ, कांटेदार संरचनाएं होती हैं, कुछ इस तरीके से, कुछ कांटेदार इस तरीके से संरचनाएं होती हैं। इनको स्पॉन्जन फाइबर्स बोलते हैं, स्पिक्यूल्स या स्पॉन्जन फाइबर्स बोलते हैं इस तरीके से। आपकी एनसीईआरटी में दे रखा है, याद रखना। <clears throat> क्या बोला बेटा? ये जो मीजोग्लिया जो थी, इस मीजोग्लिया के अंदर क्या मिल रहा है? फाइबर्स मिल रहे हैं, तंतु मिल रहे हैं, जिनको हम स्पॉन्जन फाइबर्स क्या नाम देते हैं? स्पॉन्जन फाइबर्स नाम देते हैं या स्पिक्यूल्स बोलते हैं, कंटक बोलते हैं हिंदी में। हिंदी में बोलते हैं कंटक, हिंदी में बोलते हैं इनको कंटक, यानी कांटेदार संरचनाएं जो इस मीजोग्लिया में मिलती है। अब ये संरचनाएं हो सकता है सिलिका की हो, ये संरचनाएं हो सकता है कैल्शियम की बनी हो, तो अलग अलग पदार्थों से बनी होते हैं ये कंटक, और इसी कंटकों के आधार पर हम पॉरीफेरा संघ का क्या करते हैं? वर्गीकरण। याद रखना, फिर से सुनो, वापस से सुनो। देख बेटा, ये पॉरीफेरा था, ये स्पंज थी, इस स्पंज के अंदर जो मीजोग्लिया है इसके अंदर क्या मिल रहे हैं? कांटेदार संरचनाएं मिल रही है। हाँ सर, उन कांटेदार संरचनाओं को हमने बोला है कंटक बोला है, अंग्रेजी में स्पिक्यूल्स बोल देते हैं या स्पॉन्जन फाइबर्स बोलते हैं। ओके, अब ये किससे बने होते हैं? अलग अलग पदार्थों से बने होते हैं। अलग अलग पदार्थों से बने होने के कारण हम इनको वर्गीकृत करते अलग अलग वर्ग में। यानी ये जो संघ जो है, जब हम इसका वर्गीकरण करेंगे तो किस आधार पर करेंगे? इन कंटकों के आधार पर करेंगे। याद रखना, भूल ना जाइएगा। तो पॉरीफेरा संघ का वर्गीकरण किसके आधार पर होता है? कंटकों के आधार पर। अलग अलग प्रकार के कंटक होते हैं, कोई कैल्शियम से बना हुआ है, कोई कैल्शियम कार्बोनेट से बना हुआ, कोई सिलिका से बना हुआ, अलग अलग पदार्थों से बने होते हैं ये कंटक, उस आधार पर वर्गीकरण करते हैं। I hope यहां तक की बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट, और क्या लक्षण है भाई साहब? ये द्विकोरिक होते हैं, ये आपको समझ में आ ही गया, कहीं ना कहीं एक्टोडर्म पिनाकोडर्म बनाएगी, एंडोडर्म कोइनोडर्म बनाएगी। ये मैंने अभी अभी आपको दिखा भी दिया है क्या कि एक्टोडर्म जो है वो पिनाकोडर्म बनाएगी, एंडोडर्म जो है वो कोइनोडर्म बनाएगी। यानी जर्म स्तर कितनी मिल रही है? दो मिल रही है, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, ये मैंने आपको बता ही दिया था। तो ये कैसे होते हैं? द्विकोरिक होते हैं। इनका वर्गीकरण कंकाल के आधार पर किया जाता है, ये हमने अभी अभी आपको बता दिया। इनका जब वर्गीकरण करेंगे तो किस आधार पर करेंगे? कंकाल। कंकाल का मतलब वो संरचनाएं जो ठोस संरचनाएं हैं जो आकृति को बनाए रखती है। कौन? कंटक। किसकी बात कर रहे हैं यहां पर? कंकाल किसकी बात कर रहे हैं? जो अभी अभी हमने कंटक वर्ड जो देखा था, उन्हीं कंटकों के आधार पर, उन्हीं कंकाल के आधार पर हम इनका क्या करते हैं? वर्गीकरण करते हैं। बेटा जी याद रखिएगा, ये उभय लिंगाश्री होते हैं, यानी द्विलिंगी होते हैं, यानी एक ही शरीर पर नर और मादा दोनों लैंगिक अंग होते हैं। बेटा याद रखिएगा, इनमें अलैंगिक जनन जो है मुकुलन विखंडन विधि के द्वारा होता है, यानी कलिका का निर्माण हो सकता है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा जीवों में जनन चैप्टर जब पढ़ा होगा तो वहां पर भी मैंने आपको बताया था, मुकुलन होता है इनके अंदर और विखंडन होता है। अब याद करिएगा, कहीं ना कहीं आप में से कितने बच्चों को याद है जीवों में जनन चैप्टर जब आप लोगों ने पढ़ा था तो वहां पर आपने एक वर्ड याद करिए, जेम्यूल, जेम्यूल, जेम्यूल। याद आ रहा है? याद आ रहा है? याद करिए, जब कलिका का निर्माण शरीर के अंदर हुआ था, एंडो, एंडो, एंडो क्या बनी थी आपकी बेटा जी? शरीर के अंत मुकुलन जब हुआ था, शरीर के अंदर मुकुलन जब हुआ था, आपने एनसीईआरटी में डायग्राम भी दे रखा है स्पॉन्जिला का, तो अंत मुकुलन जब हुआ था, याद रखिएगा, एंडोजीनस बडिंग जब होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? जेम्यूल बोलते हैं, जो किसमें मिलता है? याद करिएगा। यस, याद आ गया तिकेश्वर, वेल डन। तो याद रखना, मुकुलन कहां पर होता है? शरीर के अंदर होता है, स्पॉन्जेस में होता है, जिसको हमने जेम्यूल बोला था, याद रखिएगा। परिवर्धन इनमें अप्रत्यक्ष होता है। अब ये चीज समझ में नहीं आती, परिवर्धन इनमें अप्रत्यक्ष होता है। परिवर्धन का मतलब डेवलपमेंट, डेवलपमेंट बहुत सीधे सीधे शब्दों में बोलूंगा, आप मुझे बताइएगा, जब आप छोटे थे तो भी ऐसे थे, जब आप बड़े हैं तो भी ऐसे ही है। वही दो हाथ, दो पैर, दो आंख, नाक में दो छेद, कान, बाल थोड़े से हो सकता है कम हो जाए। कहने वाली बात है, जो संरचना ऐसी है वही संरचना बाल्यावस्था में मिल रही थी। हां मिल रही थी। ऐसा तो नहीं था कि चूहे के समान थे और बाद में मनुष्य हो गए हैं, नहीं ना, नहीं ना। यानी यहां से यहां अगर मैं देखूं और यहां से यहां अगर मैं देखूं, सिर्फ समझाने के तौर पर बता रहा हूं, ऐसा नहीं होता, सिर्फ समझाने के तौर पर दो कंडीशन को देखना। जब छोटे थे तब भी शरीर ऐसा ही था, बड़े थे तब भी शरीर ऐसा था, यानी बाल्यावस्था में जो आकारिकी थी वही वयस्क अवस्था में आकारिकी थी। बाल्यावस्था में जो आकारिकी थी वो और वयस्क अवस्था में आकारिकी जो है वो अलग हो गई है। यानी यहां पर डेवलपमेंट यहां पर डेवलपमेंट जो है डायरेक्ट हुआ है। डायरेक्ट, डायरेक्ट का मतलब जैसा था वैसा का वैसा डेवलपमेंट हुआ है, डायरेक्टली ऐसा ही डेवलपमेंट हुआ है। लेकिन जरा सोच, यहां पर डेवलपमेंट डायरेक्ट दिख रहा है या इनडायरेक्ट दिख रहा है? बाल्यावस्था अलग है और वयस्क अवस्था अलग है। ये जो बाल्यावस्था जो है इसको हम क्या बोलते हैं? लार्वा अवस्था और वयस्क अवस्था ऐसी दिखाई दे रही है। जरा देखना यहां पर इस डायग्राम को देखिए, ये एक तितली और ये एक कैटरपिलर है। जरा सोच समझ कर मुझे बताइए, एक वयस्क अवस्था और ये एक लार्वा अवस्था है। जरा इमेजिन करिए, कहीं ना कहीं आपको दोनों में अंतर दिखाई दे रहा है। क्या ऐसी थी तितली? क्या कैटरपिलर बड़ा होकर ऐसा बन रहा है? तो जरा सोचिए, बाल्यावस्था और वयस्क अवस्था दोनों दिखने में बिल्कुल अलग हैं। ये है लार्वा अवस्था, ये है वयस्क अवस्था। ऐसा डेवलपमेंट क्या कहलाएगा? इनडायरेक्ट, यानी अप्रत्यक्ष कहलाता है। अप्रत्यक्ष का मतलब जिसके जीवन में क्या मिलती है? लार्वा अवस्था मिलती है। जिसके जीवन में क्या मिलेगी? लार्वा अवस्था मिलेगी। ऐसा डेवलपमेंट, ऐसा विकास क्या कहलाएगा आपका? अप्रत्यक्ष। ऐसा क्या कहलाएगा आपका? अप्रत्यक्ष कहलाएगा। ये थी सीधी सी बात। इसके बाद इनमें पुनरुद्भवन की क्षमता बहुत ज्यादा होती है, इनके अंदर रीजनरेशन होता है। छोटा सा भाग अगर कट जाता है तो वो वापस भी आ सकता है और पूरा पूरा शरीर भी बना सकता है। एग्जाम्पल याद रखना है, साइकन स्पॉन्जिला जो स्वच्छ जल में मिलता है। याद करिए, <clears throat> यहां से प्रश्न बन सकता है मेरे दोस्त, यहां से प्रश्न बन सकता है, याद रखना है आपने क्या। देखिए ज्यादातर स्पंजेस जो है वो किसमें मिल रही थी आपके समुद्री जल में, लेकिन स्पॉन्जिला जो है वो किसमें मिलती है? स्वच्छ जल में, याद रखना। यूस्पॉन्जिया जो होता है इसको हम बाथ स्पंज, यानी यूरोप में कहीं ना कहीं ये जो यूस्पॉन्जिया जो होता है ना, इसको नहाने के तौर पर, शरीर को घिसने के तौर पर यूज में लिया जाता है यूस्पॉन्जिया को, इसलिए हम इसको बाथ स्पंज भी बोलते हैं। तीन उदाहरण, साइकन, स्पॉन्जिला, यूस्पॉन्जिया। स्पॉन्जिला वही है जिसके अंदर जेम्यूल मिला था। यह था आपका पहला संघ जिसका नाम था क्या बेटा जी? पॉरीफेरा। आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्त, हाँ जी आगे बढ़ते हैं। ये थी पहली चीज, डेवलपमेंट इज डायरेक्ट। अरे बुद्धू, डेवलपमेंट इज इनडायरेक्ट। यहां पर डेवलपमेंट कैसा दिखाई दे रहा है? इनडायरेक्ट दिखाई दे रहा है। अप्रत्यक्ष का मतलब क्या होएगा? इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट का मतलब डायरेक्टली नहीं हो रहा है। यहां पर डायरेक्ट है, जैसा था वैसा का वैसा डायरेक्टली बन गया। इनडायरेक्ट का मतलब यानी बीच में कहीं ना कहीं कोई अवस्था आ रही, कौन सी? लार्वा अवस्था आ गई है, इसलिए वयस्क अवस्था लार्वा अवस्था में कहीं ना कहीं अंतर है, इसलिए डेवलपमेंट कैसा होएगा? इनडायरेक्ट होएगा, यानी यहां पर इनडायरेक्ट है, यानी लार्वा अवस्था मिलेगी। यहां तक की बात हमने देख ली है, ये उदाहरण हमने देख लिए हैं। अब इसके बाद आ रहा है दूसरा संघ, आइए स्टार्ट करते हैं। कौन सा बेटा जी? हमारा सिलेंट्रेटा, जिसको हम क्या बोलते हैं? नाइडेरिया भी बोलते हैं। सिलेंट्रेटा जिसको हम क्या बोलते हैं? नाइडेरिया। ये हम स्टार्ट करने वाले हैं। अब सर प्रश्न आएगा कि ये जो संघ जो है, इस संघ का ये जो प्राणी जो हमें दिखाई दे रहा है, ये प्राणी कौन सा है? बेटा जी ये है हाइड्रा।
हम्म, भाई साहब इस बालक को जरा ब्लॉक करिए, जहर सिंह को। एक ऐसी लड़की थी जिसे मैं प्यार करता था, जिस जीता था जिसके लिए, जिसके लिए मरता था। एक ऐसी लड़की थी जिसे मैं प्यार करता था। हाँ जी, ब्लॉक कर दीजिए। हाँ जी चलिए। सो इतना टाइम ना मेरे पास है बेटा, तेरे पास, तू तो फालतू आदमी है यार, बहुत ही तगड़ा फालतू आदमी है यार। हाँ जी, सिलेंट्रेटा नाइडेरिया, सिलेंट्रेटा नाइडेरिया, ठीक है। ये संघ हम पढ़ने, ये संघ हम पढ़ने वाले हैं। सर कितने घंटे और क्लास चलेगी? तुम्हें जिंदगी में इसके अलावा कोई और प्रश्न भी आता है अजीत? और कोई बालक अगर ऐसा हो तो जिंदगी में मतलब दो तीन चीजें हैं, तुमने दो तीन चीजें अपनी, अपने दिमाग में छाप रखी है। सर क्लास कितनी देर तक चलेगी, और सर आप लाइव हो, इसके अलावा भी जिंदगी में बहुत कुछ है ना बेटा, पढ़ाई, पढ़ाई भी होती है ना बेटा, तो उसको थोड़ा सा फोकस कर, पढ़ाई की तरफ ध्यान दे, ठीक है। हाँ जी, कर दो कर दो कर दो कर दो, हमको ब्लॉक कर दो। ले बेटा हम तुमको ब्लॉक कर देते हैं, रुक जा बेटा, हम तुमको ब्लॉक कर देते हैं, एक सेकंड रुक जा बेटा, हम थोड़ा सा पीछे चले गए हैं, रुको। हम तुमको, जहर सिंह तुम बड़े ही जहरीले हो, और ब्लॉक हो गया क्या जहर सिंह? हाँ हो गया बेटा, ठीक है, ओके जहर सिंह, मजा आ गया। अब कहीं और जाकर जहर फैला बेटा। चलो चलिए जी, अगला संघ पढ़ रहे हैं कौन सा? सिलेंट्रेटा यानी नाइडेरिया। सर यूपी बोर्ड रिजल्ट कब आएगा? बेटा यूपी बोर्ड का रिजल्ट जो है जब आएगा तो तेरे को भी पता लग जाएगा और मेरे को भी पता लग जाएगा। अब देख ना, मैं यूपी में कोई बहुत ही बड़ा वो हूं, क्या बोलते हैं, मंत्री हूं जो मुझे पता लग जाए। है जी, ठीक है, चलिए आइए अब आगे बढ़ते हैं मेरे भाई। और कोई है जिसको जहर फैलाना है यहां पर? चलिए आइए ध्यान से सुनिएगा। संघ पढ़ रहे हैं कौन सा? सिलेंट्रेटा, जिसका नाम है नाइडेरिया। आज हमको ज्यादा गुस्सा नहीं, आज हमको मजा आ रहा है। संघ कौन सा? सिलेंट्रेटा, जिसका दूसरा नाम है Cnidaria. Why it is called Cnidaria and why it is called Coelenterata? काहे हम इसको सिलेंट्रेटा बोलते हैं और काहे हम इसको नाइडेरिया बोलते हैं, ठीक है। आइएगा ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले देखिए इस संघ के आपको दो उदाहरण आपको दिखाई दे रहे हैं बेटा। एक है हाइड्रा, ये कौन है मेरे भाई? हाइड्रा। कौन है ये? हाइड्रा। और ये है जेलीफिश।
हाइड्रा और जेलीफिश, और इन दोनों का आकार भी थोड़ा सा अलग अलग है। ये बेलनाकार है सिलेंडर के जैसा, ये छतरी के आकार की है, ठीक है। सबसे पहला बिंदु जो है बेटा वो ये कि इनमें सममिति कैसे मिलती है, अरीय सममिति मिलती है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। इनके अंदर ऊतक स्तर का संगठन मिलता है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, मैं बस बोलता जाऊंगा, ये हम पढ़ चुके हैं। ये भी समुद्र में मिलते हैं, लेकिन मैंने हाईलाइट करके लाया हूं, याद रखना, प्रश्न पूछा गया है NEET में, याद रखना। हाइड्रा जो होता है ये हाइड्रा साफ पानी में मिलता है, बाकी सारे के सारे किसमें मिल रहे हैं बेटा जी, आपके समुद्री जल में मिलते हैं, लेकिन हाइड्रा जो होता है ये किसमें मिलता है, साफ पानी में मिलता है। सिंपल सा बिंदु है, याद रखना है, भूलना नहीं है। नेक्स्ट दूसरा बिंदु, अब बात आ रही थी क्या मेरे दोस्त, ये देखिए, ये अगर हाइड्रा है, ये इसके स्पर्शक होते हैं इस तरीके से, ठीक है, ये हाइड्रा है, तो इस हाइड्रा के अंदर जब भोजन जाएगा, मुख से अंदर जो जाएगा, तो ये जो खाली जगह है ना, ये खाली जगह जहां पर भोजन जाएगा, इसको हम बोलते हैं जठर गुहा या सिलेंट्रॉन बोला जाता है। तो मेरे ख्याल से इतनी सी बात आपको समझ में आई होगी कि ये जो खाली जगह जो है, जो देह के अंदर है, बॉडी के अंदर जो खाली जगह है जिसमें भोजन जाने वाला है, इसका नाम है सिलेंट्रॉन, जिसको हम जठर गुहा बोलते हैं। अब जरा कॉमन सेंस लगाइए, जठर गुहा को हमने सिलेंट्रॉन बोला है, तो इसी सिलेंट्रॉन से वर्ड आया है क्या, सिलेंट्रेटा, याद रखना, इसी सिलेंट्रॉन से वर्ड आया है क्या, सिलेंट्रेटा, याद रखिएगा। नेक्स्ट तीसरा बिंदु, अब ये है बहुत इंपॉर्टेंट, ये वाला बिंदु जो है सर, ये तो समझ में आ गया कि ये जो संघ जो है इसको हमने सिलेंट्रेटा इसलिए बोला था क्योंकि इनके अंदर जो जठर गुहा है जिसका नाम है सिलेंट्रॉन, उसी के नाम पर इस सिलें उसी के नाम पर इस संघ का नाम पड़ा है क्या, सिलेंट्रेटा। सर नाइडेरिया क्यों बोला था? देख मैंने हमने हमने इनको क्या नाम दिया था, दूसरा नाम क्या दिया था, नाइडेरिया। सिलेंट्रेटा क्यों बोला था? क्योंकि इनके अंदर सिलेंट्रॉन मिल रही थी, जठर गुहा मिल रही थी, खाली जगह मिल रही थी, देह के अंदर मिल रही थी। नाइडेरिया नाम क्यों दिया है? तो नाइडेरिया नाम इस वजह से पड़ा है, वो आपको समझाना पड़ेगा, जरा देखिएगा। देखिए इनके अंदर कहीं ना कहीं बेटा जी क्या मिल रहा है, ये इस तरीके से धागे नुमा जो संरचना मिल रही है, इन धागे नुमा संरचना को हम क्या बोलते हैं, स्पर्शक। क्या बोलते हैं? स्पर्शक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टेंटिकल्स बोलते हैं। अब डेफिनेट सी बात है, ये जो स्पर्शक जो होंगे ये स्पर्शी अंग होंगे, कहीं ना कहीं ये संवेदी अंग होंगे, है ना, संवेदनाओं को ग्रहण करेंगे। इन स्पर्शकों के ऊपर, इन संवेदी अंगों के ऊपर कोशिकाएं मिल रही हैं। क्या मिल रही हैं? कोशिकाएं मिल रही हैं। इन स्पर्शकों के ऊपर क्या मिल रही है? कोशिकाएं मिल रही हैं। ये जो कोशिका जो होती है इनका नाम होता है नाइडोब्लास्ट। क्या नाम है बेटा इनका? इन कोशिकाओं का ना, नाम क्या है? नाइडोब्लास्ट। नाइडोब्लास्ट क्या है? कोशिका है। और इन्हीं कोशिका के नाम पर, इन्हीं नाइडोब्लास्ट के आधार पर इस संघ का नाम पड़ा है नाइडेरिया। नाइडोब्लास्ट जिनमें मिल रही है, नाइडोब्लास्ट जिनमें मिल रही है स्पर्शकों पर, ऐसे संघ के प्राणियों को हमने नाम दिया नाइडेरिया। इतनी सी बात समझ में आ गई होगी। अब ये नाइडोब्लास्ट कोशिका को मैंने बाहर निकाला। अब इस कोशिका को जरा देखिएगा, इस कोशिका के अंदर इस तरीके से एक संरचना मिलती है, एक घुमावदार संरचना मिलती है। इस संरचना को हम बोलते हैं निमेटोसिस्ट। निमेटोसिस्ट क्या बोला? ये जो घुमावदार संरचना जो थी, ये अंदर से जो ये जो धागे नुमी संरचना जो है, इसका नाम है निमेटोसिस्ट। ठीक है, तो फोकस कर मेरी बात को गौर से सुन। क्या ये है कौन? सिलेंट्रेटा। सिलेंट्रेटा के अंदर क्या निकल रहे हैं? स्पर्शक निकल रहे हैं। स्पर्शक यानी जो स्पर्शक, जो स्पर्श करेंगे, जो कहीं ना कहीं संवेदनाओं को ग्रहण करेंगे। इन स्पर्शकों के ऊपर विशेष प्रकार की कोशिका मिलती है जिसका नाम है नाइडोब्लास्ट। इस नाइडोब्लास्ट का जब हमने अध्ययन किया तो हमें पता लगा नाइडोब्लास्ट के अंदर एक घुमावदार धागा मिल रहा है जिसका नाम है निमेटोसिस्ट। अब क्या होएगा, ध्यान से देखना। ये जब किसी के संपर्क में आएगा, ध्यान से सुनना, ये हाइड्रा किसी के संपर्क में आएगा, जैसे सपोज मैं हाइड्रा हूं, ध्यान से सुनना, मैं क्या हूं? हाइड्रा हूं, और मैं किसी दूसरे प्राणी के संपर्क में आया हूं और वो प्राणी मेरे से या तो बड़ा है, मुझे नुकसान पहुंचा सकता है, या मेरे से छोटा है, यानी मैं उसको खा सकता हूं। यानी दो कंडीशन है, या तो मैं अपना बचाव करूंगा या मैं उसके ऊपर आक्रमण करूंगा। अगर बड़ा होएगा जो मुझे खा सकता है उससे मैं अपने आप को बचाने की कोशिश करूंगा, या अगर छोटा होएगा जो मेरा भोजन होएगा उसको मैं खाने की कोशिश करूंगा। यानी मैं दो कार्य कर सकता हूं, या तो भाग सकता हूं, अपने आप को बचा सकता हूं, या मैं आक्रमण कर सकता हूं। दो कंडीशन है। तो बेटा अपने आप को बचाने के लिए और आक्रमण करने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए भी और आक्रमण करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है कौन? ये निमेटोसिस्ट। ये बाहर आ जाती है। कहां आ जाती है? बाहर आ जाती है, ऐसे डंक के जैसे, डंक होता है ना, डंक, ऐसे ये धागा था, ये बाहर आ जाता है, ठीक है। और अपने भोजन को पकड़ने के लिए या अपने शिकार से बचने के लिए, उसके ऊपर उसको दिखाने के लिए, हाँ भाई मैं ताकतवर हूं। जैसे कोई सामने कोई ताकतवर आ गया, अब मैं उससे कैसे बचूंगा? मैं अपने आप को प्रदर्शित करूंगा कि मेरे पास आएगा तो मैं तेरे को नुकसान पहुंचा दूंगा। तो ये इस तरीके से बाहर आ जाती है। सो कुल मिलाकर बेटा जी ये आत्मरक्षा करने के लिए, शरीर को किसी ठोस पदार्थ से चिपकाने के लिए और शिकार करने में सहायता करती है कौन? इस स्पर्शक पर मिलने वाली नाइडोब्लास्ट, जिसको हम क्या बोलते हैं? दंश कोशिका। और इसी दंश कोशिका नाइडोब्लास्ट सेल जो होती है, इसके अंदर मिलता है कौन? ये निमेटोसिस्ट। ये था बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु, इसी के कारण इस संघ का नाम पड़ा है क्या? नाइडेरिया। एक एक बिंदु आपको समझा रहा हूं, अगर सीरियसली पढ़ रहे हैं तो आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट जो है, इनमें पाचन जो होता है अंतरा कोशिकीय प्रकार का होता है। अब ये चीज कईयों को समझ में नहीं आती, बहुत सिंपल तरीके से तुमको समझाते हैं। देख, ये एक कोशिका है, ये दूसरी कोशिका है, ये तीसरी कोशिका है, ये चौथी कोशिका है, ठीक है। अब हम तुमसे पूछते हैं बहुत सिंपल सी बात, अंग्रेजी का वर्ड नहीं हिंदी का वर्ड पूछ रहे हैं। कोशिका के बाहर ये जो खाली जगह है, कोशिका के बाहर ये जो खाली जगह है, इस खाली जगह को बोला जाता है बेटा अंतर कोशिकीय, मेरी बात को गौर से सुन लेना प्रभु, नहीं तो चीज समझ में नहीं आएगी। अंतर कोशिकीय अवकाश, ना हम रटने पर ना रटवाने पर फोकस करते हैं, चीज को समझने पर फोकस करते हैं। अंतर कोशिकीय अवकाश यानी दो कोशिकाओं के बीच में जो खाली जगह है, कोशिकाओं के बाहर, कोशिकाओं के बाहर जो खाली जगह ना, उसको हम बोलते हैं अंतर। वर्ड याद है, इंपॉर्टेंट क्या है? अंतर। या इसी का दूसरा नाम होता है बाह्य कोशिकीय, बाह्य कोशिकीय, बाह्य कोशिकीय अवकाश। यानी फोकस कर, वर्ड की अहमियत को समझ। बाह्य कोशिकीय का मतलब कोशिका के बाहर, हाँ सर कोशिका के बाहर है। अंतर कोशिकीय का मतलब कोशिका के बीच में, कोशिका के बीच में, कोशिका के बीच में यानी कोशिका के बाहर, मीनिंग तो एक ही है। ठीक है सर, अब इधर देख, ध्यान से देख। अब मैंने बोला कोशिका के अंदर जो जगह जो है, कोशिका के अंदर जो जगह जो है, अंदर अंदर अंदर, कोशिका के अंदर जो जगह जो होती है उसे हम बोलते हैं अंतरा कोशिकीय। क्या बोलते हैं? अंतरा कोशिकीय अवकाश, जिसके अंदर पदार्थ होएगा तो क्या बोलेंगे? अंतरा कोशिकीय पदार्थ। अभी अंतरा कोशिकीय अवकाश, खाली जगह, कोशिका के अंदर जो जगह है उसको हमने क्या बोला? अंतरा, याद रखना, ठीक है। एक और नाम अंत्य भी बोलते हैं, अंत्य कोशिकीय भी बोलते हैं, ठीक है। तो अपनी जिंदगी में दो वर्ड को दिमाग में फिट कर लेना, क्योंकि ये बहुत कंफ्यूज करते हैं, क्योंकि ये जब आप पादप का शारीर चैप्टर जब पढ़ते हैं ना तो वहां पर भी आते हैं, वहां पर कैम्बियम पढ़ते हैं। यहां पर कई बच्चे जो हैं जिनको निन्नी आ रही है वो सोच रहे होंगे, याद कर पादप पा, एक चैप्टर है कौन सा, एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स है ना, उस चैप्टर को जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर कैम्बियम आती, कौन सी, अंतःपूलीय अंतरापूलीय, याद आ रहा है, अंतः अंतरा अंतर, ऐसे कुछ वर्ड आते हैं ना। सो यहां पर याद रखना अंतर और बाह्य का मीनिंग सेम है, अंतरा और अंत्य का मीनिंग सेम है, ठीक है। अब हम आपसे पूछते हैं, सोच समझकर इसको याद रख लेना मेरे भाई, इसको याद रख लेना। जो चीज इंपॉर्टेंट है ना, दिखने में तो बहुत सिंपल सी लगती है, लेकिन हम तुमसे गारंटी से कह रहे हैं तुम इस चीज को भूल जाओगे। सर इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं ये भी हम तुमको बता देते हैं बेटा। इसको इंग्लिश में बोलते हैं इंटरसेल्यूलर। इसको क्या बोलते हैं? इंटरसेल्यूलर स्पेस, ठीक है। बाह्य कोशिकाओं को क्या बोलते हैं? Outside the cell, outside the cell intercellular space. इसको क्या बोलते हैं? Intracellular space, within cell, outside cell, within cell, intercellular, intracellular. चलिए सर ये तो हिंदी इंग्लिश हो गया हमारा, ये वर्ड का मीनिंग मैंने आपको बता दिया। लेकिन सर यहां पर जो बिंदु जो था वो था अंतराकोशिकीय पाचन, इसका मतलब क्या है? अब जरा सोच, पाचन का मतलब क्या होता है? भोजन को तोड़ना, छोटे छोटे एक जटिल भोजनीय पदार्थ को सरल भोजनीय पदार्थ में तोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? पाचन कहलाती है। मैं तुमसे कह रहा हूं कि जरा सोच, ये है एक जटिल भोजनीय पदार्थ जिसको मैंने तोड़ा है सरल भोजनीय पदार्थ में कोशिका के अंदर। यह है जटिल भोजनीय पदार्थ जिसको मैंने तोड़ा है कोशिका के बाहर, कोशिका के बाहर, कोशिका के अंदर। अब खुद सोच समझकर मुझे बताएं, ये भी पाचन है, ये भी पाचन है, ये सेल के अंदर पाचन है, ये सेल के बाहर पाचन है, तो पाचन अंतरा कोशिकीय होता है। इसका मतलब कौन सा बालक दिमाग लगाकर सोच सकता है? अंतरा, अंतरा का मतलब कोशिका के अंदर, तो याद रखना कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर क्या होगा? पाचन होगा। I hope तुमको ये चीज समझ में आई होएगी। हाँ जी, अरे यार विकास जाधव, तुम पढ़ लो ना मेरे भाई, जब तुमको पढ़ा रहे हैं तो काहे तुम पढ़ नहीं रहे हो? ये देखो, ये जहरी आदमी फिर से आ गया एक नकली आईडी के साथ। अंजलि तुम कितनी सुंदर लग रही हो, फिर से एक और आ गया यार। सर लाइव हो क्या? तुम्हारी एक खींच के लपाड़ा देंगे अगर तुम सामने होते तो। तुमको हजार बार बोल दिया, तुमको समझ में नहीं आता, दिमाग खराब है तुम्हारा, है? बिल्कुल ही बेवकूफ हो क्या दिमाग से, पैदल हो दिमाग से। अंजलि तुम कितनी सुंदर हो, तू भी जाएगा, देख तू भी जाएगा। तू बेटा ये फर्जी आईडियों से आ रहा है ये बालक, और ये फर्जी फर्जी आईडी लेकर आ रहा है और हमारी क्लास में आ रहा है। ले बेटा तू भी जा, पीछू पीकू पीछू जो भी है, ले बेटा तू भी गया, ठीक है। चलो जी, सो मेरे ख्याल से आपको अंतरा कोशिकीय पाचन का मीनिंग समझ में आ गया होगा, जहां कोशिका के कोशिका के अंदर पाचन होता है। कहां पर? कोशिका के अंदर पाचन होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? अंतरा कोशिकीय पाचन। ठीक है सर, इतनी सी बात समझ में आ गई है। नेक्स्ट करेक्टर, नेक्स्ट लक्षण बेटा, इनका शरीर दो प्रकार की संरचना दिखाता है। एक है ये बेटा जी सिलेंडर आकार, जिसको हम पॉलिप बोलते हैं, याद रखना पॉलिप बेलनाकार संरचना जैसी हाइड्रा में मिल रही है। और एक छतरी आकार की संरचना, इसको हम बोलते हैं मेड्यूसा, जो कैसी होती है? छतरी आकार की। तो एक होती है छतरी आकार की और एक होती है कौन सी? बेलनाकार की। प्रश्न तुमसे पूछा जाएगा NEET में, ध्यान से सुन लेना।
एक गाना था, अगर आपको एक मूवी याद आ रही हो, मेरे को बहुत अच्छे से एक मूवी याद आ रही है, जॉन अब्राहिम की एक मूवी थी, अगर ना याद हो तो एक बार देख लीजिएगा, यूट्यूब पर एक गाना सर्च कर लीजिएगा, ओ साथिया ओ बेलिया, आ, मतलब ऐसे कुछ गाना था, ओ साथिया ओ बेलिया मैंने दिल तुझको दिया तूने दिल मुझको दिया, ऐसे कुछ है, मतलब ओ बेलिया वहां पर वर्ड आता है, ओ साथिया ओ बेलिया, मतलब ऐसे कुछ गाना है, तो उस गाने से मेरे को याद रह जाता है ओ बेलिया। कौन सा ओ बेलिया कौन है बेटा? एक प्रकार की कौन है ये? हमारी सिलेंट्रेटा संघ का प्राणी है, ठीक है। कौन? ओबेलिया, ठीक है। और ये जो ओबेलिया जो है ना, ओबेलिया, इसमें क्या मिलता है? एक प्रक्रिया मिलती है, ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन मिलता है, पीढ़ी एकांतरण मिलता है। इसके अंदर ओबेलिया के अंदर ध्यान से सुनना, दोनों तरीके की संरचनाएं होती हैं। इसमें पॉलिप भी होता है और मेड्यूसा भी होती है, या मेड्यूसी बोल देते हैं इसको, पॉलिप और मेड्यूसी। कौन सा होता है? पॉलिप भी होता है और मेड्यूसी भी होती है। पॉलिप और मेड्यूसी दोनों संरचनाएं मिलती हैं इनके जीवन काल में। पॉलिप से बनती है मेड्यूसी अलैंगिक जनन से, अलैंगिक जनन करेगा पॉलिप तो क्या बनाएगा? मेड्यूसा। मेड्यूसा करेगा लैंगिक जनन तो बनाएगा पॉलिप। नहीं आया ना दिमाग में, नहीं बैठा ना। देख, मैं हूं एक बेलन आकार की संरचना, ठीक है, <laughs> मैं कौन हूं? एक बेलन आकार की संरचना हूं। मैंने क्या किया? मैं कौन हूं? पॉलिप हूं। मैं कौन? ओबेलिया, ओसाथिया, ओबेलिया। मैं कौन? ओबेलिया। मेरी आकृति कैसी मिल रही है? बेलनाकार। मैंने क्या किया सर? अलैंगिक जनन किया। तो अलैंगिक जनन करने के बाद जो अगली पीढ़ी जो आएगी वो होएगी छतरी आकार की, ठीक है। अब छतरी आकार की जो है, अगर वो लैंगिक जनन कर डालेगी तो क्या आएगी? पॉलिप आएगी। और इसी तरीके से ये चलता रहता है, इसी को हम पीढ़ी एकांतरण बोलते हैं। ये मिलता है किसमें मेरे दोस्त? ओबेलिया में मिलता है। यानी एक ही प्राणी में, एक ही प्राणी में दोनों प्रकार का शरीर की संरचना होती है। याद रख लेना, याद रख लेना, भूल ना जाइएगा। किसमें? ओबेलिया में। इसके अलावा बाकी कुछ उदाहरण यहां पर दे रखे हैं, फाइसेलिया, हाइड्रा, ओबेलिया मैंने बता दिया, ऑरेलिया, पेनिट्यूला, गोर्गोनिया, एडेम्सिया, मेट्रिडियम। इसमें से जो इंपॉर्टेंट है वो याद रखना, फाइसेलिया याद रखना, हाइड्रा याद रखना, ओबेलिया याद रखना, ऑरेलिया याद रखना। ऑरेलिया यही थी, जेलीफिश थी बेटा ये ये ऑरेलिया जो थी यही हमारी कौन थी? जेलीफिश थी। ये चीजें याद रखनी है। ये था हमारा दूसरा संघ। नेक्स्ट अगले संघ पर आते हैं जिसका नाम है टीनोफोरा। अगले संघ पर आ रहे हैं टीनोफोरा। टीनोफोरा को देखने से पहले जरा देखिएगा, क्या ये टीनोफोरा आपको जगमगाता हुआ दिखाई दे रहा है? हाँ सर। क्या ये एक लघु संघ था? हाँ सर। क्या ये एक लघु संघ है? हाँ जी।
क्या ये आपको जगमगाता हुआ दिखाई दे रहा है? हाँ सर। क्या ये वास्तव में जगमगाता है? हाँ सर। इस संघ की प्रॉपर्टी होती है क्या? बायोल्यूमिनेसेंस, जैव संदीप्ति, यानी कहीं ना कहीं पानी के अंदर ये जगमगाते हैं। तो भूल मत जाइएगा, ऐसे जीव जो कहीं ना कहीं जगमगाते हैं। जैसे आप लोगों ने जुगनू सुना होगा, जुगनू की जुगनू जो होता है जगमगाता है, देखा है जुगनू आपने देखा है ना, जगमगाता है ना, है ना। तो ऐसे जीव जो जगमगाते हैं, इस प्रॉपर्टी को क्या बोला जाता है? बायोल्यूमिनेसेंस, जैव संदीप्ति बोला जाता है। तो इस संघ के प्राणियों का ये एक लक्षण है, याद रखना है, भूल ना जाइएगा, ठीक है। इस संघ के प्राणियों को जरा देखिएगा, ये ऐसे दिखते हैं, जरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, जरा ध्यान से देखिए इसको, और हमें ये बताइए, आप लोग क्लास देख रहे हैं? अरे वाह, लाइक किया नहीं किया? 1.2 1.3 नहीं हुआ भाई साहब। यहां पर कहा भैया वो कहां गया? जहर, जहरी आदमी था, पीछू आदमी था। चलो हम तुम्हारी बातें सुनते हैं ना, तुम आते हो तो कम से कम लाइक ही ठोक कर चले जाया करो यार। देख हम तुम्हारी बातें सुनते हैं ना, है ना। ये जो जहरीले आदमी जो हमारी क्लास में स्पैम करने आते हैं, लाइक करके चला जाएगा और हम तुम्हारी बात सुन लिया करेंगे, ठीक है वे। हाँ भाई, हाँ जी, ठीक है। अभिषेक कुमार ध्यान से सुनना। चलिए जी, जितने बच्चे हमारी बात को गौर से सुन रहे हैं ध्यान से सुनिएगा। इस संघ के प्राणियों के जो शरीर को देखिए, जरा देखिए, अखरोट जैसा दिख रहा है। हाँ सर, अखरोट जैसा हमें दिख रहा है, गोल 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 गोल। ठीक है सर, ये चीज समझ में आ गई। ये प्राणी जो है ये कहां पर मिलते हैं? समुद्र में। चलिए सर, समुद्री अखरोट बोल दिया इनको, ठीक है। ये जो प्राणी जो होते हैं, इन प्राणियों के ये जो अखरोट जैसी जो संरचना है, इस अखरोट जैसी संरचना को देखने के बाद जरा मुझे बताइए, आप सभी ने बाल बनाए आज सुबह? हाँ सर बनाए हैं। बाल बनाते हैं मतलब बालों को इस तरीके से कंघा करते हैं? हाँ सर कंघा करते हैं। जरा मुझे बताइए कंघा कैसा होता है? ऐसा ही होता है ना, इस पर ये दांते लिखे हुए, दांते बने होते हैं। हाँ सर इस तरीके से दांते बने होते हैं। भाई साहब अगर ये ना होते, ये अगर ना होते, अरे पूरा ही मिट गया, ये अगर ना होते तो ये ऐसी संरचना थी। हाँ सर इस पर थे, इसीलिए ये कॉम्ब जैसी संरचना बन गई है ना, कंगेनुमा संरचना बन गई है ना। तो अब आप मुझे बताइएगा, यहां पर देखिएगा, इसमें आठ, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ, ये आठ कंगेनुमा संरचना दिख रही है। नहीं सर कंगेनुमा तो नहीं है, इसमें दांते कहां हैं? मैंने कहा ले मेरे भाई, ये ले, ये देख, ये देख। हाँ सर अब दिखाई दिए, अब दिखाई दिए, ये प्रॉपर कंगे जैसी संरचना है।
अब ये कंघे जैसी संरचना है, मैंने कहा तो यहां पर कॉम्ब का मतलब क्या था? कंघा, ठीक है। और ये कंघे जैसी आठ, आठ कंघे नुमा प्लेट आपको दिखाई दे रही है। टोटल कितनी है? आठ कंघे जैसी संरचना आपको दिखाई दे रही होंगी। कितनी मेरे दोस्त? आठ कंघे जैसी संरचना आपको दिखाई दे रही होंगी। तो ये है कॉम्ब। और जेली का मतलब कहीं ना कहीं ये एक जेली, मतलब ये संदीप्ति दिखाता है। जेली मींस ये बहुत ही पतला, बहुत ही लचीला, बहुत ही जगमगाती हुई संरचना होती है। कौन बेटा? ये संरचना जिस पर कंघे नुमा, आठ कंघे नुमा प्लेट होती है, जेली के समान होता है, समुद्र में मिलता है, अखरोट जैसा होता है, जिसमें दो स्पर्शक निकलते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। क्या? दो स्पर्शक निकलते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। इनको हम बोलते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं? समुद्री अखरोट बोलते हैं, याद रखना। इनको हम कॉम्ब जेली बोलते हैं, याद रखना। पूछ लिया जाएगा कॉम्ब जेली कौन सा संघ है बेटा जी? यही वाला है। कौन सा? टीनोफोरा। ठीक है सर, चलें आगे। डन डन। सर इनका कार्य क्या है? ये जो आठ कंगे नुमा प्लेट है, इनका कार्य क्या है? और ये जो धागे धागे, ये जो काले काले से आपने बनाया, ये क्या है? तो बेटा ये है, आगे आप पढ़ेंगे, इनका नाम है पक्ष्माभ। और पक्ष्माभ जो होते हैं वो गमन में सहायता करते हैं। ये कौन है सर जी? ये है हमारे स्पर्शक। स्पर्शक जो है वो कहीं ना कहीं संवेदी अंग है, जिन पर कहीं ना कहीं, ध्यान से सुनिएगा, इन स्पर्शक पर कहीं ना कहीं कोशिकाएं मिलेंगी। आप याद करिए पिछले संघ में भी स्पर्शक थे, उन स्पर्शक पर कोई कोशिकाएं मिली थी? यस सर मिली थी। कौन सी मिली थी? नाइडोब्लास्ट, दंश कोशिका। याद आ रही है? याद आ रही है? याद आ रही है ना? क्या मिली थी? दंश कोशिका, नाइडोब्लास्ट मिली थी। सर यहां पर भी स्पर्शक पर कोशिकाएं मिलती है? यस मिलती है। एक एक करके सारी चीजें पढ़ेंगे। पहले तो मुझे बताइए, पहला बिंदु समझ में आ गया। इनको हम कॉम्ब जेली बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनके आठ कंगे नुमा प्लेट्स हैं, आठ कंगे के जैसी संरचनाएं हैं, जिन पर क्या मिल रहा है? पक्ष्माभ मिल रहे हैं, जो किस चीज में सहायता करेंगे? गमन में सहायता करेंगे, चलने में सहायता करेंगे, तैरने में सहायता करेंगे। ठीक है। समुद्री अखरोट क्यों बोला? क्योंकि समुद्र में मिल रहा है, अखरोट के जैसी संरचना, आठ कंगे नुमा प्लेट है। नेक्स्ट, इनकी सममिति कैसी है बेटा? अरीय सममिति है, द्विकोरिक है, ऊतक स्तर का संगठन है, ये ऑलरेडी हम देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट, इनको हम क्या बोलते हैं? पेलेजिक बोलते हैं। पेलेजिक क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये समुद्र की सतह पर, समुद्र की सतह पर मिलते हैं। ऐसे प्राणियों को हम क्या बोलते हैं? पेलेजिक बोलते हैं, जो समुद्र की सतह पर मिलते हैं। नेक्स्ट, इनमें दो बड़े स्पर्शक है। यस सर, अभी अभी हम लोगों ने देख लिया था। इनके अंदर दो क्या मिल रहे हैं? ये बड़े स्पर्शक मिल रहे हैं। और इन स्पर्शक पर दंश कोशिका है। दंश कोशिका नहीं, दंश कोशिका नहीं मिलती है, दंश कोशिका नहीं मिलती है। दंश कोशिका नाइडोब्लास्ट, अगर वो मिलती तो हम इनको ये संघ में रखते क्या? नहीं ना, नाइडेरिया में रखते। तो दंश कोशिका नहीं मिलती है, नाइडोब्लास्ट नहीं मिलती, उसकी जगह दूसरी कोशिका मिलती है जिसका नाम है लेसो कोशिका, जिसको हम कोलोब्लास्ट बोलते हैं। वहां पर नाइडोब्लास्ट, यहां कोलोब्लास्ट। वहां पर नाइडोब्लास्ट था, यहां पर कौन है? कोलोब्लास्ट है। उसको हमने दंश कोशिका बोला था, इसको हमने लेसो कोशिका बोला है। काम ये भी वही करने वाली है, शिकार को पकड़ने में सहायता करती हैं। स्पर्शक पर मिल रही हैं, शिकार को पकड़ने में सहायता करेंगी। बस नाम अलग है वहां, मतलब ऐसे नहीं होएगा, आकृति भी अलग होएगी। वहां पर निमेटोसिस्ट मिल रहा था, यहां पर निमेटोसिस्ट नहीं मिलता है। सो कहने वाली बात जो थी, डिटेल में ज्यादा जाने से बेहतर है कि भैया मेरे भाई मेरे दोस्त ध्यान से सुनना। दो स्पर्शक, स्पर्शक पर में जो कोशिका मिल रही है उनका नाम है कोलोब्लास्ट, यानी लेसो कोशिका मिल रही है। वहां पर क्या मिल रही थी, दंश कोशिका मिल रही थी जिसका नाम था नाइडोब्लास्ट, जो कहीं ना कहीं वो भी शिकार पकड़ने में, ये भी शिकार पकड़ने में, लेकिन वो कहीं ना कहीं आक्रमण करने में भी और कहीं ना कहीं अपना बचाव करने में भी और कहीं ना कहीं चिपकने में भी सहायता कर रही थी। ये केवल शिकार को पकड़ने में क्या करती हैं, सहायता करती है। याद रखना, स्पर्शकों पर मिलने वाली ये कोशिका। भैया आठ कंगे नुमा प्लेट हैं जिन पर पक्षमाभ मिल रहे हैं जो गमन में सहायता करते हैं, ये हमने आपको अभी अभी बता दिया है। ये आठ कंगे नुमा प्लेट होती हैं जिन पर क्या मिलते हैं, इस तरीके से स्पर्शक मिलते, जिस पर क्या मिलते हैं, पक्षमाभ मिलते हैं। ये पक्षमाभ जो होते हैं कहीं ना कहीं सीलिया जो होते हैं कहीं ना कहीं गमन में सहायता करते हैं। इनमें पाचन बाह्य कोशिकीय और अंतरा कोशिकीय दोनों प्रकार का होता है, यानी इनमें पाचन दोनों प्रकार का है। सेल के बाहर भी है पाचन और सेल के अंदर भी है पाचन। कोशिका के अंदर भी तोड़ दिया हमने और कोशिका के बाहर भी तोड़ दिया, यानी बाह्य कोशिकीय पाचन भी है और अंत्य कोशिकीय पाचन भी है, अंतरा कोशिकीय पाचन भी है और अंतर कोशिकीय पाचन है। दोनों प्रकार का पाचन इनके अंदर मिलता है, याद रखना। किसमें, टीनोफोरा में। नेक्स्ट, जैव संदीप्ति। भाई साहब यहां से प्रश्न पूछा जाएगा NEET में, याद रखिएगा NEET में प्रश्न जो है यहां से पूछा जाएगा। जैव संदीप्ति किसमें मिलती है बेटा जी, भूल ना जाइएगा। इस संघ के प्राणियों का मुख्य लक्षण है क्या, जैव संदीप्ति। नेक्स्ट, इनमें केवल लैंगिक जनन मिलता है और ये द्विलिंगी होते हैं और निषेचन बाह्य होता है। कैसा जनन है, लैंगिक जनन है, अलैंगिक मिल ही नहीं रहा है। और ये जो लैंगिक जनन ये करने वाले जो प्राणी हैं ये कैसे हैं, द्विलिंगी, एक ही शरीर पर दोनों लैंगिक अंग है। और निषेचन इनके अंदर कैसा होता है बेटा जी, बाह्य होता है, याद रखना, भूल ना जाइएगा। शरीर से बाहर क्या होता है, युग्मक निकालते हैं और शरीर के बाहर युग्मकों का क्या होता है, निषेचन होता है। एग्जाम्पल प्लूरोब्रेंकिया और टीनोप्लाना। कौन सा, टीनोप्लाना और प्लूरोब्रेंकिया, ये दो उदाहरण याद रखना। टीनोप्लाना जरूर याद रखिएगा, टीनोप्लाना ही है। सो भूलना जाइएगा। ये सिंपल से आठ लक्षण थे जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट लक्षण दो से तीन ही है। क्या, जैव संदीप्ति याद रखना, भूलना जाना, है ना। और आठ कंगेनुमा प्लेट जिस पर पक्षमाभ मिल रही है जो गमन में सहायता करती है। स्पर्शकों पर जो कोशिकाएं मिलती है उनका नाम अगर याद हो जाए तो अच्छी बात है, ना याद होए तो छोड़ दीजिएगा। इतनी सी बात थी। हम्म सर हमारे अंदर कौन सा पाचन होता है, जरा सोच अरविंद पाठक, दिमाग लगा, तेरे अंदर पाचन कहां पर होता है? एक नली के अंदर हो रहा है जिसको हम आहार नलिका बोलते हैं। हमारे मुख में होता है, हमारे पेट में होता है, हमारी आंत में होता है, वो भी छोटी आंत में होता है। तीन जगह होता है हमारे अंदर पाचन। अब जरा सोच, खाली जगह पर हो रहा है और खाली जगह जो है वो कोशिका के बाहर है, तो दिमाग लगा तेरे अंदर पाचन कहां पर होता है? शरीर के शरीर के अंदर, लेकिन कहां पर? कोशिका के बाहर होता है, यानी बाह्य कोशिकीय पाचन होता है या अंतर कोशिकीय पाचन होता है। याद रखना, तुम्हारे अंदर मेरे अंदर। हाँ जी, चलिए जी, बहुत ही बढ़िया दे रखा है, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। चलें, और कोई तो नहीं आया यहां पर जहरीला बाबू? चलें आगे, चलिए नेक्स्ट। अगला जो संघ जो है उसका नाम है प्लेटीहेलमिन्थीज। बेटा अगला जो संघ हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है प्लेटीहेलमिन्थीज। प्लेटीहेलमिन्थीज को हम क्या बोलते हैं? चपटे कृमि बोलते हैं। मेरे दोस्त चपटे कृमि क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनका शरीर जो है पार्श, इनका शरीर पृष्ठ सतह पर कैसा होता है? चपटा होता है, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं? चपटे कृमि बोलते हैं। कीड़ों के समान संरचना होती है, इसलिए हम इनको कृमि बोलते हैं। याद रखना ये कैसे होते हैं? चपटे कृमि होते हैं, फ्लैट वॉर्म्स बोला जाता है। द्विपार्श्व सममिति होती है, त्रिकोरिक होते हैं, प्रगुहा नहीं मिलती है। याद करिएगा हमने आपको बताया था ये होते तो त्रिकोरिक है, इनमें मीजोडर्म तो मिलती है लेकिन मीजोडर्म डिवाइड नहीं होती है, इसलिए इनके अंदर प्रगुहा नहीं मिलती है। सममिति इनके अंदर कैसी है? द्विपार्श्व है। अब इसके बाद जितने भी प्राणी है सबके अंदर कैसी सममिति है? द्विपार्श्व है, सिवाय किसको छोड़कर। याद करिएगा, दिमाग लगाइएगा, द्विपार्श्व सममिति अब इसके बाद सब में मिलेंगी, सब में, सबके अंदर कौन सी होएगी? द्विपार्श्व सममिति। भाई असममिति हो गई है, अरीय सममिति हो गई, और फिर कौन सी थी हमारी? द्विपार्श्व सममिति। द्विपार्श्व सममिति जो थी आपने याद रखना था, सबके अंदर मिलेगी। बस एक और चीज याद रखनी थी, जो इकाइनोडर्मेटा थी, इकाइनोडर्मेटा की जो लार्वा अवस्था जो थी उसमें अंदर भी क्या थी? द्विपार्श्व सममिति थी, याद रखिएगा। चलिए जी नेक्स्ट, अंग स्तर का संगठन मिल रहा है इनके अंदर, कौन सा है? अंग स्तर का इनके अंदर क्या मिल रहा है? संगठन मिल रहा है, यानी अंग मिल रहे हैं, अंग तंत्र नहीं, अंग स्तर का संगठन मिल रहा था। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां इंपॉर्टेंट है जहां स्टार लगा रहे हैं, याद रखना। इनके अंदर जो उत्सर्जन अंग जो है उसका नाम है प्रोटोनेफ्रीडिया। क्या नाम है? प्रोटोनेफ्रीडिया, प्रोटोनेफ्रीडिया। ध्यान से सुन लो मेरे दोस्त, आपके अंदर उत्सर्जन अंग क्या है? सर क्लास रुक गई है, बिल्कुल भी नहीं रुकी है, मजाक कर रहे हो आप लोग। हाँ जी फटाफट मुझे बताइए आपके अंदर उत्सर्जन अंग क्या है? अब हमको पता अब धीरे धीरे चलते बनेंगे, धीरे धीरे चलते बनेंगे, बस इतनी कैपेसिटी है आपके अंदर। बोलिए आपके अंदर उत्सर्जन अंग क्या है? बोलो आपके अंदर उत्सर्जन अंग क्या है? बोल जल्दी से बोलो। सौम्या तिवारी बातें ना करो, बोलिए तन्वी। हम्म, आपके अंदर उत्सर्जन अंग क्या है? वृक्क, very good. Kidney, very good, बहुत ही बढ़िया। किडनी के अंदर काम कौन करता है? किडनी के अंदर उत्सर्जी संरचना कौन है? कौन है जो मूत्र बनाने में सहायता करता है? किडनी के अंदर, वृक्क के अंदर कौन? नेफ्रॉन। कौन? वृक्काणु, है ना। किडनी तो अंग है, लेकिन लेकिन क्रियात्मक इकाई कौन है? वक्राणु है, नेफ्रॉन है। किडनी तो एक ऑर्गन है, उस ऑर्गन की फंक्शनल यूनिट कौन है जो फंक्शन कर रही है? कौन? नेफ्रॉन, है ना। उसी तरीके से याद रखना, यहां पर जो अंग जो होएगा इनके अंदर उसका नाम तो प्रोटोनेफ्रीडिया है, और उस प्रोटोनेफ्रीडिया के अंदर जो कोशिका मिलेगी उसका नाम है ज्वाला।
कोशिका। कौन सी कोशिका मिल रही है बेटा जी? याद रखना है ज्वाला कोशिका, वो कोशिका जिसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं फ्लेम सेल। ये वो सेल है, ये वो कोशिका है जो इस अंग के अंदर मिलेगी, ये अंग इनके अंदर मिलेगा और इस अंग के अंदर ये ज्वाला कोशिका कहीं ना कहीं उत्सर्जी पदार्थ का निर्माण करने के बाद इस अंग के द्वारा वो उत्सर्जी पदार्थ शरीर से निकाल दिया जाएगा। तो उत्सर्जन में सहायता करने वाली जो संरचना जो इनके अंदर मिलती है उसका नाम होता है ज्वाला कोशिका, जिसको हम क्या बोलते हैं, फ्लेम सेल्स बोलते हैं। ये था चौथा बिंदु। मेरे भाई मेरे दोस्त याद रख लेना, भूल ना जाइएगा, ज्वाला कोशिका किसमें मिलती है? चपटे कृमियों में मिलती है। नेक्स्ट पांचवा बिंदु बेटा, ये ज्यादातर कैसे होते हैं? अंतःपरजीवी होते हैं। अंतःपरजीवी का मतलब जो शरीर के अंदर जाकर शरीर को नुकसान पहुंचाएंगे उनको हम क्या बोलते हैं? अंतःपरजीवी। अब अंदर जाएंगे तो कहीं ना कहीं शरीर के अंगों से रक्त को चूसेंगे, शरीर के अंगों से भोजन को चूसेंगे, तो चूसने के लिए इनके पास कहीं ना कहीं मुख में कहीं ना कहीं चूषक, मुख तो वैसे इनके अंदर होता नहीं है, मुख तो होता नहीं है, इनका जो अग्र भाग होता है वो चूषक की तरह कार्य करता है, चूसने का काम करता है। तो हमने बोला क्या कि ये एक लंबी पतली सी संरचना है, ना इसमें मुख है ना इसमें पैर है। ये जो संरचना जो होती है इनको कृमि बोला जाता है, याद रखना। आज के बाद अगर आपसे कोई पूछे कृमि क्या होता है तो याद रखना कृमि यानी वॉर्म्स का मतलब क्या होता है, ऐसे जीव जिनका शरीर लंबा होता है, लचीला होता है, जिनमें ना ही आंखें होती है ना ही हाथ पैर होते हैं, याद रखना, ना ही हाथ पैर होते हैं, ना ही आंखें होती हैं, ना ही उपांग होते हैं, सिर्फ लंबा लचीला सा शरीर होता है, उनको हम बोलते हैं वॉर्म्स, कृमि बोलते हैं, याद रखना, भूल ना जाइएगा, ठीक है। सो इनके अंदर जो आगे वाला जो भाग जो होता है वो चूषक के जैसा होता है, चूसने का काम करता है। तो ये शरीर में जाएंगे, जाने के बाद कहीं ना कहीं शरीर के अंदर किसी पोषक के अंदर जाएंगे, वहां से पोषण को चूसेंगे, तो ये अंतःपरजीवी होते हैं और इनके अग्रभाग में क्या मिलता है, चूषक मिलता है, सकर मिलता है। ये उभयलिंगी होते हैं बेटा। उभयलिंगी का मतलब वही सेम टू सेम द्विलिंगी, उभयलिंगी मींस द्विलिंगी होते हैं। कैसे होते हैं? द्विलिंगी होते हैं, दोनों लैंगिक अंग शरीर पर मिलते हैं और निषेचन आंतरिक होता है। निषेचन जो होता है वो शरीर के अंदर ही होता है, याद रखना। निषेचन कहां पर होता है? शरीर के अंदर होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। सबसे ज्यादा पुनरुद्भवन की क्षमता जो होती है किसमें होती है? प्लेनेरिया में, याद रखना। और ये आप पढ़ते भी आ रहे हैं, बहुत सालों से पढ़ते आ रहे हैं कि प्लेनेरिया एक क्या है, चपटा कृमि है, जिसके अंदर बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा क्षमता होती है किसकी? पुनरुद्भवन की, असीम क्षमता होती है। यानी अगर इस प्लेनेरिया का छोटा सा भाग अगर आप काट दोगे तो वो कटे हुए भाग से पुनः प्लेनेरिया बन जाएगा। इसीलिए हम इनको क्या बोलते हैं, याद रखना, ये भी एक प्रकार के अमर प्राणी कहलाते हैं। सो टीनिया और फेसियोला, टीनिया सोलियम अगर आपने नाम सुना है, फेसियोला अगर आपने नाम सुना है, टीनिया सोलियम भी होता है, टीनिया सेजिनेटा भी होता है, जिससे बीमारी जो होती है उसका नाम होता है टीनियासिस, जो, जो किसके खाने से होती है? गाय या भैंस का मांस खाने से कौन सी बीमारी होती है? टीनियासिस होती है। साथ साथ सुअर का मांस खाने से भी टीनियासिस होती है। डिटेल में नहीं ले जाऊंगा, बस इतनी सी बात बताऊंगा। ये टीनिया की दो जातियां होती है, एक होती है टीनिया सोलियम और एक होता है टीनिया सेजिनेटा। टीनिया सोलियम जो होता है वो मिलता है किसमें? गाय में और भैंस में मिलता है। अब आपने गाय या भैंस का मांस खाया, इनका जो मांस जो होता है उसको हम बोलते हैं बीफ। उसको हम क्या बोलते हैं? बीफ बोलते हैं। याद रखना, गाय और भैंस का जो मांस जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं? बीफ। और वो जो बीफ जो था, जरा सोचिए, वो गाय और भैंस जिसके अंदर कौन था? टीनिया सोलियम था। टीनिया सोलियम मान लेते हैं किसी गाय या भैंस में था, उसको मारा काटा और उसका मांस जो है जिसको हमने बोला बीफ, उसके अंदर बीफ के अंदर क्या है? टीनिया सोलियम है। अब जरा सोचिए, इसको कुक किया गया, किसको? इस मांस को जब कुक किया गया तो प्रॉपरली इसकी कुकिंग नहीं करी, अनकुक्ड, अंग्रेजी में क्या बोला? अनकुक्ड। क्या ले लिया आपने? बीफ ले लिया और खा लिया है, तो आपके अंदर क्या जा सकता है? टीनिया जा सकता है, टीनिया सोलियम, और उससे जो बीमारी आपके अंदर होगी उसको हम क्या बोलते हैं? टीनियासिस। सिमिलरली टीनिया सेजिनेटा, ये भी क्या होता है? एक प्रकार का जाति होती है किसकी? टीनिया की। ये मिलती है किसमें बेटा जी? सुअर में मिलती है। याद रखना, अगर सुअर का मांस जो है उसको खाया जाएगा, सुअर के मांस को बोला जाता है पॉर्क, सुअर का मांस जो होता है उसको क्या बोला जाता है? पॉर्क। तो अगर कोई अनकुक्ड पॉर्क खाएगा तो उसके अंदर टीनिया सेजिनेटा चला जाएगा, उस बीमारी को भी हम क्या बोलेंगे? टीनियासिस। सिमिलरली फेसियोला जो होता है ये मुख्य रूप से स्नेल्स के थ्रू जाता है, घोंगे के थ्रू जाता है, इस बीमारी को बोलते हैं फेसियोलोप्सियासिस। बहुत ही भारी भारी वर्ड होता है फेसियोलोप्सिस बोलना, प्रोनाउंस करना। सिंपल याद रखना, टीनिया फेसियोला, टीनिया और एक फेसियोला, ये दो उदाहरण है किसके बेटा जी? दो नहीं तीन, टीनिया भी है, फेसियोला भी है, प्लेनेरिया भी है। ये तीन उदाहरण याद रखना किसके? चपटे कृमि के। किसके? चपटे कृमि के। हम्म अवनी गौतम तुमको क्लास से बाहर निकाल दें, फिर कभी ले नहीं पाओगी क्लास, सच्ची कह रहे हैं। हमसे कह रही है सर पॉर्क खाओगे? तुम पढ़ने आते हो या बकलोली करने आते हो क्लास में? हैं? निकाल दे तुमको क्लास से, फिर कभी देख नहीं पाओगी क्लास आज के बाद। सर इनके एग्जाम्पल कैसे याद रखने? नहीं रखने, नहीं रखने बिल्कुल एग्जाम्पल, मतलब ये चीज, ये चीज मत याद रखो, कोई दिक्कत नहीं है, ये तो याद रखना, एग्जाम्पल कैसे याद रखेंगे ये तो याद करने पड़ेंगे मेरे भाई, रिवाइज करना पड़ेगा। हाँ जी, पढ़ाई कर रहे हो ना, किसी और को भी क्यों बोल रहे हो कि पॉर्क खाएगा? दिमाग खराब है तुम्हारा।
बिना फालतू में। चलिए जी, सो ये था हमारा कौन सा चपटा कृमि। कौन है ये? चपटा कृमि। और तुम जैसे बालक है ना, पढ़ाई नहीं करते हो, सच्ची कह रहे हैं तुमसे। अभी अभी तुमसे बोला था मत बातें करो, मत चैटिंग करो, फोकस सिर्फ पढ़ाई पर करो। नहीं, हमें तो चैटिंग करनी है, हमें तो पॉर्क खिलाना है सामने वाले को। हाँ जी, नेक्स्ट, इसके बाद जो अगला संघ आ रहा है उसका नाम है एसके हेलमिन्थीज, जिसको हम गोलकृमि बोल रहे हैं। इससे पहला वाला जो संघ जो था वो कौन सा था? चपटे कृमि थी। अब ये वाला जो संघ जो है इसका नाम है गोलकृमि। अब आप मुझे बताइएगा, जब हम तुमसे प्रश्न पूछे तब आंसर दिया करो। इस, इसको देखकर मुझे ये बताइए ये कौन है, ये कौन है? ये केचुआ है? बोलिए बोलिए जरा बताइए, बोलिए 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 बोलिए, बताइए जल्दी से बताइएगा। ये जो दिखाई दे रहा है क्या ये केचुआ है? नहीं, ये केचुआ नहीं है, ये एस्केरिस है। कौन है बेटा? ये एस्केरिस है। केचुआ देखना, अभी केचुआ भी तुमको दिखाएंगे। ये एक गोल कृमि है। सर ये क्या है? ये इसका अंडा है, अंडे में से निकला था कौन? ये एस्केरिस। ठीक है, तो आइए पढ़ने वाले हैं क्या? गोलकृमि। अब साहब गोलकृमि क्यों नाम दिया है मेरे दोस्त? इसको जब मैं काटूंगा तो कैसी संरचना प्रतीत होगी? सोच, इसको जब मैं काटूंगा तो ये कैसी संरचना प्रतीत हो रही है, कैसी दिखाई दे रही है मेरे दोस्त? बांगड़ू भिड़ू कैसी दिखाई दे रही है? सर ये गोल दिखाई दे रही है, इसलिए हमने इनको क्या नाम दिया है? गोलकृमि नाम दिया। ये पहला बिंदु यही लिखा हुआ है। हाँ जी, अब हमारे अंदर धीरे धीरे ऊर्जा खत्म होती जा रही है। बताइए आपको समझ में आ रहा है? Sir ji repeat please, class खत्म होने के बाद फिर से रिपीट कर लियो, रिपीट प्लीज। हाँ जी, गोलकृमि, बहुत सीधे सीधे शब्दों में गोलकृमि का मतलब जिसको काटोगे, काटने के बाद वो अंदर से कैसा होएगा? गोल प्रतीत होएगा, उसको हम क्या बोलेंगे? गोलकृमि। सीधी सी बात है। ये है कौन? गोलकृमि। नेक्स्ट, कैसे होते हैं बेटा ये? जलीय भी होते हैं, जल में भी मिलते हैं, स्थल पर भी मिलते हैं, मुक्त रूप से भी मिलते हैं और परजीवी भी होते हैं। याद रखना, कौन? इस संघ के प्राणी पानी में भी मिल सकते हैं, स्थल पर भी मिल सकते हैं। पानी और स्थल पर मुक्त भी मिल सकते हैं या किसी पादप या किसी जंतु के अंदर भी मिल सकते हैं, यानी परजीवी भी हो सकते हैं और फ्री रूप से मिल भी सकते हैं, मुक्त रूप से मिल सकते हैं। जैसे हम, हम मुक्त जीवी हैं, मुक्त रूप से मिल रहे हैं, किसी के अंदर थोड़ी ना रह रहे हैं ना।
सो कुल मिलाकर ये परजीवी भी हो सकते हैं और मुक्त जीवी भी हो सकते हैं, स्थलीय भी हो सकते हैं, जलीय भी हो सकते हैं। नॉर्मल सा बिंदु है, कोई प्रश्न नहीं पूछने वाला है आपसे। हाँ, यहां से पूछा जाएगा मेरे भाई, द्विपार्श्व सममिति होती है, त्रिकोरिक होते हैं। मेरे दोस्त याद कर, कूट गुहा जो थी सबसे पहले स्यूडोसिलोम जो थी, जहां पर मीजोडर्म बटी नहीं थी, आच्छादन नहीं हुआ था, कूट गुहा स्यूडोसिलोम किसमें मिली थी याद कर, किसमें? एस्केहेल्मिन्थीज में, गोल कृमि में, जिसको हम निमेटी हेलमिन्थीज या निमेटोड भी बोलते हैं, ठीक है। सबसे पहले अंग स्तर, अंग तंत्र स्तर का शारीरिक संगठन किसमें मिला था? देखिए अभी तक कोशिकीय स्तर का संगठन पोरीफेरा, फिर उसके बाद ऊतक स्तर का संगठन सिलेंट्रेटा टीनोफोरा, फिर प्लेटीहेल्मिन्थीज में अंग स्तर का, अंग तंत्र स्तर का यहां से स्टार्ट हुआ है और लास्ट तक मिलेगा। तो सबसे पहले अंग तंत्र स्तर का संगठन किसमें मिला है, प्रश्न पूछ लिया जाएगा NEET में, याद रखना। अंग तंत्र स्तर का संगठन सबसे पहले किसमें मिला था? एस्केहेल्मिन्थीज में मिला था। आहार नाल इनके अंदर कैसी थी बेटा? पूर्ण थी। इनके अंदर उत्सर्जन नाल मिल रही है जिसको हम प्रोटोनेफ्रीडिया बोलते हैं, जिनके अंदर जो कोशिका होती है वो क्या कहलाती है? रेनेट कोशिका। आप बोलेंगे सर ये समझ में नहीं आया, इधर देख देख, आपने इससे पहले जो प्लेटीहेल्मिन्थीज पढ़ा था उस प्लेटीहेल्मिन्थीज में उत्सर्जन अंग का नाम क्या था? प्रोटोनेफ्रीडिया था ना। उसके अंदर कोशिका कौन सी मिल रही थी? ज्वाला मिल रही थी। अब इसकी हम बात कर रहे हैं किसकी? ए, इसकी, किसकी? इसकी, किसकी? गोलकृमि की। हमने बोला चपटे कृमि में, मेरी बात को आंखों में आंखें डाल के ध्यान से सुन, चैटिंग करेगा तो कोई फायदा नहीं होएगा, और हम थक गए तुमको कहते कहते। लेकिन तनवीर आलम, शिवा ऑफिशियल, जय गहलोत, के पटेल, अंकित चौधरी, बुक लवर, है ना, तुम जैसे बालक कभी कभी मानोगे नहीं हम जैसे टीचर की बात को। हम थक जाएंगे, हम मर जाएंगे कहते कहते, लेकिन तुम नहीं समझोगे भाई साहब, कतई नहीं समझोगे। सर आज के लिए इतना ही। क्यों बे थक गया इतनी जल्दी? देख, हमने बोला कि प्लेटी हेलमिन्थीज में उत्सर्जन अंग अंग क्या था? प्रोटोनेफ्रीडिया था कि नहीं था? हाँ सर था, था ना। कौन? उत्सर्जन अंग कौन? प्रोटोनेफ्रीडिया वहां पर था, हाँ था। यहां पर भी प्रोटो, सर यहां पर भी प्रोटोनेफ्रीडिया, मैंने कहा हाँ, लेकिन सर कुछ तो फर्क करो ना। हाँ सर कुछ तो फर्क करेंगे। वहां पर इन अंगों में जो कोशिका मिल रही थी उसका नाम क्या था? ज्वाला थी ना, ज्वाला थी ना। अरे ज्वाला थी कि नहीं थी? हाँ सर। यहां पर जो कोशिका मिलेगी उस कोशिका का आकार ज्वाला कोशिका से बड़ा होता है, एच आकार की होती है, जिसे हम रेनेट कोशिका कहते हैं।
क्या नाम देते हैं? रेनेट कोशिका नाम देते हैं। रेनेट कोशिका वो कोशिकाएं होती हैं जो इस अंग में मिलती हैं। यानी आप थोड़ा सा अपने दिमाग पर अगर जोर डाल पाए बंधु तो प्लीज जोर डाल दीजिए, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, प्लीज थोड़ा सा जोर डाल दीजिए अपने दिमाग पर, और सिर्फ इतना सा जोर डालकर, इतना सा जोर डालकर बस इतना सा सोचिए, प्रोटोनेफ्रीडिया वहां पर भी थे, प्रोटोनेफ्रीडिया यहां पर भी है, यानी उत्सर्जन अंग का नाम तो सेम है लेकिन कोशिका अलग हो गई है। उनकी चपटे कृमियों की प्रोटोनेफ्रीडिया में जो कोशिका थी उसका नाम क्या था? फ्लेम सेल, ज्वाला कोशिका। और यहां पर जो कोशिका है उसका नाम क्या है? रेनेट कोशिका है। रेनेट कोशिका याद रखना, भूल ना जाइएगा। कौन सी कोशिका है? रेनेट कोशिका है, याद रख लेना। कौन सी कोशिका? रेनेट कोशिका है। हाँ जी, चलें आगे, समझ में आ गया? तो याद रखना इनमें प्रोटोनेफ्रीडिया यानी उत्सर्जन नाल मिलती है, जिसकी जो कोशिका उसका नाम है रेनेट कोशिका, जो उत्सर्जन में सहायता करती है। नेक्स्ट, यहां पर एक लिंगाश्री होती है यानी एक लिंगी होती है, मादा और नर अलग अलग होते हैं, और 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 मादा जो है वो नर से बड़ी होती है। ये देखिए, ये है फीमेल और ये है मेल। मादा जो है नर से बड़ी होती है, ऑब्वियस सी बात है। मादा का जो स्थान जो है जिंदगी में, एक स्त्री का, एक मादा का, एक फीमेल का स्थान जो है बड़ा है। हम तो हमसे हम तो हमेशा से कहते आ रहे हैं आपसे, है ना। सो कैसी होती है? बड़ी होती है। और ये कैसे होते हैं? नर कैसे होते हैं? जिंदगी में भी छोटे होते हैं और बेचारे हमेशा पिसे रहते हैं। कैसे होते हैं? <laughs> छोटे होते हैं। तो याद रखना मादा जो है वो नर से क्या होती है? बड़ी होती है। अरे यार इसको भगाओ रे यार, ये के पटेल को यार, दिमाग खराब करे रखते हैं ऐसे बच्चे यार, हद हो गई है यार भाई साहब, हद। आप लोग कह दो हम नहीं आएंगे, भाग यहां से, चल आना मत आज के बाद हमारी क्लास में, भुड़बक। हाँ जी चलिए जी। सो एक लिंगी होते हैं, नर और मादा अलग होते हैं। मादा जो है वो नर से बड़ी होती है, नर जो है वो कैसे होते हैं? छोटे होते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल याद रखना है, एस्केरिस, वुचेरेरिया एंड साइक्लोस्टोमा। इनमें से ये दो उदाहरण कतई आपने भूलने नहीं हैं, जिसमें से वुचेरेरिया वो उदाहरण है जिससे बीमारी होती है फाइलेरियासिस, जिसको हम एलिफेंटियासिस या हाथी पांव बोलते हैं। कौन सी बीमारी? हाथी पांव, फाइलेरियासिस।
भूल ना जाइएगा। वुचेरेरिया बेनक्रॉफ्टी, वुचेरेरिया मलाई, ये दो प्रकार की जातियां जो इंडिया में मिलती है। किसकी? वुचेरेरिया की। ये एक गोल कृमि है, याद रखना, ये एक मच्छर की लार में मिलता है और उस मच्छर का नाम होता है मादा क्यूलेक्स मॉस्किटो, याद रखना। कौन सा? मादा क्यूलेक्स मॉस्किटो की लार में मिलता है। सर ये कैसा होता है मादा क्यूलेक्स? अभी आज ही दिखाऊंगा मैं आपको ये कौन सा मादा क्यूलेक्स मॉस्किटो आपको दिखाऊंगा, ठीक है। सो ये था वुचेरेरिया, एस्केरिस और एंसाइक्लोस्टोमा, याद रखना। ये क्या था बेटा जी आपका गोलकृमि। अब इसके बाद अगला जो संघ आ रहा है वो है एनेलिडा, जिसके अंदर आता है कौन बेटा जी आपका केचुआ। हम्म, हाँ जी, और कोई, और कोई चाहता है हम उसकी क्लास बंद कर दें? और कोई तो नहीं है यहां पर? हमने दो तीन को तो भगा दिया है, एक जहरी आदमी आया था, एक के पटेल आया है। और कोई है जो चाहता है कि क्लास में दंगा मचाना है, क्लास को परेशान करना है, क्लास को तंग करना है? कोई और है बता दीजिए, हम उसको भी निकाल देंगे। फिर बाद में ना कहिएगा कि सर हमको क्लास में ले लीजिए, क्लास में ले लीजिए, है ना। आएंगे, कई आएंगे, आते हैं बेटा ऐसे आएंगे, कई आएंगे हमारी क्लास में जो डिस्टर्ब करेंगे, और हम भी, हम भी उनको क्लास से निकालेंगे, बिल्कुल निकालेंगे। हाँ जी चलें। सर ये केंचुआ कितना अच्छा लग रहा है, है ना? तुम्हारा खाने का मन कर रहा है ना, है ना? लोग खाते भी हैं इनको, हाँ अर्थवॉर्म को खाते हैं लोग, विदेशों में खाते हैं, ससुरे कुछ भी खा जाते हैं। हम्म, चलिए। सो अब हम पढ़ रहे हैं बेटा जी यहां पर कौन सा संघ? एनेलिडा, जिसके अंदर किसको रखा गया है? केंचुए को, याद रखिएगा, ठीक है। सो ये जलीय होते हैं, स्थलीय होते हैं, मुक्त जीवी होते हैं, पादप और जंतु दोनों में परजीवी होते हैं। अरे सर ये तो लाइन बिल्कुल वैसी है गोलकृमि वाली है। सोच, गोलकृमि में भी पहला बिंदु यही था ना, गोलकृमि भी एसके हेलमिन्थीज भी, जिसको हमने निमेटी हेलमिन्थीज निमेटोडा बोला था, वो भी कैसे थे सर? या तो जल में मिल रहे थे, या स्थल पर मिल रहे थे, या मुक्त जीवी, मुक्त जीवी मिल रहे थे, या पादप और जंतुओं में परजीवी मिल रहे थे। मैंने कहा हाँ पहला बिंदु तो सेम टू सेम हो गया, सेम टू सेम बिल्कुल है। लेकिन जरा इस डायग्राम को देखना, ये डायग्राम दिख रहा है, ये जानते कौन है? ये नेरिस है। ये कौन है? ये नेरिस है, नेरिस ये पानी में मिलता है। और ये कौन था? केचुआ, ये स्थल में मिलता है। समझ में आया? देखो ये कहां पर मिलता है सर? ये मृदा में मिलता है, स्थल में मिलता है, यानी ये स्थलीय हो गया। और ये कौन है? ये नेरिस है, नेरिस। अभी आपको और बढ़िया तरीके का नेरिस दिखाऊंगा। ये पानी में मिलता है, ये मिलता है पानी में, और ये मिलता है किसमें? स्थल में मिल रहा है बेटा जी, ठीक है। चलो जी आगे चलते हैं।
बाकी द्विपार्श्व सममिति है, त्रिकोरिक है, वास्तविक गुहा इनमें मिल रही है, नॉर्मल सी बात है, ये सामान्य लक्षण है, ये जो हम पढ़ चुके हैं ये आपको याद रखने हैं। अंग तंत्र स्तर का इनके अंदर संगठन मिल रहा है, आप सभी के अंदर अंग तंत्र का मिलेगा ही मिलेगा। शरीर इनका खंडों में बटा हुआ था, मैंने आपको बताया था, एनालिडा और आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा में वास्तविक खंडी भवन था। याद कर, छठा, सातवां और ग्यारहवां संघ बोला था, क्या मिल रहा था? शरीर का खंडी भवन मिल रहा था। नेक्स्ट, इनमें अब क्या मिलेगी? अनुलंबीय और अनुप्रस्थ मांसपेशियां मिलेंगी। अब जरा सोच, आपने कभी केंचुए को रेंगते हुए देखा है? आपने कभी इस केंचुए को रेंगते हुए देखा है? हाँ सर, ये इस तरीके से सिकुड़ता है, फैलता है, सिकुड़ता है, फैलता है, सिकुड़ता है, फैलता है, देखा है ना? ये वाला पोर्शन सिकुड़ेगा, फैलेगा, सिकुड़ेगा, फैलेगा, सिकुड़ेगा, फैलेगा, देखा होगा, है ना, होता है ना। सो कुल मिलाकर ये सिकुड़ने और फैलने के लिए इनके अंदर क्या चाहिए सर? मांसपेशियां चाहिए। अब मैंने तुमसे बोला, मैंने तुमसे बोला कि एक वो प्राणी जो स्थल पर मिल रहा है, ध्यान से सुनो, एक वो प्राणी जो स्थल पर मिल रहा है उसको चलने के लिए सिकुड़ना फैलना पड़ रहा है, लेकिन वो जो पानी के अंदर मिलेगा उसको सिकुड़ना फैलना पड़ेगा। रुको, तनिक वेट करो, तनिक विश्राम करो, ध्यान से सुनो। पहले हम केंचुए की बात कर लेते हैं जो स्थल पर मिल रहा था। सर केंचुआ स्थल पर मिल रहा है, कैसे चल रहा है? सिकुड़ रहा है, फैल रहा है, सिकुड़ रहा है, फैल रहा है, सिकुड़ रहा है, फैल रहा है। सिकुड़ने फैलने के लिए उसके अंदर क्या चाहिए? मांसपेशियां। अब हम आपसे बोल रहे हैं, जरा देखना ये मांसपेशियां जो आपको दिखाई दे रही हैं शरीर में, कैसी दिखाई दे रही हैं, कैसी होंगी ये मांसपेशियां? शरीर की गोलाकार मांसपेशियां हैं कि नहीं है? हाँ सर, ये गोलाकार मांसपेशियां हैं। लेकिन जरा ये वाली देखिएगा, ये शरीर में कैसी होंगी? ये इस तरीके से, अगर इस तरीके से शरीर में मिल रही हैं, नीली नीली, ये कैसी हैं सर? ये अनुलंबीय मिल रही हैं। तो दोनों प्रकार की मांसपेशियां मिलती है। कौन सी मिलती है बेटा? अनुलंबीय भी मिलती है, गोलाकार भी मिलती है। अनुलंबीय और गोलाकार ये दोनों मिलकर कहीं ना कहीं गमन में सहायता करेंगी। डन डना डन डन, किसमें? स्थलीय प्राणियों में। लेकिन सर जो जल में मिल रहे हैं, जैसे ये नेरिस, किसमें मिल रहा है? जल में। इनमें क्या मिलेगा? क्या इनमें मांसपेशीय संकुचन शिथिलन के कारण गमन होएगा? नहीं, इनके अंदर कुछ पैर मिलेंगे, पैरों जैसी संरचनाएं मिलेगी, जिसको हम बोलते हैं पार्श्वपाद, पैरापोडिया बोलते हैं। तो पैरापोडिया, पार्श्वपाद वो संरचनाएं हैं जो इनके अंदर मिलते हैं, जलीय प्राणी के अंदर मिलते हैं। जैसे कौन? नेरिस। ये कौन है? नेरिस है, जिसके अंदर पैरापोडिया पार्श्वपाद मिलते हैं, जो तैरने में सहायता करते हैं। तो तैरने के लिए पार्श्वपाद और गमन करने के लिए अनुलंबी और गोलाकार मांसपेशियां ये केंचुए में मिलेगी, और ये वाली जो है नेरिस में मिलती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, बंद इनके अंदर कैसा होता है? परिसंचरण तंत्र इनके अंदर कैसा होता है? बंद होता है, याद रखना एनालिडा में और आपके कोर्डेटा में कैसा होता है? बंद परिसंचरण होता है। जबकि आर्थ्रोपोडा और मोलस्का के अंदर कैसा था? खुला परिसंचरण तंत्र था। कैसा था? खुला है, हम आपको बता चुके हैं। नेक्स्ट, उत्सर्जन इनके अंदर किसके द्वारा होता है? वृक्क क, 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 कौन? वृक्क, क, क, जिसको हम क्या बोलते हैं, नेफ्रीडिया। अब देखो माथा कैसे घूमेगा भाई, हम थक गए भाई साहब कसम से समझा समझा के। ये जितने भी बालक है स्पैम मत करो हमारी क्लास में, लेकिन ठीक है करो, मजा आएगा और करो, बस गालियां वालियां मत देना। तुम्हें स्पैम करना है करो, गालियां मत देना, ठीक है। थोड़ा सा बस वो मेंटेन करना डेकोरम हमारी क्लास का। तुम्हें करना है करो, तुम्हें करना है ना एक छोटी लड़की, एक बड़ी लड़की, जो भी है, एक लड़की थी जिससे मैं प्यार करता था, जो करना है करो, है ना। पढ़ने वाला बच्चा तुम्हारी बातों को सुन नहीं रहा, जो नहीं पढ़ने वाला वो तुम्हारी चैट देख रहा है, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब मैं ब्लॉक नहीं करूंगा, और जिसको ब्लॉक करना है वो अपना इंडिविजुअल बच्चा ब्लॉक करता जाए, ठीक है। हाँ जी, हाँ ठीक है, आइए। सो बेटा इनमें उत्सर्जन जो होता है वो किसके द्वारा होता है? अंग के द्वारा, जिसका नाम है नेफ्रीडिया। अब बालक जरा सोचिए, इससे पहले आपने जो अंग पढ़े थे उनका नाम क्या था? प्रोटोनेफ्रीडिया था ना? हाँ सर, प्रोटोनेफ्रीडिया था। अब थोड़ा सा सोच समझकर हमको एक इतनी सी बात बताइएगा, दिमाग लगाइएगा, हम तुमसे ये पूछ रहे हैं, प्लेटी हेलमिन्थीज में उत्सर्जन अंग कौन? इधर देख, इधर देख, मैं तुम्हें देख ही नहीं रहा। मैं, मैं जो यूट्यूब पर बालक है ना, मैं उनसे कसम से बहुत गुस्सा हूं, कसम से बहुत ज्यादा, कसम से इतना ज्यादा गुस्सा हूं ना। अरे भाई यार, चैट ऑफ कर दीजिए प्लीज। जो यूट्यूब पर है, यूट्यूब पर है, लिख दीजिए चैट ऑफ, और चैट ऑफ करने के बाद में बंद कर दीजिए। फिर ये पीछू भैया, पीछू भैया जैसे जो है, पीछू भाई, पीछू भाई जैसे जो है, पगलेट बालक जो है, ये हमारी क्लास में आएंगे और फालतू के कमेंट करेंगे, है ना। हाँ जी, हमने आपको प्लेटी हेलमिन्थीज में उत्सर्जन अंग क्या बताया था? प्रोटोनेफ्रीडिया, है ना, बताया। उस प्रोटोनेफ्रीडिया के अंदर जो कोशिका मिल रही थी उसका नाम क्या था? ज्वाला कोशिका। डन डन। एस्केहेलमिन्थीज में उत्सर्जन अंग क्या बताया था? प्रोटोनेफ्रीडिया, हाँ बताया था। उसके अंदर जो कोशिका मिल रही थी उसका नाम था रेनेट कोशिका। डन, हाँ डन। अब यहां पर जो उत्सर्जन अंग है उसका नाम प्रोटोनेफ्रीडिया नहीं है, सिर्फ क्या है, नेफ्रीडिया, यानी प्रोटो हटा दिया। और प्रोटो का मतलब क्या होता है? प्राचीनतम, यानी कहीं ना कहीं उत्सर्जन अंग में विकास हुआ होगा। यहां पर केवल आपको उत्सर्जन अंग याद रखना है, उसकी कोशिका याद नहीं रखनी है, क्योंकि यहां पर नहीं दी हुई है कोशिका। सो सिर्फ और सिर्फ उत्सर्जन अंग याद रखना है।
इससे पहले वालों में आपको प्लेटीहेलमिन्थीज और एस्केहेलमिन्थीज में आपको उत्सर्जन अंग भी याद रखना था, उनकी कोशिका भी याद रखनी थी। फिर से बुला रहा हूं, फिर से बता रहा हूं, ध्यान से सुन। प्लेटीहेलमिन्थीज, ध्यान से सुन, प्लेटीहेलमिन्थीज के अंदर उत्सर्जन अंग प्रोटोनेफ्रीडिया, कोशिका का नाम ज्वाला कोशिका, ओके। एस्केहेलमिन्थीज में उत्सर्जन अंग प्रोटोनेफ्रीडिया, कोशिका का नाम रेनेट कोशिका। यहां पर सिर्फ नेफ्रीडिया, नॉट प्रोटोनेफ्रीडिया। सो यहां पर कौन मिलती है? नेफ्रीडिया उत्सर्जन अंग होता है, जिसको हम वृक्कक बोलते हैं, नॉट वृक्क, वृक्कक बोलते हैं, जो एक उत्सर्जन अंग है। नेक्स्ट, शरीर के अंदर कैसा होता है शरीर? नली के भीतर नली, मेरे भाई याद रख लेना, ट्यूब विद इन ट्यूब। ये शरीर है, ज्यादा ही बड़ा कर दिया, ये शरीर है एक नली के जैसा, इस नली के अंदर एक और नली, ये शरीर, उसके अंदर शरीर भी नली के जैसा है, नली के अंदर आहार नाल, ये भी नली के जैसी है। अगर आपके पास कोई पेन वेन रखा है तो जरा देख लीजिए, मेरे पास यहां पर कोई पेन मेरे को मिल नहीं रहा है, इसके अंदर मैं खोल नहीं पाऊंगा, नहीं तो आपके पास पेन है, उस पेन को खोलिए, उसके अंदर रिफिल निकालिए। रिफिल क्या है? नली, और जिस पेन के अंदर डाल रहे हो वो भी नली, तो नली के भीतर नली, ट्यूब विद इन ट्यूब, याद रखना ये वर्ड, नली के भीतर नली किसमें मिलती है मेरे भाई? एनेलिडा में मिलती है। एनेलिडा का स्पेसिफिक लक्षण भूल मत जाना। जैव संदीप्ति किसमें मिल रही थी? नली के भीतर नली किसमें मिल रही थी? ज्वाला कोशिका किसमें मिल रही थी? ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, याद रखना। ये जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड है ये सारे याद रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अब भाई साहब इनके शरीर के अग्रभाग में एक वलय मिल रहा है, किसका? तंत्रिका का। ध्यान से देख, इनके शरीर के अग्रभाग में, इनके शरीर के अग्रभाग में ये शरीर है और ये शरीर का अग्रभाग है, और इस भाग में क्या मिल रहा है? तंत्रिका का एक वलय मिल रहा है। वलय मतलब गोलाकार तंत्रिका का संरचना मिल रही है, ठीक है। और इसी से पीछे की ओर जुड़ी हुई रज्जु मिल रही है, और इन रज्जुओं से साइड में तंत्रिकाएं निकल रही हैं। कहा सर जी समझ में नहीं आया, वापस से देख, फिर से बनाऊंगा, फिर से बनाऊंगा, वापस से बनाऊंगा। देख ये है शरीर, मैंने कहा हाँ, शरीर के अग्रभाग में तंत्रिकाओं का एक क्या मिल रहा है? गुच्छा। ये देख मिल गया, मस्तिष्क के जैसा है। फिर इसके पीछे क्या मिल रही है? एक धागा, एक और धागा, एक और, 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 पीछे तक धागे ही धागे, धागे ही धागे, धागो रज्जु है। किसके? तंत्रिका के रज्जु हैं, जिनसे साइड में पार्श्व में क्या निकल रही हैं? तंत्रिकाएं निकल रही हैं, शरीर में फैली हुई हैं।
बोलिए, खत्म बात, इतनी सी बात है। ये क्या बन रहा है? तंत्रिका तंत्र बन रहा है। इतनी सी बात को यहां समझ रहा है। तंत्रिका तंत्र में अग्र सिरे के पास एक तंत्रिका वलय है, हो गया जी, यही बोला ना। क्या मिल रहा है? एक तंत्रिका वलय मिल रहा है। कहां पर? शरीर के अग्रभाग में, और इसी से जुड़ी हुई है, इसी तंत्रिका वलय से जुड़ी हुई है। कहां? शरीर की लंबाई में फैली हुई है, शरीर की लंबाई में फैली हुई है कौन, और आपस में जुड़ी हुई है कौन? तंत्रिका रज्जु। एक तंत्रिका एक, तंत्रिका दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, इस तरीके से तंत्रिका रज्जु पीछे तक शरीर के लंबवत क्या है, फैले हुए हैं, जिनसे साइड में क्या निकल रही है, तंत्रिकाएं निकल रही है, शरीर की क्रियाविधि को नियमन कर रही है। खत्म, इतनी सी बात है। ये तंत्रिका तंत्र हो गया। नेक्स्ट, इनमें लैंगिक विधि के द्वारा क्या हो रहा है, जनन हो रहा है। उदाहरण मैंने आपको बोला था, क्या देखना है, नेरिस कुछ इस तरीके का होता है। कौन? ये नेरिस पानी में मिलता है। और इनमें ये आप संरचना जो आप यहां पर ये देख रहे हैं, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये जो संरचना है आप देख रहे हैं, ये है पैरापोडिया, पार्श्वपाद है जो गमन में सहायता करता है। दूसरा उदाहरण बेटा केचुआ, ये आप जानते ही हैं, वैज्ञानिक नाम फेरेटीमा। पहला कौन सा था, ये कौन है, नेरिस, दूसरा केचुआ फेरेटीमा, और फिर तीसरा है हिरुडिनेरिया यानी जोंक। ये कुल मिलाकर तीन उदाहरण है, कौन सा, नेरिस, फेरेटीमा यानी केचुआ और जोंक यानी हिरुडिनेरिया। ये तीन उदाहरण है कौन से संघ के, याद रखना एनेलिडा संघ के। आपने उदाहरण याद रखने, मुख्य मुख्य बिंदु याद रखने, मेन मेन चीज याद रखनी है, खत्म खल्लास। नेक्स्ट, अगला जो संघ जो आ रहा है, जो इस पृथ्वी पर मिलने वाला सबसे बड़ा संघ है, हाँ जी, इस पृथ्वी पर मिलने वाला सबसे बड़ा संघ, Praani Jagat का सबसे बड़ा संघ जो है उसका नाम है ये कौन सा, आर्थ्रोपोडा, जिसको जिस संघ के अंतर्गत बहुत सारा, मतलब सबसे बड़ा संघ है जिसमें कीटों को मुख्य रूप से रखा जाता है। इस संघ में किसको रखा जाता है? कीटों को मुख्य रूप से रखा जाता है। बताइए यहां तक किसी को कोई दिक्कत? हम्म, हाँ जी सर, आपने कोइनोसाइट के बारे में नहीं बताया। बेटा कोइनोसाइट का मतलब क्या होता है? संघ कोशिका होता है, ऐसी कोशिका जिसके अंदर बहुत सारे केंद्रक होते हैं, उनको हम कोइनोसाइट बोलते हैं। यहां पर कोइनोसाइट कहां से आ जाएगी, हैं? या सिनोसाइट बोला जाता है, उनको क्या बोला जाता है? सिनोसाइट बोला जाता है, ठीक है। कोइनोसाइट जो थी वो तो हमने पोरीफेरा में पढ़ ली है। एक कोइनोडर्म था और एक पिनाकोडर्म था। पिनाकोडर्म की कोशिका पिनाकोसाइट, कोइनोडर्म की कोशिका कोइनोसाइट, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं बेटा आपको। हाँ जी, यहां तक किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई प्रॉब्लम? हाँ जी, 1.4 के कर दिया है भाई साहब, ये क्लास खत्म होने तक 1.5 के करा दीजिएगा बस। हाँ जी सर, मुक्त जीवी क्या होते हैं? दिनेश रॉय, ऐसे जीव जो मुक्त रूप से आराम से, बिना किसी के सहारे के आराम से रह रहे हैं, मुक्त रूप से, है ना, क्या कहलाएंगे? मुक्त जीवी, फ्री मिल रहे हैं। हाँ जी, सब समझ में आ रहा है? वेरी गुड सुमित कुमावत, बहुत ही बढ़िया।
अंकित चौधरी कह रहा है ये सब पढ़ने नहीं आते, हम तेरा कमेंट पढ़ने आते हैं। ओए होए ओए होए मेरे देवदास, प्यार का बुखार चढ़ा पड़ा है तेरे को तो। हम्म सर इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा? टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा। सर कॉकरोच को देखकर जलेबी की याद आ गई। बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया, क्या बात है। I have three months holidays so please don't जज मी। क्या बात है, <laughs> हम तो करेंगे बेटा। कौन कौन चाहता है कि कल से हम ना आए? हम चाहते हैं, हम चाहते हैं कि कल से आप ना आए, प्लीज। पीछू भाई हम चाहते हैं कि आप ना आए, प्लीज। ये हमारी दिलो मनोकामना है कि आप हमारी क्लास में कतई ना आए, बिल्कुल ना आए, बिल्कुल ना आए। चाहे आप हमारी क्लास को डिसलाइक करके चले जाइए, हमको रत्ती भर फर्क नहीं पड़ रहा है। प्लीज आप हमारी क्लास में अभी के अभी निकल जाइए, कसम से, कसम से, नहीं तो हम बेइज्जती करके तुमको निकालेंगे, बहुत अच्छा नहीं लगेगा तुमको। प्लीज अभी निकल जाइए, धक्के मार के तुमको बाहर निकाल देंगे हमारी क्लास से, निकल जाइए तुम यहां से। हाँ जी, और कोई कर रहे हैं? सैनी जी कोशिश कर रहे हैं, आ रहा है समझ में? आइए चलो आइए आगे बढ़ते हैं। सो, अगला जो संघ हम पढ़ने वाले हैं बेटा जी उसका नाम है क्या? आर्थ्रोपोडा। और ये जो आर्थ्रोपोडा संघ है ये Praani Jagat का सबसे बड़ा संघ है, ठीक है। अब आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक चीज बताना चाहेंगे कि why this phylum is called Arthropoda. इस संघ को हमने आर्थ्रोपोडा नाम क्यों दिया? देखिए, ऑर्थो और पोडा, पोडा मींस क्या होता है? लेग्स, पैर, और ऑर्थो का मतलब होता है जॉइंट्स, संधि। तो हम तुमसे बस इतनी सी बात पूछे, तुमको यहां पर इस बिच्छू के पैर दिख रहे हैं? हाँ सर दिख रहे हैं। इन पैरों को देखो, इन पैरों को देखो, ये देखिए, ये पैर, ये पैर इस तरीके से, ये पैर इस तरीके से संधि युक्त दिखाई दे रहे हैं। देखो, क्या ये पैर जो है आपको ऐसा नहीं लग रहा इन पैरों में जॉइंट्स मिल रहे हैं? हाँ सर मिल रहे हैं। तो ऐसे संघ के प्राणियों को हम क्या बोलेंगे? आर्थ्रोपोडा बोलेंगे, जिनके लेग्स जॉइंटेड होते हैं।
डन, इतनी सी बात। सर आप थक गए हैं? यस बेटा, मैं पूर्ण रूप से थक चुका हूं, मेरी जितनी भी एनर्जी थी वो सारी निकल चुकी है। अब जो मेरे अंदर एनर्जी बची है उसी एनर्जी के साथ मैं पढ़ा पाऊंगा, ठीक है। सो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज ज्यादा परेशान ना करिएगा। मैं पढ़ा रहा हूं आपको, लेकिन मन से पढ़ा रहा हूं, लेकिन एनर्जी पूरी खत्म हो चुकी है मेरे अंदर, ठीक है। सो आर्थ्रोपोडा संघ की हम बात कर रहे हैं, तो आर्थ्रोपोडा संघ वो संघ होता है, आर्थ्रोपोडा संघ वो संघ होता है जिसके प्राणी जो होते हैं, जिनके लेग्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं, जॉइंटेड होते हैं, संधियां मिलती हैं किसमें, पैरों में, उनको हम क्या बोलते हैं, आर्थ्रोपोडा। सबसे बड़ा संघ है, ये हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, सबसे बड़ा संघ है। और इस संघ के अंतर्गत सबसे ज्यादा जो प्राणी जो मिलते हैं वो कौन मिलते हैं, कीट मिलते हैं, कीड़े मिलते हैं, याद रखना इंसेक्ट्स मिलते हैं। लगभग इस पृथ्वी पर जितने भी प्राणी मिल रहे हैं उनका पैंसठ प्रतिशत भाग जो है वो कौन बना रहे हैं, यहीं पर कौन बेटा जी, आपके आर्थ्रोपोडा संघ के प्राणी। क्या बोला मैंने, इस पृथ्वी पर जितने भी प्राणी मिल रहे हैं उनमें जैसे सौ प्राणी मिल रहे हैं, सौ में से पैंसठ कौन है, आर्थ्रोपोड्स हैं। यानी इस संघ का वो देखिए जरा, मतलब फील करिए कि आप सबसे ज्यादा प्राणी इस पृथ्वी पर कौन है, आर्थ्रोपोड, और वो भी कौन, कीट, कीड़े। नेक्स्ट, इनमें अंगतंत्र स्तर का शारीरिक संगठन मिलता है, मैंने आपको पहले ही बता दिया, अब तो सबके पास अंगतंत्र मिलेगा ही मिलेगा। शरीर इनका कैसा होता है, खंडित होता है, ये हमने देख ही लिया था। इनमें द्विपार्श्व सममिति होती है, त्रिकोरिक होती है, प्रगुहा इनमें मिलती है, ये हमने देख ही लिया है। नेक्स्ट, इनका कंकाल, हाँ जी यहां से प्रश्न पूछा जाएगा, इनका कंकाल किससे बना होता है, काइटिन से। ये काइटिन वर्ड अपनी जिंदगी में दो जगह याद रखना, एक कोशिका भित्ति में मिलता है काइटिन, किसकी कोशिका भित्ति में मिलता है, जरा जल्दी से आंसर बताइएगा फटाफट। हम्म सर हमारी चार बजे से क्लास है, ठीक है कोई बात नहीं, चार बजे से क्लास है तो चार बजे तक छोड़ दूंगा मैं आपको। हाँ जी बताइएगा फटाफट, बोलिए जल्दी से बताइए, क्या आपको पता है काइटिन किसी की कोशिका भित्ति में मिलता है, किसकी कोशिका भित्ति में मिलता है, कोई बच्चा मुझे बताना चाहेगा? हाँ जी कोई भी बच्चा हमें बताना चाहेगा, कोई भी बच्चा हमें बताना चाहेगा किसमें मिलता है? वेरी गुड, कवक में, बहुत ही बढ़िया। सो कवक की कोशिका भित्ति के अंदर कौन मिलता है बेटा जी, काइटिन मिलता है। ये काइटिन एक प्रकार का मॉडिफाइड क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। तो याद रखना ये काइटिन, ये काइटिन जो होता है ये दो जगह, एक तो कवक की कोशिका भित्ति में और आर्थ्रोपोडा जो होते हैं, कीट जो होते हैं, इनका बाहर से कंकाल बनाता है कौन, काइटिन। नेक्स्ट, इनके शरीर में सिर है, वक्ष है, उदर है। ये सिर है, ये वक्ष है और पीछे वाला भाग जो है उदर है, जिसमें कुछ में पंख भी होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, इनके शरीर में कहीं ना कहीं श्वसन करने के लिए क्या-क्या चीजें मिल रही हैं देखिएगा।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जरा गौर फरमाइएगा जनाब, ध्यान से सुनिएगा। श्वसन करने के लिए इनके पास कौन कौन से अंग है? या तो शरीर की सतह से ही हो जाएगा। सर उदाहरण बताते जाइएगा, शरीर की सतह से हो जाएगा। सर किसमें होएगा शरीर की सतह से? तो याद रखना शरीर की सतह में होता है किसमें? इसमें। ये कौन है जानते हैं? इसको हम बोलते हैं बीटल्स, भृंग बोलते हैं, भृंग बोलते हैं इनको, बीटल्स। ये होती हैं बीटल्स। इनमें शरीर की सतह से ही गैसों का आदान प्रदान हो जाता है, ठीक है। क्लोम, क्लोम ये वर्ड आपने सुना होगा कहीं ना कहीं, डेफिनेटली मछलियों में कहीं ना कहीं आपने नाम सुना होगा क्लोम, सुना है? हाँ जी, क्लोम नाम सुना है? हाँ सर, क्लोम क्लोम क्लोम, हाँ भाई नाम सुना है कि नहीं सुना? क्लोम सुना है सर। ये किसमें मिलता है? आप में से कितने बच्चों ने ये नाम सुना है? झींगा सुना है? झींगा, प्रॉन्स बोलते हैं। कहा होता है ना, कई बच्चे इस, इस चीज को हल्के में ले लेते हैं। यहां से प्रश्न आएंगे, याद रख लेना। हमारे अंदर एनर्जी कम हो गई है, लेकिन आपको बिल्कुल सारी सारी चीजें पढ़ा रहे हैं, फोकस कर लीजिए मेरे दोस्त। क्लोम जो है वो किसमें मिलते हैं? झींगा मछली, झींगा, प्रॉन्स, जिसको खाया जाता है, लोग खाते हैं इसको। श्वास नलियां, ट्रैकियल ट्यूब्स बोलते हैं इनको, याद रखना। आपका जो कॉकरोच हो गया, तितली हो गई, यानी ज्यादातर ज्यादातर आपके आर्थ्रोपोडा में या ज्यादातर कीटों में जो श्वसन अंग होते हैं वो होते हैं क्या? श्वास नलियां, ट्रैकियल ट्यूब्स, जैसे कॉकरोच में, तितली में, इन सब में श्वास नलियां होती हैं जिनके द्वारा गैसों का आदान प्रदान होता है। और आखिरी जहां से प्रश्न आता है वो है पुस्तक फुफ्फुस, जिसको हम बुक लंग्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पुस्तक फुफ्फुस, बुक लंग्स बोलते हैं। अब थोड़ा सा पीछे चलिएगा बेटा, आपको ये प्राणी कौन सा दिखाई दे रहा है? सर बिच्छू। इसी बिच्छू में, स्कॉर्पियन में जो मिलते हैं श्वसन अंग वो कौन सा होता है? याद रखिएगा, भूल ना जाइएगा, कौन? बुक लंग्स जो होते हैं। सर ये बुक लंग्स होते क्या है ना, दिमाग में प्रश्न आएगा, सर ये बुक लंग्स होते क्या है? बुक लंग्स होते क्या है? हो सकता है हमारी एनर्जी कम हो गई हो, हो सकता है आपको इंटरेस्ट थोड़ा सा कम आ रहा हो, लेकिन बेटा इंटरेस्ट बनाए रखना पड़ेगा। देखिए है ना, कहीं ऐसा ना हो कि आपके इंटरेस्ट के चक्कर में आपका बेड़ा गर्क ना हो जाए, तो प्लीज फोकस करिएगा यहां पर। देखिए नॉर्मल लंग्स जो होते हैं इस तरीके से होते हैं, इस तरीके से हमारे नॉर्मल लंग्स होते हैं। हाँ सर हमने देखे। अब मैं तुमसे कहूं कि मेरे भाई अगर तुम्हें फेफड़े अगर ऐसे दिखाई दे, बुक के आकार के, पुस्तक के आकार के, तो ऐसे फेफड़ों को हम क्या बोलेंगे? बुक लंग्स। खत्म, इतनी सी बात है। तो ऐसे बुक लंग्स किसमें मिलते हैं बेटा जी? बिच्छू में मिलते हैं, याद रखना, स्कॉर्पियन में मिलते हैं, याद रखिएगा, ठीक है जी, याद रखना। बिच्छू में मिलते हैं, स्कॉर्पियन में मिलते हैं, कौन? पुस्तक फुफ्फुस, बुक लंग्स मिलते हैं, याद रखना। नेक्स्ट, इनमें खुला परिसंचरण तंत्र होता है, ये हम आपसे ऑलरेडी बता चुके। कभी अगर किसी कीड़े को हम मारते हैं तो उसके अंदर से जो तरल निकलता है उसका नाम होता है हीमोलिम्फ, याद रखना। जो रंगहीन होता है उसके अंदर कोई भी रंग नहीं होता है। तो परिसंचरण तंत्र इनके अंदर कैसा होता है? खुला होता है, शरीर के अंदर फैला रहता है। कौन? तरल। नेक्स्ट, इनमें संवेदी अंग क्या होती है? श्रृंगिकाएं होती है। श्रृंगिका यानी एंटीना जैसी संरचना। ये देखिए यहां से साइड में कुछ ऐसी संरचनाएं निकल रही हैं यहां पर, इनको हम क्या बोलते हैं बेटा? श्रृंगिकाएं बोलते हैं, जो वातावरणीय संवेदनाओं को, वातावरण में जो भी परिवर्तन हो रहे हैं उनको उनको महसूस करने का, उनको उनकी उनकी हम बोलेंगे संवेदनाओं को ग्रहण करने का काम कौन करती है? एंटीनी, जिनको हम श्रृंगिकाएं बोलते हैं। इनमें सरल नेत्र या संयुक्त नेत्र होते हैं। सरल नेत्र का मतलब जिनमें लेंस की संख्या एक है, संयुक्त जिसमें कई सारे लेंस होते हैं जिनको हम ओमेटीडिया बोलते हैं। आप बोलेंगे कुछ समझ नहीं आ रहा। देख मेरे भाई, एक आंख के अंदर एक लेंस है, एक आंख के अंदर बहुत सारे लेंस है, तो बहुत सारे लेंस है तो संयुक्त नेत्र, एक लेंस है तो सिंपल सरल नेत्र होते हैं, ठीक है। इनके अंदर कीमो रिसेप्टर होते हैं, रसायन ग्राही होते हैं, अलग अलग रसायनों की संवेदनाओं को ग्रहण करने के लिए रसायन ग्राही होते हैं, स्पर्श ग्राही होते हैं, श्रृंगिकाएं होती है। ये सारे के सारे संवेदी अंग अलग अलग प्राणियों में, अलग अलग कीटों में मिलते हैं। उत्सर्जन के लिए, ओए होए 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 होए, यहां से आएगा प्रश्न। मेल्पीगियन नलिकाएं, कौन सी मेल्पीगियन नलिकाएं? मेल्पीगी नलिकाएं, याद रखना, मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स जो होती हैं इनके अंदर उत्सर्जन अंग की तरह कार्य करती है, भूल ना जाइएगा। कौन? मेल, ये कॉकरोच में भी पढ़ा जाता है। कॉकरोच का जब हम आकारिकी और शारीरिकी जब हम चैप्टर पढ़ते हैं, कौन सा, प्राणियों में संरचनात्मक संगठन में जब हम कॉकरोच पढ़ते हैं तो वहां पर भी पढ़ते हैं क्या, मेल्पीगी नलिकाएं मिलती हैं बेटा जी, याद रखना, भूल ना जाइएगा। क्या उत्सर्जन अंग किसमें? आर्थ्रोपोड्स में, भूलिएगा मत। कौन? मेल्पीगी नलिकाएं। ये कैसे होते हैं? एक लिंगी होते हैं और अंडे देते हैं। कैसे होते हैं? अंड प्रजक होते हैं, अंडे देते हैं, याद रखना है। अब यहां पर हम कुछ उदाहरण देखने वाले हैं, बस ये थोड़ी सी चीज है, इसको चीज पढ़ लीजिएगा। आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण कीट, हम उदाहरण देखने वाले हैं कुछ ऐसे कीड़े जो हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं। जरा देखिएगा, सोच समझकर मुझे बताइएगा ये कौन है। सर ये है मधुमक्खी। कौन है मेरे दोस्त? मधुमक्खी। क्या हमारे लिए फायदेमंद है? यस सर। क्या मिल रहा है? शहद मिल रहा है, मोम मिल रहा है, इसके जो डंक जो होता है उससे दवाइयां भी बनाई जाती हैं। सो आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है कौन? एपिस। एपिस कौन? मधुमक्खी। एपिस तो इसका वंश होता है, इसकी कई सारी जातियां होती है, Apis indica, Apis florea, Apis mellifera, Apis dorsata. ये क्या होती है? अलग अलग जातियां होती है। किसकी? आपकी मधुमक्खी की। तो मधुमक्खी की अलग अलग जातियां होती है, जिसमें से इंडिया में जो मिलती है वो कौन सी होती है? एपिस इंडिका। कौन सी होती है? एपिस इंडिका। कहां पर मिलती है? इंडिया में। एपिस डोरसाटा जो होती है वो चट्टानों पर मिलती है। रॉक, रॉक बोला जाता है इनको, किसको? रॉक हनी बी बोला जाता है किसको? एपिस डोरसाटा का। तो अभी सिर्फ इतना सा, एपिस है वंश किसका? मधुमक्खियों का, हमारे लिए है लाभदायक। नेक्स्ट दूसरा, ये कौन है सर? ये तो रेशम का कीड़ा है, जिसको हम क्या बोलते हैं? बॉम्बेक्स मोरी। क्या नाम है? बॉम्बेक्स मोरी, रेशम का कीड़ा है। रेशम प्राप्त किया जाएगा किससे बेटा जी? इस रेशम के कीड़े से, ठीक है। नेक्स्ट क्या है बेटा जी? ये इस जरा इस डायग्राम को देखिएगा, इसमें कीड़ा दिखाई दे रहा है। एक, एक, एक बचपन में खेलते थे ना, एक बुक आती थी बूझो तो जाने, है ना, चित्र होता था, इसमें छांटना होता। देखना यहाँ पर कोई कीड़ा दिखाई दे रहा है आपको? हाँ सर दिखाई दे रहा है। ये देखिए, ये छोटा सा कीड़ा दिख रहा है। हाँ सर ये है कीड़ा, ये नहीं है, ये लाल लाल, ये कीड़ा नहीं है सर। फिर ये लाल लाल क्या है? ये है लाख। सर लाख कितना लाख? एक लाख, दो लाख, तीन लाख, कितने लाख? तो लाख क्या है बेटा? एक रसायन है जिसको हमने लैक बोला। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? लैक, हिंदी में बोलते हैं लाख। अब मेरे ख्याल से आप इतना समझ गए हैं कि ये एक कीड़ा है जिसका नाम है लेसिफर लाका, जिसका नाम है लेसिफर लाखा, जिसको हम लाख कीट बोलते हैं। ये ये पेड़ों को संक्रामित करता है और उन पेड़ों पर ये लाख उत्पन्न करता है। अब आप में से कोई लड़की या कोई लड़का राजस्थान से बिलोंग करता है तो वो डेफिनेटली ये शब्द जानता होगा। वहां पे स्त्रियां जो होती हैं, औरतें जो होती है राजस्थान में, जो औरतें होती हैं वो चूड़ियां पहनती हैं, क्योंकि नहीं मतलब पहनती सब जगह है, वहां पर स्पेशली पहना जाता है क्योंकि वहां पर रिवाज होता है। कौन सी, अगर आप जानते हो, वहां पर एक लाख की चूड़ियां होती हैं, अगर आप नाम सुना है, कौन सी? लाख की चूड़ियां होती है, लाख की चूड़ियां होती है। और अगर नहीं सुना तो कोई बात नहीं, आपने कई बार मूवी में देखा होगा, कई बार मूवी में क्या होता है, कोई जैसे कोई ऑर्गेनाइजेशन है कुछ गलत काम कर देती है तो उसकी ऑर्गेनाइजेशन को बंद करने के लिए कुछ सरकारी आदमी आते हैं, हाँ आते हैं, एक लाल रंग की स्याही से ठप्पा लगा देते हैं, वो भी क्या होता है? लाख होता है। सो लाख क्या होता है? एक रसायन होता है, केमिकल होता है, और इसको प्रोड्यूस करने के लिए हमारी कौन इस्तेमाल होती है? एक कीड़ा जिसका नाम है लेसिफर लाखा। ठीक है जी, याद रखना, भूल ना जाइएगा। ये तो थे ऐसे कीड़े जो हमारे लिए फायदेमंद है। अब नुकसानदेही जो है, रोग वाहक की तरह कार्य करते हैं। कौन बेटा जी? ये है आपका प्ला, ये है आपका कौन सा? मादा एनाफिलीज मॉस्किटो। कौन सी है बेटा जी? ये एनाफिलीज है, और इससे जो रोग होता है वो कौन सा होता है? मलेरिया होता है। कौन सा रोग होता है? मलेरिया। और इसकी लार में कौन मिलता है? प्लाज्मोडियम मिलता है। इसकी लार में कौन मिलता है? प्लाज्मोडियम मिलता है। ये कौन है मेरे भाई, ये मेरे दोस्त, ये है कौन बेटा जी हमारा कौन? मादा एनाफिलीज। एक और देखिए, एक और मच्छर। सर ये कौन सा? ये क्यूलेक्स है, थोड़ा सा काला काला सा है, वो थोड़ा सा कैसा था? ऐसा सा था, ये थोड़ा सा काला सा है, ये है क्यूलेक्स मॉस्किटो। और इसी से ही क्या होता है बेटा जी, याद रखना, कौन सी बीमारी होती है इससे? एलिफेंटियासिस, जिसको हमने क्या बोला था? फाइलेरियासिस, हाथी पांव बोला था। सो हाथी पांव, फाइलेरियासिस ये जो बीमारी जो है ये किससे हो रही है? इसके काटने से हो रही है। और इसके अंदर इसकी लार में जो मिल रहा था वो कौन मिल रहा था? वुचेरेरिया। कौन मिल रहा था? वुचेरेरिया। वुचेरेरिया कौन था? एक प्रकार का गोल कृमि था। कौन था ये? गोल कृमि था, एस्केलमिन्थीज था। और यहां पर प्लाज्मोडियम क्या है? ये प्रोटिस्टा जगत में प्रोटोजोआ होता है, प्रोटोजोआ होता है, प्रोटोजोआ। प्रोटिस्टा जगत, जीव जगत का वर्गीकरण जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर प्रोटिस्टा जगत में कहीं ना कहीं वर्गीकरण जब हम देखते हैं तो वहां पर हम देखते हैं प्रोटोजोआ समूह के अंतर्गत स्पोरोजोआ एक समूह होता है जिसके अंतर्गत आता है कौन सा? प्लाज्मोडियम। सो वुचेरेरिया मिल रहा है किसमें? क्यूलेक्स मच्छर की लार में। और प्लाज्मोडियम मिल रहा था किसके अंदर? मादा एनाफिलीज मच्छर में। और ये तीसरा है कौन सा? एडीज। दिखने में थोड़ा सा खतरनाक टाइप का दिखाई दे रहा है, काला सा है जिसमें सफेद सफेद रंग के चटके से हैं। ये आपको ज्यादातर दिख जाएगा कहां पर? क्यारियों में दिख जाएगा, जहां पर पुष्प वुष्प होते हैं। शाम के समय ये दिख जाता है, मैंने तो कई बार देखा हुआ है ये एडीज इजिप्टी। इससे जो बीमारी होती है बेटा ये दोनों तरह की हो सकती है। एक बीमारी होती है कौन सी? डेंगू। डेंगू एक बीमारी है, वो भी इसी से होती है। और एक होती है चिकुनगुनिया। चिकुनगुनिया, चिकुनगुनिया वो बीमारी है, चिकनगुनिया नहीं है, चिकुनगुनिया है। चिकुनगुनिया वो बीमारी होती है जिसमें जॉइंट्स जो होते हैं, संधियां जो होती है, बहुत ही भयंकर पेन होता है, संधियां संक्रामित हो जाती है। डेंगू जो होता है ये भी अलग अलग प्रकार का होता है, एक क्लासिकल डेंगू, डेंगू होता है, एक नॉर्मल डेंगू होता है, है ना। सो अलग अलग प्रकार के डेंगू होते हैं। ये बेटा ये बीमारियां जो हैं ये वायरस से होती है। ये किससे होती है? विषाणु जनित रोग होते हैं। डेंगू जो होता है वो एक वायरस से होता है जिसका नाम होता है flavi ribo virus, flavi ribo virus. और चिकुनगुनिया जो होती है ये भी एक वायरस से होती है जिसका नाम ही क्या है? Chikungunya virus, CGV. Chikungunya virus से क्या होता है? चिकुनगुनिया। फ्लेवी राइबो वायरस से क्या होता है? डेंगू। और साहब ये दोनों इस एडीज इजिप्टी की लार में होते हैं। ये थे रोग वाहक, रोगों का वाहन करने वाले आपके कीट। इसके बाद अगला जो संघ आता है वो आता है मोलस्का। हमको बस आज इतना ही पढ़ा पाएंगे बालक। अब इसके बाद की जितनी भी कहानी है, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा, यानी चार संघ, मात्र चार संघ बचे हैं। लेकिन जो आखिरी संघ है वो सबसे बड़ा है, कौन सा? कॉर्डेटा, है ना। तो अब हम मिलेंगे कब? फ्राइडे को, और उस फ्राइडे के दिन हम ये पूरा animal kingdom कंप्लीट करेंगे। तो आज के लिए बेटा हम इतना ही पढ़ेंगे। अब आप हमें बता दीजिए, हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी कि आपको एक एक चीज समझ में आ जाए, सारी चीजें समझाई हैं। सात संघ हमने पढ़ लिए हैं, चार संघ आपके बाकी हैं। लेकिन जाने से पहले हमने आपसे बोला था 1.5 के करके जाइएगा, वो नहीं करा आप लोगों ने। हाँ जी, कर दिया क्या? नहीं किया, 1.5 के नहीं किया भाई आपने लाइक, हैं। चलो कोई बात नहीं, अगली बार कर देना नेक्स्ट टाइम में। बोलिए, यहां तक किसी को कोई दिक्कत? सब समझ में आया? कोई परेशानी?
बेटा रविंदर, रविंदर हमारे सिर्फ पैरों में नहीं, हमारे हाथों में भी होते हैं और शरीर के दूसरे भागों में भी होते हैं। वहां पर सिर्फ पैरों की बात कर रखी थी, ठीक है। हाँ जी ठीक है रविंदर, रविंदर सर यहाँ पर पढ़ने कम आते हैं, फालतू कमेंट करने ज्यादा आते हैं। हाँ रीना छोड़ो, कोई बात नहीं, तुम अपना चैट देखो, जिसको जिसको बातें करनी है देखो वो चैटिंग करेगा, और जिसको बात नहीं करनी है ना वो ऐसे अपने फोन को ऐसे करेगा, ये ऐसे हो जाएगा और ये चैट बंद हो जाएगी और ऐसे आराम से वो सुनेगा, अपनी कॉपी में लिखेगा। बेटा सिर्फ 2 से 3, बाकी 98 टू 99% ऐसा बच्चा है जो चैट ऑफ करके पढ़ाई करता है, ठीक है। तो वो जो चैट ऑफ करके पढ़ाई नहीं कर रहा है, ऑब्वियस सी बात है वो सिर्फ बातें करने आया, स्पैम करने आया, तो हमें रत्ती भर भी उनसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। भाई कौन सा टारगेट है अरुण कुमार, हमको क्या पता कौन सा टारगेट दे दिया मैडम ने तुमको, हमको क्या पता। हाँ जी वेरी गुड। सो सब समझ में आ गया, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? जब आपको सब समझ में आ गया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप, पहले तो मैंने आज आपको ये 2-3 चीजें बताई हैं, कमेंट सेक्शन में क्या करेंगे, जिनको टेलीग्राम का चैनल का लिंक चाहिए वो कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम के चैनल का लिंक बता देंगे, है ना। दूसरा, कमेंट सेक्शन में हमको ये बता दीजिए, बता दीजिएगा, मैसेज डाल दीजिएगा, हमको बड़ा अच्छा लगेगा, हैशटैग सब समझ आया, हैशटैग सब क्लियर है, सब समझ में आया, मस्त लगी क्लास, हैशटैग जो आपका मन करे हैशटैग करके कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए जी, बहुत ही बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का आने के लिए, रुकने के लिए। अगले फ्राइडे को भैया ये पढ़ेंगे घींगा, घींगा नहीं घोंगा, कौन आपका स्नेल्स यानी मोलस्का दूसरा सबसे बड़ा संघ है, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा। तो मिलेंगे बेटा जी अब हम फ्राइडे को इसी समय 12 बजे। तब तक के लिए do whatever you want to do man, do whatever you want to do man, बस पढ़ाई करते रहिएगा, ठीक है जी। Bye bye, take care.